Hello students and Jai Hind. I welcome you all to Magnet Brains. My name is Prateek Mishra and आज के सेशन में हम लोग History class 12th की दूसरी किताब, उसका सेकंड चैप्टर या फिर सिक्स थीम जैसा भी आप कहना चाहें, इसका one shot revision करेंगे। हम लोगों ने इस चैप्टर को पूरा डिटेल में डिस्कस किया है, इसके वीडियोस वगैरह हमारे Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर और वेबसाइट पर डले हुए हैं एंड मैं ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि आपने वो सारे वीडियोस देख लिए होंगे, अच्छे से आप लोगों के कंसेप्ट वगैरह क्लियर हो गए होंगे। तो आज का जो अपना ये one shot revision रहने वाला है, इसमें बेसिकली हम लोग इस पूरे के पूरे चैप्टर को इसकी एंटायरिटी में एक बार रिवाइज करेंगे। इससे होगा ये कि वो बच्चे जिन्होंने सारे वो लेक्चर्स देख लिए हैं उनके लिए एग्जाम के पहले एक बढ़िया रिवीजन हो जाएगा, और वो बच्चे जिन्होंने अगर किसी वजह से सारे लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो उन टॉपिक्स वगैरह में जिनको भी अगर उनके पास वक्त नहीं है पढ़ने का तो भी उनको एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी उन टॉपिक्स वगैरह की। एंड वो बच्चे जिन्होंने किसी वजह से अगर लेट से ये चैप्टर शुरू नहीं किया तो वो भी बिना कुछ पढ़े जाने की अपेक्षा अगर ये लेक्चर देखकर जाते हैं तो उनके पास कुछ नॉलेज होगा, कुछ अंडरस्टैंडिंग होगी और उसके बाद वो आ, बिना कुछ पढ़े जाने की अपेक्षा कम से कम ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे। तो इधर वे, चाहे आप बहुत बढ़िया तरीके से इस चैप्टर को रिलीजियसली पढ़ के खत्म कर चुके हैं मेरे साथ में, चाहे आपने इसको पूरा नहीं भी किया है, या फिर आपने किसी अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस के कारण अगर इसको बिल्कुल ही नहीं देखा है, इधर वे आप अगर इस लेक्चर को देखते हैं आपको कुछ ना कुछ फायदा होगा, कुछ ना कुछ अंडरस्टैंडिंग होगी, that is my guarantee. And इस पूरे लेक्चर को हम लोग इसमें जितने भी आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वगैरह हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी रेलेवेंट टॉपिक्स हैं, सबको हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे, डिटेल में हम लोग इसको देखेंगे। So without any further ado here we begin. तो इस चैप्टर में हम लोगों को बेसिकली पढ़ना है भक्ति एंड सूफी ट्रेडिशंस के बारे में, जो भक्ति मूवमेंट है और सूफी मूवमेंट है उसके बारे में, इनका कन्फ्लुएंस क्या रहा, इसका क्या प्रभाव हिंदुस्तान के समाज या सोसाइटी पे पड़ा है, उसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। चलें, तो पहला जो टॉपिक अपना आएगा वो है changes in religious beliefs and devotional text, कि रिलीजियस बिलीफ्स में जो आपके धार्मिक मान्यताएं हैं उसमें किस तरीके से चेंजेस आ रहे हैं, और जो आपके डिवोशनल टेक्स्ट हैं, जो भी आपके पवित्र ग्रंथ हैं, धर्म ग्रंथ आप इनको कह सकते हो, उसमें किस तरह से बदलाव आ रहा है वो भी हम लोग देखेंगे। एंड हमारा जो फोकस रहेगा, जो एम्फेसिस रहेगा, वो रहेगा एट्थ सेंचुरी से एटीन सेंचुरी के बीच में, आठवीं से लेकर अठारहवीं शताब्दी के बीच के जो हजार साल गए इसमें क्या बदलाव या क्या चेंजेस आए, बेसिकली हम लोग इसके ऊपर फोकस करेंगे। तो हमारी कहानी की शुरुआत होती है बेसिकली फिफ्थ सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास से। पढ़ना हमें बेसिकली एट्थ सेंचुरी से जो बदलाव अठारहवीं की शताब्दी के बीच में आए उन्हीं को है, मगर एकदम से कोई बदलाव नहीं आता, बदलाव शुरू होते हैं। तो जिन चेंजेस के बारे में हम लोगों ने बातचीत करनी है वो फिफ्थ सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास से शुरू हुए और होते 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 एट्थ सेंचुरी से आपको अपेरेंटली वो चेंजेस स्टार्कली दिखते हैं, समझ में आते हैं कि इसके पहले की रामकथा अलग चल रही है, इसके बाद या फिर इस वक्त से जो है चेंजेस आपको क्लियर कट देखने को मिल जाते हैं। तो फिफ्थ सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास से अगर आप देखोगे तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आपको वेरियस तरीके के रिलीजियस स्ट्रक्चर्स देखने के लिए मिल रहे थे। बहुत सारे स्तूप थे, बहुत सारे मंदिर थे, बहुत सारे मठ या मोनेस्ट्रीज वगैरह थी, ये सारी चीजें आपको देखने को मिल रही थी।
अब ये जो अलग अलग तरीके के जो धार्मिक स्थल हैं, जो अलग अलग धर्मों से बिलोंग करते हैं, इनका प्रेजेंस इस बात को इंडिकेट करता है कि हिंदुस्तान में या इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कई सारे तरीके के रिलीजियस बिलीफ्स एक साथ कोएग्जिस्ट करते थे, कई सारे तरीके के रिलीजियस प्रैक्टिसेस एक साथ कोएग्जिस्ट करती थी और ये वक्त के साथ में सॉलिडिफाई हो गई थी। वक्त के साथ में सॉलिडिफाई होने का मतलब यह है कि एक पर्टिकुलर तरीके का बिलीफ सिस्टम डेवलप हो गया था जिसमें कुछ सर्टेन सेट ऑफ चीजें थी जो उस पर्टिकुलर बिलीफ सिस्टम को मानने वाले करते थे। अब ये नहीं है कि आप इस बिलीफ को मानते भी हैं, इस धर्म में विश्वास भी करते हैं और इसकी चार बातें मानते हैं और पांचवी अपने हिसाब से आपने करना शुरू कर दी, ऐसा नहीं। अगर आप मानते हैं तो फिर सर्टेन सेट ऑफ बिलीफ्स हैं जो डेवलप हो गए, उनको आपका पालन, आपको उनका पालन करना ही पड़ेगा। इसका एक एग्जाम्पल उठा लेते हैं, जैसे मंदिरों की बात की जाए, अब हमें पता है कि आप किसी भी मंदिर में जाएं, आपने जूते चप्पल आप बाहर उतारते हैं, हाथ पैर धो लेते हैं, अंदर जाते वक्त आप सीढ़ियों पे एक बार पैर छूते हैं, फिर एक बार आप घंटी बजाते हैं और उसके बाद में अंदर जाते हैं गर्भगृह में, मंदिर जो भी आपके इष्ट देवता हैं उनके सामने पूजा अर्चना करते हैं, बाहर आते हैं, फिर घंटी बजाते हैं, नीचे उतरते हैं और चले जाते हैं। अब ये एक सर्टेन तरीके का कंडक्ट है, ऐसा कहीं नहीं होगा कि कोई व्यक्ति जूते पहन के मंदिर के अंदर चला जाए, क्योंकि ये डेवलप हुआ है टाइम पीरियड के साथ में। इसी जगह अगर आप चर्च की बात कर लें तो चर्च में जाते वक्त आप जूते वगैरह नहीं उतारते हैं, चर्च में आप जूतों के साथ में चले जाते हैं अंदर, वहां पे जाके आपके प्रेयर्स वगैरह करने का तरीका अलग होता है, वहां का कंडक्ट अलग है। तो हर एक रिलीजन के अपने सर्टेन रिलीजियस बिलीफ्स वगैरह जो डेवलप हो जाते हैं, जब वो बड़े लेवल पर लोग उनको मानने लगते हैं तब हम बोलते हैं कि वो सॉलिडिफाई हो गए। तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में भी जो अलग अलग बिल्डिंग्स हैं, अब इनमें स्तूप में जा रहे हो तो उसका अलग कंडक्ट, उसका एक अलग कंडक्ट है, टेम्पल में जा रहे हो उसका एक अलग कंडक्ट है कंडक्ट है और मोनेस्ट्रीज में जा रहे हो तो उसका एक अलग कंडक्ट है। ये सारी चीजें, इन सबका प्रेजेंस और ये अलग अलग कंडक्ट आपको बताते हैं कि रिलीजियस बिलीफ्स आपके सॉलिडिफाई हो चुके थे। तो ये तो आपके वो बिलीफ्स थे जो सबसे ज्यादा फेमस थे, इनके बारे में आपको बिल्डिंग और आर्किटेक्चर वगैरह से भी अंदाजा लग जाता है और बाकी इनके बारे में लिटरेचर भी काफी है। कुछ ऐसे रिलीजियस बिलीफ्स भी हैं जो आज की तारीख में या तो प्रेजेंट नहीं है या फिर बहुत ज्यादा बदल चुके हैं, उनके बारे में हमको काफी हद तक और उनका इतना आर्किटेक्चर भी आपको देखने को नहीं मिलता, उनके बारे में हमको लिटरेचर से पता चलता है, जिसमें पुराण वगैरह हो गए खास तौर पर। ये पुराण भी जो है इसी वक्त फिफ्थ सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास लिखे जा रहे थे, तो इसमें इनका काफी ज्यादा जिक्र जो है आपको देखने के लिए मिलता है और इनसे आपको उन रिलीजियस प्रैक्टिसेस या ट्रेडिशंस के बारे में पता चला जो या तो सॉलिडिफाई नहीं हो पाए थे या फिर उनकी इतनी ज्यादा फैन फॉलोइंग नहीं थी, इतने ज्यादा नंबर ऑफ फॉलोअर्स उनके पास में नहीं हुआ करते थे। कुछ ऐसे रिलीजियस ट्रेडिशंस भी हैं जो आज की तारीख में बिल्कुल लुप्त हो चुके हैं, मगर उनके बारे में हमको थोड़ा सा अंदाजा लगता है वो टेक्सचुअल और विजुअल रिकॉर्ड्स वगैरह से जो उन्होंने कुछ मात्रा में थोड़ा बहुत हमारे पीछे छोड़ा है। तो ये जो है फिफ्थ सेंचुरी कॉमन एरा की तस्वीर है, ये खांचा है कि समाज में एक्चुअल में उस वक्त हो क्या रहा था और यहाँ से क्या बदलाव आते हैं और किस तरह से वो क्रिस्टलाइज होते हैं, जिनको हम लोग एट से एटीन सेंचुरी के बीच में पढ़ेंगे, उसके आगे हम लोग बातचीत कर रहे हैं।
तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में अगर आप देखेंगे तो जो टेक्सचुअल सोर्सेज आपके पास में अवेलेबल हैं, जो भी आपके पास में रिटर्न रिकॉर्ड आपको देखने को इस टाइम पीरियड में मिलता है, उसमें आपको एक इंपॉर्टेंट चीज समझ में आती है कि इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में आपके ऐसे संत हुए जो कवि भी थे, पोएट सेंट्स जो हैं इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में आपको देखने के लिए मिलते हैं, जिन्होंने काफी सारे कंपोजिशंस वगैरह बनाए और इनको रीजनल लैंग्वेजेस में जो है कंपोज करना शुरू किया था। ये एक बदलाव आपको यहां पर देखने के लिए मिलता है। क्या यहां पर अभी तक जो संत हो रहे थे जनरली संन्यास लेकर अपना चले जाते थे और ऋषि वगैरह बन के पूजा अर्चना करते थे, अब मगर ऐसे संत आपको देखने को मिल रहे हैं फिफ्थ सेंचुरी कॉमन एरा से, जो ना सिर्फ अपना जो संत होने के नाते जो कंडक्ट है वो कर रहे हैं, बट साथ ही साथ वो काव्य रचना भी करते हैं, कविताएं भी कर रहे हैं, वो भजन भी बना रहे हैं, ये सारी चीजें, ये सारे के सारे कंपोजिशंस वो बना रहे हैं। ये अपने को इस वक्त का जो टेक्स्ट वगैरह है उससे पता चलता है। अब ये जो कंपोजिशंस या जो भजन या फिर ये जो गाने वगैरह ये बना रहे थे, ये जनरली ओरली कंपोज किए जाते थे। ये अपना इन्होंने बना लिया, अपने मन में सोच के अपने फॉलोअर्स को सुना दिया, उन्होंने और लोगों को सुना दिया, ऐसे करते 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 ये फैलता चला जाता था। अब ये ऐसा भी नहीं है कि आपने सिर्फ एक भजन बना लिया और उसको आप कैसे भी गाने लगे। एक सर्टेन तरीके का म्यूजिक होता है, एक सर्टेन तरीके की आपकी धुन होती है, उसके साथ में आपने उसको सेट कर दिया और उसके बाद में फिर उसको गाया जा रहा है। वक्त के साथ में और थोड़ा बहुत चेंजेस वगैरह आपको देखने को मिल रहे हैं और इस तरीके से कंपोजिशंस जो संतों के द्वारा बनाए जा रहे थे ये फैलने लगे। एक इंटरेस्टिंग बात इन पूरे के पूरे ट्रेडिशंस की ये थी कि जो कंपोजिशन बनाए जा रहे हैं, जो आपकी बातें कही जा रही हैं, ये बहुत फ्लूइड होते थे। फ्लूइड का मतलब यह है कि हर जनरेशन इसमें अपनी तरफ से कुछ ना कुछ या तो ऐड कर देती थी या फिर अपने कालखंड में अगर उनको कोई ऐसी चीज लग रही है जो वक्त के अनुसार सही नहीं है तो वो उसको हटा देती थी। और इस तरीके से ये जो पूरा का पूरा ट्रेडिशन था जो संतों के द्वारा बनाई गई आपकी कविताएं थी, गाने थे, भजन थे, उनकी टीचिंग्स थी, वो बहुत डायनेमिक बने हुए थे क्योंकि वो समय के साथ बदलना जानते थे, समय के साथ में वो बदल रहे थे। यही चीज जो है हिंदुइज्म में आज तक आपको देखने को मिल रही है कि वक्त लगता है, एकदम से कोई चीज नहीं होती, दो सौ, तीन सौ, चार सौ साल भी लग जाते हैं, बट फ्लूइडिटी है, वक्त के साथ में बदलाव आता है। जैसे कास्ट सिस्टम बहुत ज्यादा रिजिड हो गया था, अब धीरे धीरे कास्ट सिस्टम खत्म हो रहा है, कास्ट वगैरह जो है उस तरीके का प्रभाव हिंदुस्तान के समाज पे नहीं रखते। अनटचेबिलिटी की प्रैक्टिस डेवलप हो गई थी, उसको हम लोगों ने निपटा दिया, जैसे तैसे पूरी तरह से खत्म कर दिया और आज अनटचेबिलिटी प्रैक्टिस नहीं होती है। तो ये बदलाव वगैरह जो आ रहे हैं इसकी वजह यही है कि हमारे ट्रेडिशंस में फ्लूइडिटी हमको देखने के लिए शुरुआत से मिल रही थी। और ये आपको पॉलिटिकल कंटेक्स्ट में देख लें, सोशल कंटेक्स्ट में देख लें, कल्चरल कंटेक्स्ट में देख लें, हर जगह देखने को मिल रही है। क्योंकि वक्त के साथ में अगर किसी भी वजह से आपको कोई चीज ऐसा लग रही है कि समाज के हिसाब से फिट नहीं है, टाइम लगता है मगर हम उसको निकाल देते हैं। तो यही चीज आपको इन ट्रेडिशंस वगैरह में भी देखने के लिए मिल रही थी। अब इन सारे सोर्सेज वगैरह में को यूज करना भी अपने आप में एक चैलेंज है, क्योंकि आपको ये नहीं पता कि ओरिजिनल क्या था और इसमें कितनी जनरेशन ने अपनी तरफ से क्या ऐड कर दिया है। तो हालांकि ये सोर्सेज का यूज करना थोड़ा चैलेंजिंग है इस जमाने की हिस्ट्री को क्रिएट करने के लिए, मगर ये सारी बातें अपने को पता चलती हैं और इनका प्रभाव जो है हिंदुस्तान के समाज के ऊपर आपको वो भी समझ में आता है। चले जी आगे बढ़ते हैं।
इसके अलावा इस वक्त की जो हिस्ट्रीज वगैरह है उनको क्रिएट करने के लिए इस वक्त में जो प्रोमिनेंट आपके जो लोग हुए हैं उनके बारे में आपको अगर जानकारी हासिल करनी है तो उसके लिए हिस्टोरियंस उनकी बायोग्राफीज का और हेगियोग्राफीज का इस्तेमाल भी करते हैं जो जनरली इनके फॉलोअर्स के द्वारा लिखी जाती हैं। अब जरूरी नहीं है कि इनमें लिखी गई हर बात आपकी सच ही हो। हेगियोग्राफीज क्या होती हैं हम लोगों ने पास्ट लेक्चर्स में देख रखा है, तो जरूरी नहीं है कि आपका इनमें लिखी गई हर बात सच हो, क्योंकि जनरली ये किसी संत के फॉलोअर के द्वारा लिखी जा रही है। मगर फिर भी इससे आपको समझ में आ जाता है बेसिकली कि डिवोटीज वगैरह जो थे इन संतों के, जो पाथ ब्रेकिंग मैन और वुमेन हुए हैं, इनके डिवोटीज इनको किस तरीके से लिया करते थे और इनकी जिंदगियों में इनका क्या असर था या क्या प्रभाव था, ये सारी बातें कम से कम हमको यहाँ से समझ में आती हैं। इस टाइम पीरियड में एक इंटरेस्टिंग बात और हो रही थी, पोएट सेंट्स अपना जो कंपोजिशन वगैरह बना रहे थे वो सब तो अपनी जगह चल ही रहा था। इसके अलावा एक स्ट्राइकिंग फीचर आपको इस टाइम पीरियड में ये देखने के लिए मिलता है कि इस वक्त में जो गॉड्स एंड गॉडेसेस हैं उनका नंबर जो है बहुत एक्सपोनेंशियली इंक्रीज होता है। बहुत बड़े नंबर में आपको कई सारे तरीके के देवी देवता आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं, स्कल्पचर्स में भी और टेक्स्ट में भी। चाहे आप रिटर्न रिकॉर्ड्स की बात कर लें, चाहे आप शिल्पकला की बात कर लें, हजारों तरीके के जो है आपको देवी देवता यहाँ पर देखने के लिए नजर आने लगते हैं। हिस्टोरियंस का मानना यह है कि ये बेसिकली एक एक्सटेंशन है मेजर डेटीज का, जो आपके भगवान विष्णु और भगवान शिव जो हिंदुइज्म में मेजर डेटीज माने गए हैं। हिस्टोरियंस का ये मानना है कि जो इतने ज्यादा number of gods and goddesses आपको इंक्रीज हुए हैं, ये बेसिकली कंटिन्यूड वर्शिप जो है भगवान विष्णु और भगवान शिव की, उसी का एक एक्सटेंशन है। भगवान विष्णु, भगवान शिव और आपकी जो शक्ति है, आदि शक्ति, गॉडेसेस वगैरह जो है, इनकी पूजा अर्चना का एक्सटेंशन ही है। मगर यहां पर हुआ यह है कि आपने इन्हीं तीनों आपके जो मेजर डेटीज हैं, भगवान विष्णु को, भगवान शिव को और आपकी जो आदि शक्ति है गॉडेसेस वगैरह, इनको अलग अलग फॉर्म में आपने विजुअलाइज कर लिया है, अलग अलग तरीके से अपनी अपनी इमेजिनेशन के अकॉर्डिंग आपने विजुअलाइज कर लिया है। नतीजा ये निकल कर आ रहा है कि अलग अलग क्षेत्र में भतेरे भतेरे लोगों ने बतेरे बतेरे तरीके से अपनी इमेजिनेशंस वगैरह कर रखी हैं। उसका नतीजा ये निकल कर आ रहा है कि आपके तीन मेजर जो भगवान है उन्हीं के अलग अलग वेरिएशंस की पूजा जो है वो डेवलप हो गई है। नतीजे में बहुत सारे आपको गॉड्स एंड गॉडेसेस वगैरह देखने के लिए मिल रहे हैं। अब ये पूरे के पूरे डेवलपमेंट्स जो इस टाइम पीरियड में हो रहे हैं, जब इनको आपने स्टडी किया, हिस्टोरियंस ने इन सबको समझ के स्टडी करने के बाद में ये पाया है कि इस टाइम पीरियड में दो प्रोसेसेस जो हैं वो वर्क कर रही थी, दो चीजें साइमल्टेनियसली एक साथ हो रही थी या दो प्रोसेसेस साइमल्टेनियसली भारतीय समाज के ऊपर एक्ट कर रही थी। पहला तो ब्राह्मणिकल आइडियाज का डिसेमिनेशन हो रहा था, इनका बहुत ज्यादा प्रचार प्रसार हो रहा था। और दूसरा कि ब्राह्मण जो थे वो अपने बिलीफ्स को आ, को रिवर्क कर रहे थे दूसरी सोशल कैटेगरीज को इंक्लूड करने के लिए, एंड दूसरी सोशल कैटेगरीज के जो बिलीफ्स हैं उनको भी एक्सेप्ट कर रहे थे और उनमें भी मॉडिफिकेशंस वगैरह लाकर उसको अपना जो एक पूरा का पूरा बिलीफ सिस्टम है उसमें शामिल करने की कोशिश कर रहे थे। दोनों जो आपकी प्रोसेसेस हैं इनके आपको एविडेंसेस वगैरह देखने को मिलते हैं। पहली जो प्रोसेस है कि ब्राह्मणिकल आइडियाज को जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा फैलाया जाए, इसकी प्रोसेस वगैरह हो रही है। इसके एविडेंस देख लेते हैं। इसका एविडेंस ये है कि जो आप इस वक्त में जो भी कंपोजिशंस देख लेते हैं, जो भी नए टेक्स्ट लिखे जा रहे हैं, जो भी नए कंपाइलेशंस बनाए जा रहे हैं और जो भी आपके पुराने टेक्स्ट वगैरह का प्रिजर्वेशन हो रहा है, वो बड़ी सिंपल संस्कृत में हो रहा है। इसके पहले के जो आपके ग्रंथ लिखे गए हैं, धर्म ग्रंथ, वो कठिन संस्कृत में लिखे गए, वैदिक संस्कृत में लिखे गए, आसानी से समझ में नहीं आती है। मगर अब जो संस्कृत का इस्तेमाल हो रहा है वो बहुत ज्यादा सिंपल है, बहुत ज्यादा इजीली समझ में आने वाली संस्कृत है। इसकी वजह यह थी कि ये जो सारी की सारी सारा जो टेक्स्ट वगैरह लिखा जा रहा है, ये एक्सप्लिसिटली लिखा जा रहा था शूद्रों के लिए और महिलाओं के लिए, क्योंकि इन लोगों को अभी तक जो है वैदिक लर्निंग से और टेक्स्ट वगैरह से आपने एक्सक्लूड किया था। नतीजा ये हुआ, हुआ कि ये जो दो पर्टिकुलर सेक्शन थे समाज के, इन्होंने बहुत बड़ी मात्रा में जो है बुद्धिज्म वगैरह और दूसरे जो आपके रिलीजियस कल्ट थे उनको ज्वाइन किया। नतीजा ये हुआ कि ब्राह्मणिकल जो पॉइंट ऑफ व्यू से रिलीजन था वो कम श्रिंक होने लगा। तो ये बात अभी तक ब्राह्मण्स को समझ में आई और उन्होंने अपने आप में बदलाव लाके इसके धर्म के प्रचार प्रसार के लिए सारी चीजें करी। पहली तो प्रोसेस ये हो गई। दूसरी जो आपकी प्रोसेस है कि ब्राह्मण जो है वो एक्सेप्ट कर रहे हैं और रिवर्क कर रहे हैं ताकि दूसरे जो सोशल कैटेगरीज वगैरह के लोग हैं उनको शामिल किया जा सके अपने साथ में। इसके कुछ एविडेंसेस वगैरह हम लोग देख लेते हैं। इसका एक सबसे बड़ा प्रमाण ये मिलता है कि अलग अलग क्षेत्रों में जो लोकल डेटीज थे, जो आपके लोकल देवी देवता थे, उनको आपने किसी ना किसी तरीके से जो आपके मेजर जो प्रमुख भगवान है हिंदुइज्म में या सनातन धर्म में, उनके साथ में आपने आइडेंटिफाई किया और उनको भी जो है आपने मान्यता दे दी। इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं, उससे बाद आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी क्या किया जा रहा है। यहाँ पे अलग अलग क्षेत्रों में जो आपके लोकल देवी देवता हैं, आप उनको भगव, ये आपके जो मेजर भगवान हैं हिंदुइज्म के, उनका कोई ना कोई फॉर्म या फिर अवतार मान के मान्यता दे रहे हैं और इस तरीके से उस पूरे के पूरे जो समाज को या फिर उस हिस्से को जो उस लोकल देवता की पूजा करता है या देवी की पूजा करता है, उनको अपने अंदर शामिल, अपने जो सोशल जो आपने व्यवस्था बनाई है इसमें शामिल कर रहे हैं। इसका एक एग्जाम्पल है आपके जगन्नाथपुरी का, उड़ीसा का। ट्वेल्थ सेंचुरी कॉमन एरा आते आते जगन्नाथपुरी में जो आपके प्रिंसिपल डेटी हैं, जो प्रमुख भगवान हैं, इष्ट देवता हैं, इनको जगन्नाथ बोला जाने लगा। जगन्नाथ का मतलब होता है भगवान विष्णु का एक प्रकार। मगर मजे की बात यह है कि जगन्नाथपुरी में आपको भगवान विष्णु का जो ये प्रकार माना गया है, इसको अगर आप दूसरी जगहों पर भगवान विष्णु के प्रकारों से कंपेयर करें तो ऑल टुगेदर आपको डिफरेंस समझ में आता है। देखिए यहां पर ये जो है भगवान जो जगन्नाथ हैं, उनकी बहन सुभद्रा और उनके जो मित्र हैं उनको दिखाया गया है इस तरीके से। तो ये जो मूर्तियां हैं लकड़ी की बनाई जाती हैं और इनको इस तरीके से जो है बनाया जाता है। अब ये देवता का एक अलग तरीके का डिपिक्शन है जिसको बारहवीं शताब्दी कॉमन एरा आते आते जिनको आपने भगवान विष्णु का एक प्रकार मान लिया है। तो एक तो ये रहे। अब इसको कंपेयर करिए भगवान विष्णु का जो लोकल आपका जो ये भगवान विष्णु का जो आपका फेमस तरीके से डिपिक्शन किया जाता है कि शेषनाग पे बैठे हुए हैं भवसागर में, इस तरीके से ध्यान की मुद्रा में लीन है, माँ लक्ष्मी जो है उनके पैरों के करीब बैठी हुई हैं। एक ये डिस्क्रिप्शन या डिपिक्शन किया जाता है। तो ये जो डिपिक्शन है भगवान विष्णु का और ये जो डिपिक्शन है जगन्नाथ भगवान का, जिसको मान लिया गया है कि भगवान विष्णु के एक अवतार हैं, ऑल टुगेदर अलग है। तो ये भगवान, ये इस पर्टिकुलर इतना डिफरेंस होने के बाद में भी इस पर्टिकुलर देवता को भगवान विष्णु के अवतार के तौर पर स्वीकार कर लेने की जो बात है, हिस्टोरियंस मानते हैं कि ये बेसिकली एविडेंस है सेकेंड प्रोसेस के आ, आ, के सपोर्ट में, जिसमें यह कहा गया है कि ब्राह्मण्स दूसरे जो बिलीफ सिस्टम्स और सोशल कैटेगरीज के लोग हैं उनको एक्सेप्ट कर रहे थे और अपने में शामिल कर रहे थे। ठीक है जी, तो ये एक बात रही। यही चीज जो है आपको अलग अलग जगहों पर देखने के लिए मिलती है कि अलग अलग जगहों पर जो लोकल डेटीज वगैरह थे उनको अपने में शामिल किया जाने लगा था। चले, तो ये हम लोगों ने देख के खत्म किया है। ये सारी बात जो आ, मैंने आपको बताई कि भगवान विष्णु के अलग अलग जगहों पे आ, जो मेन आपका जो रिप्रेजेंटेशन है उसमें, और ये जो भगवान जगन्नाथ हैं जिनको भगवान विष्णु का अवतार मान लिया गया उनके रिप्रेजेंटेशन में कितना फर्क है, उसके बाद भी इनको मान लिया गया है भगवान विष्णु का अवतार। ये एक प्रमाण है इस बात का कि ब्राह्मण जो है ये रिवर्किंग कर रहे थे दूसरे लोगों को मिलाने में, और ये सेकेंड जो प्रोसेस है उसको उसके सपोर्ट में एविडेंस है। चले जी आगे बढ़ते हैं। अब यही जो इंटीग्रेशन का प्रोसेस है जिसमें आप लोकल गॉड्स एंड गॉडेसेस को मिला रहे हो, ये चीज आपको गॉडेसेस के कल्ट्स में भी देखने के लिए मिलती है। फिफ्थ सेंचुरी कॉमन एरा आते आते जो देवी की पूजा है या जो मूर्ति, देवी की मूर्ति पूजा है जिसके ऊपर आप सिंदूर वगैरह लगा के उनकी पूजा करते थे, ये बहुत ज्यादा वाइड स्प्रेड था। ईस्ट में काफी मात्रा में होता था, ये वेस्ट के इलाकों में आपको काफी मात्रा में देखने को मिलता था। काफी वाइड स्प्रेड लेवल पर जो वर्शिप ऑफ गॉडेस है वो आपको देखने के लिए मिलता था। अब हर एक जगह जो अपनी लोकल गॉडेसेस हैं, लोकल देवी हुआ करती थी, तो ब्राह्मण्स ने यह किया कि इन लोकल जो देवियां, ये जो लोकल डेटीज वगैरह थी, इनको किसी ना किसी आपके मेजर जो प्रिंसिपल डेटी हैं उनकी वाइफ के रूप में स्वीकार कर लिया। यानी कि या तो इनको लक्ष्मी मान लिया गया, या फिर इनको पार्वती मान लिया गया, या फिर उनका कोई और प्रकार मान लिया गया, और ये बोल दिया कि भाई आप जो हैं ये तो माता लक्ष्मी के एक प्रकार की पूजा कर रहे हैं, तो माता लक्ष्मी तो भगवान विष्णु की जो है पत्नी है, तो इस तरीके से आप तो जो है हमारे आ, समाज का हिस्सा है। इसी तरह से आप देवी पार्वती के इस प्रकार की पूजा कर रहे हैं और ये तो जो है भगवान शिव की पत्नी है, तो इस तरीके से आप हमारे समाज का हिस्सा है। तो इस तरीके से अलग अलग इलाकों में जो आपकी लोकल गॉडेसेस वगैरह की पूजा हो रही थी, सबको भी आपने किसी ना किसी तरह से आदि शक्ति का एक रूप मान लिया, भगवान विष्णु का या, की पत्नी के रूप में या भगवान शिव की पत्नी के रूप में या उनके किसी फॉर्म के रूप में आपने उनको एक्सेप्ट कर लिया, और इस तरीके से इनको भी जो है आप शामिल करते चले गए, और इस तरीके से आपका जो कल्ट है वो इंटीग्रेट होता चला गया। और एक अलग अलग जगहों पर इंडियन सबकॉन्टिनेंट में जो डाइवर्सिटी आपको देखने को मिल रही थी, उसकी जगह पे एक यूनिफाइड तरीके का रिलीजन जो है यहां से अपना बनना शुरू हुआ। यूनिफाइड तरीके का रिलीजन जो है यहां से आपका क्रिस्टलाइज होना शुरू होता है। ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जिसको अपने को ध्यान रखना। तो जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है वो आता है तांत्रिक ट्रेडिशंस। हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से सोसाइटी में जो अलग अलग डिफरेंसेस थे उन सबको जो है एक पर्टिकुलर यूनिफाइड रिलीजन के अंदर लाने के लिए प्रयास वगैरह हो रहे थे और दो पैरेलल फोर्सेस किस तरीके से एक ही वक्त पर काम कर रही थी, ये सारी बातें हम लोगों ने देख ली। इसी वक्त में एक नई तरीके की चीज और डेवलप हो रही थी, वो था तांत्रिक ट्रेडिशंस वगैरह। ये तांत्रिक ट्रेडिशंस वगैरह यहाँ डेवलप होना शुरू हो चुके थे। अब आप लोगों के दिमाग में तांत्रिक शब्द सुन के एक वो पर्टिकुलर छवि आएगी जो हिंदी फिल्मों में दिखाई जाती है कि एक आदमी काले कलर के कपड़े पहन के बैठा है और वो यज्ञ वगैरह कर रहा है और आसपास बड़ी अशुभ अशुभ सी चीज़ें रखी हुई हैं, इंसान की खोपड़ी और इस तरीके की। बेसिकली तांत्रिक ट्रेडिशंस का ये मतलब नहीं होता है। तांत्रिक ट्रेडिशंस फोकस करते हैं गॉडेसेस वगैरह के ऊपर, ये शक्ति पूजा से रिलेटेड होते थे, मगर इनके जो तरीके होते थे शक्ति पूजा करने के वो वैदिक तरीकों से काफी ज्यादा अलग होते थे। उसके बारे में हम लोग आगे बातचीत करेंगे। मगर जब तांत्रिक ट्रेडिशंस की बात की जा रही है, इसका मतलब क्या है? ये एक तरीका था या एक प्रैक्टिस थी जिसमें वर्शिप किसकी की जाती थी, जिसमें आदि शक्ति की या फिर देवी की पूजा की जाती थी। आप उनको चाहे आप काली के फॉर्म में पूज रहे हैं, चाहे आप उनको दुर्गा के फॉर्म में पूज रहे हैं या किसी और फॉर्म में पूज रहे हैं, मगर वर्शिप जो है वो गॉडेसेस की की जाती थी। एक इंटरेस्टिंग बात जो निकल कर आती है तांत्रिक ट्रेडिशंस के साथ में वो ये है कि तांत्रिक ट्रेडिशन महिला और पुरुष दोनों के लिए ओपन था। जो भी इसमें आना चाहता था उनको आने में कोई मतलब ऐसा नहीं है कि आपको कोई इश्यूज हैं या फिर आपको रोका जाएगा। जो आना चाहता है आप आ सकता है और तांत्रिक ट्रेडिशन के प्रैक्टिशनर के तौर पर आप इसमें शामिल हो सकते हैं। एंड जब आप आ, कोई प्रक्रिया वगैरह इसकी कर रहे हैं, जब आप तांत्रिक ट्रेडिशंस में कोई प्रोसेस वगैरह कर रहे हैं, तो उस वक्त आप किस कास्ट से हैं, किस कम्युनिटी से हैं, आपका जेंडर क्या है, ये सारी चीजें जो है इग्नोर कर दी जाती थी। तांत्रिक इन सारी बातों को या फिर तांत्रिक ट्रेडिशंस को मानने वाले इन सारी बातों के ऊपर भरोसा या फिर कम से कम जब तक रिचुअल्स वगैरह कर रहे हैं तब तक के लिए इन बातों को कंसिडर नहीं किया करते थे। इसके बाद में आ जाता है कि अब इन सारी चीजों का प्रभाव क्या पड़ा। अब ये जो शक्ति पूजा शुरू हो गई और ये जो नए तरीके और इसको जो हम लोगों ने तांत्रिक ट्रेडिशंस बोलना शुरू कर दिया है, इसका शैविज्म के ऊपर यानी कि भगवान शिव की जो पूजा आराधना हो रही है उसके ऊपर, और दूसरा बुद्धिज्म जो बौद्ध धर्म है और खासतौर पे महायाना बुद्धिज्म जो है उसके ऊपर आपको काफी ज्यादा प्रभाव देखने के लिए मिलता है। वक्त के साथ में धीरे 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 तांत्रिक ट्रेडिशन भी इवॉल्व होता है। इसका जो शैविज्म के ऊपर और बुद्धिज्म के ऊपर, स्पेसिफिकली महायाना बुद्धिज्म के ऊपर जो प्रभाव पड़ता है वो भी बदलता है। एंड विद टाइम बीइंग आने वाले हजार सालों में, ये जो बातचीत हम लोग कर रहे हैं five century fifth century common era के आसपास, इसके बाद के जो हजार साल निकले हैं उसमें तांत्रिक ट्रेडिशन और बाकी सारी चीजें आपस में डेवलप होती हैं, बिलीफ्स और प्रैक्टिसेस की इंटरमिंगलिंग होती है और सब होते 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 एक सर्टेन तरीके की जो है एक सिस्टम डेवलप होता है, सर्टेन तरीके की प्रैक्टिसेस डेवलप होती हैं और हजार साल खत्म होते होते इन प्रैक्टिसेस को एक नया नाम दिया जाता है और वो है हिंदू। तो जो आज हम लोग हिंदू धर्म कहते हैं या फिर जो हिंदू प्रैक्टिसेस कही जाती हैं वो एक लंबा एक प्रक्रिया रही है जिसमें वेरियस तरीके के ट्रेडिशंस, वेरियस तरीके की प्रैक्टिसेस की आपस में इंटरमिंगलिंग हुई है और वो उसके नतीजे में निकल कर आई है। तो आप ये बोलूं मैं कि हिंदू प्रैक्टिसेस तांत्रिक प्रैक्टिसेस हैं तो गलत हो जाएगा। मैं ये बोलूं कि हिंदू प्रैक्टिसेस वही प्रैक्टिस है जो, जो वैदिक टाइम पीरियड में होती थी तो भी गलत हो जाएगा। मैं ये बोलूं कि हिंदू प्रैक्टिसेस का पे बुद्धिज्म का कोई प्रभाव नहीं है, जैनिज्म का कोई प्रभाव नहीं है, तो भी गलत हो जाएगा। और वाइसे वर्षा भी अगर मैं कहूं कि बुद्धिज्म या जैनिज्म के ऊपर ये जो प्रैक्टिसेस वगैरह हो रही हैं इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा, तो भी गलत हो जाएगा। आपस में इंटरमिंगलिंग बहुत ज्यादा हुई है और ये प्रक्रिया दो चार सौ सालों में भी नहीं चली, हजार बारह सौ सालों तक ये प्रक्रिया चली है और उसके नतीजे में जो है ये सारे के सारे बिलीफ्स और ये सारी की सारी प्रैक्टिसेस जो हैं हिंदू कहलाए हैं। तो इसके बारे में हम लोग और आगे थोड़ी बहुत बातचीत करते हैं। अब ये क्लासिफिकेशन जो है आपका, जो वही बात जो मैं कह रहा था कि वैदिक टाइम पीरियड में जो आपका प्रैक्टिसेस चल रही थी या जो रिलीजन था या फिर पुरानी ट्रेडिशंस वगैरह से ऑल टुगेदर अलग है। एक फंडामेंटल डिफरेंस जो वैदिक आपका जो पूरा टाइम पीरियड था उस टाइम के रिलीजन की आप बात कर लें, और जो ये आपने अब हिंदू बोलना शुरू कर दिया है, ये जो प्रैक्टिसेस वगैरह डेवलप हुई हैं और जिनको आप हिंदू वर्ड में क्लासीफाई कर रहे हो, तांत्रिक ट्रेडिशन और ये वैष्णविज्म शैविज्म सब मिलकर जो फिफ्थ सेंचुरी कॉमन एरा से फिफ्टीन सेंचुरी कॉमन एरा है, सिक्सटीन सेवनटीन सेंचुरी कॉमन एरा तक का टाइम पीरियड है, यहां पर अब जो प्रैक्टिसेस डेवलप हुई है इसको आपने हिंदू बोलना शुरू कर दिया, इसके पहले कि आप वैदिक कहला रहे हो। तो इनमें जो फंडामेंटल डिफरेंस है वो ये है कि वैदिक प्रैक्टिसेस में प्रिंसिपल गॉड्स जो हुआ करते थे वो थे अग्नि, इंद्र और सोम। जब वैदिक प्रैक्टिसेस वगैरह होती थी तब आपके प्रमुख देवताओं के तौर पर अग्नि, इंद्र और सोम की जो है पूजा अर्चना की जाती थी। मगर अब जब ये टाइम पीरियड आता है जब आप इन जो आपकी जो सारी प्रैक्टिसेस वगैरह हैं जिनके बारे में हमने बात करी, इनको जब हिंदू कहा जाना शुरू कर दिया गया है, इस टाइम पीरियड तक एक जो बेसिक बदलाव है वो ये है कि ये जो वैदिक टाइम पीरियड के गॉड थे, अग्नि हो गए, इंद्र हो गए, सोम हो गए, ये मार्जिनलाइज हो गए थे। ये बहुत ज्यादा इनका जिक्र ना तो पूजा अर्चना में आता था निकलकर, ना इनके ऊपर बहुत ज्यादा अब जो है आपको रिप्रेजेंटेशन कहीं पर टेक्स्ट में या फिर विजुअली देखने को मिलता है। मगर जो आपके दूसरे जो भगवान थे, जो भगवान विष्णु हो गए, भगवान शिव हो गए, इनके अवतार वगैरह जो हो गए, इनकी पूजा अर्चना, आदि शक्ति हो गई या देवी की अलग अलग जो रूप हो गए, इनकी पूजा अर्चना जो है वो ज्यादा प्रोमिनेंट हो गई थी, ज्यादा मजबूत हो गई थी। ये जो वैदिक टाइम पीरियड के गॉड्स एंड गॉडेसेस वगैरह थे ये सब अब मार्जिनलाइज हो गए थे, मार्जिनलाइज हो गए थे। मगर एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये सब होने के बाद में भी वेद जो हैं उनको अभी भी जो है रिवर किया जाता था, उन्हें अभी भी जो है पवित्र माना जाता था, अभी भी उनकी श्रद्धा आराधना की जाती थी और ये अभी भी जो है अथॉरिटेटिव माने जाते थे। मतलब ये कि जो इसमें लिखा हुआ है उसको हमको मानना है, ये बात या फिर ये जो पर्टिकुलर भाव है लोगों के मन में अभी भी था। अब ये जो क्लासिफिकेशन आपका हो रहा था कि तांत्रिक प्रैक्टिसेस अलग डेवलप हो रही हैं, वैदिक प्रैक्टिसेस अपनी पुरानी चल रही हैं और बुद्धिस्ट प्रैक्टिसेस अपनी डेवलप हो रही हैं, ये सारे जो क्लासिफिकेशंस वगैरह अब अलग अलग बन रहे थे और क्रिस्टलाइज हो रहे थे, इसके कारण फिर अब कुछ कंफ्लिक्ट्स वगैरह होना तय था। अगर आप ये बोलोगे कि भाई वैदिक प्रैक्टिसेस जो है उसको अपन ने टीम ए मान लिया, तांत्रिक प्रैक्टिसेस टीम बी हो गई, बुद्धिस्ट प्रैक्टिसेस टीम सी हो गई, जैन प्रैक्टिसेस टीम डी हो गई, किसी और कल्ट की प्रैक्टिस टीम ई हो गई। अब ये सब लोग अगर अपने अलग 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 कल्ट्स वगैरह बनाकर चल रहे हैं, सबके बीच में आपस में कुछ ना कुछ कंफ्लिक्ट होना तय था और लास्ट में वो कंफ्लिक्ट होना फिर शुरू हो भी गए।
तो सबसे पहले तो वो लोग जो वैदिक ट्रेडिशंस को मानते थे या फिर वैदिक ट्रेडिशंस को फॉलो करते थे, उन्होंने तांत्रिक प्रैक्टिसेस को मानने वालों को या तांत्रिक प्रैक्टिसेस को फॉलो करने वालों को कंडेम करना शुरू किया, उनको उन्होंने उनका बहिष्कार शुरू कर दिया, उनको क्रिटिसाइज करना शुरू किया। एट द सेम टाइम जो तांत्रिक प्रैक्टिशनर्स थे या जो तांत्रिक प्रैक्टिसेस वगैरह करते थे, उन्होंने उठाकर वेदों की अथॉरिटी को मानने से ही मना कर दिया और उसकी अथॉरिटी को इग्नोर करना शुरू कर दिया, या वेदों के अनुसार जो है अपने कंडक्ट को नहीं रखा, उनके मन में जो आ रहा है वो उस तरीके से करना है। तो ये इनको नहीं मान रहा है, ये इनकी बातों को नहीं मान रहा है या फिर वेदों की अथॉरिटी को नहीं मान रहा है, इस तरीके की चीजें चल रही हैं। इसके ये एक तो ये कंफ्लिक्ट आपका बनने लगा था। दूसरा ये कि शैविज्म और वैष्णविज्म में आपको कंफ्लिक्ट अब थोड़ा सा देखने को मिलने लगता है। यहां एक चीज और होती है कि डिवोटीज के पास एक आपकी आजादी थी कि आप ईश्वर को जिस रूप में मानना चाहो मान सकते हो। जो प्रोमिनेंट डाइटीज थे आपके, या तो भगवान शिव थे या विष्णु थे। अगर आप भगवान विष्णु को मानोगे तो आप वैष्णवाइट कहलाओगे और वो जो रास्ता होगा या वो जो पाथ हो जाएगा वो वैष्णविज्म कहलाएगा। भगवान शिव को मानोगे तो आप शैवाइट कहलाओगे और वो जो रास्ता होगा वो कहलाएगा आपका शैविज्म। तो अब जो डिवोटीज वगैरह थे ये अपने चूजन डाइटी, अब आपने भगवान शिव को माना है तो उनको, या फिर भगवान विष्णु को माना है तो उनको आप सुप्रीम गॉड के तौर पर जो है प्रोजेक्ट करने लगे। तो अब लड़ाई इस बात पे शुरू हो गई कि सुप्रीम गॉड कौन है, भगवान शिव है या भगवान विष्णु है। तो शैविज्म और वैष्णविज्म के बीच में भी आपको डिफरेंसेस और कंफ्लिक्ट्स वगैरह, डिफरेंसेस के कारण जो कंफ्लिक्ट है वो देखने के लिए मिल रहे हैं। साथ ही साथ अगर इन सबकी बात कर ली जाए तो इनके अलग अलग इंडिविजुअली भी और कलेक्टिव तौर पर भी अगर आप देखोगे तो जो दूसरे ट्रेडिशंस थे, बुद्धिज्म हो गया या जैनिज्म हो गया, उनके साथ में भी जो है टेंस रिलेशनशिप्स थे, क्योंकि इनकी अपनी अलग फिलोसफीज चल रही हैं, ये लोग अपने अपने गाने अलग गा रहे हैं कि हम सही हैं, सिर्फ हम सही हैं, सिर्फ हम सही हैं। तो इसके कारण जो है कंफ्लिक्ट्स वगैरह बनना तय थे। अब ये नहीं है कि ओपन में एक दूसरे के साथ में लड़ाइयां लड़ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं हुआ, मगर रिलेशनशिप्स टेंस थे, ओपन कंफ्लिक्ट वगैरह आपको ऐसे देखने के लिए नहीं मिल रहे थे, बट रिलेशनशिप्स में एक टेंसनेस आपको देखने को मिल रही थी। तो अब ये जो एक पर्टिकुलर आपके कंफ्लिक्ट्स वगैरह डिफरेंसेस के कारण आना शुरू हुए, इसी में बीज पड़ते हैं भक्ति मूवमेंट के, उसके बारे में थोड़ा सा अपन लोग बातचीत करते हैं। इसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड में भक्ति मूवमेंट जो है या, या, या फिर जो डिवोशन का कंसेप्ट है ये आपका डेवलप होना शुरू होता है। हालांकि जिस टाइम पीरियड की हम लोग बातचीत कर रहे हैं, फिफ्थ सेंचुरी कॉमन एरा और उसके बाद में स्पेसिफिकली अभी एट्थ सेंचुरी के बारे में बातचीत करेंगे, इसके हजार साल पहले से अगर आप देखना शुरू करोगे तो भक्ति के जो कंसेप्ट थे या जो डिवोशनल वर्शिप थी ये प्रीवेलेंट थी। ऐसा नहीं था कि भक्ति भक्ति मूवमेंट आपका सिक्स सेंचुरी कॉमन एरा में शुरू होता है, इसकी जो प्रैक्टिसेस वगैरह थी वो इसके हजार साल पहले के टाइम पीरियड में भी आपको देखने को मिल रही थी। सिक्स या फिर fifth century before before common era से आपको ये सारी चीजें देखने को मिल रही थी, मगर उसमें कोई एक क्रिस्टलाइजेशन नहीं था कि अगर आप भक्ति कर रहे हो या फिर अगर आप भक्ति मूवमेंट के पार्ट हो तो आपको ये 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 तीन चीजें करनी है, ऐसा कुछ आपके पास में फिक्स्ड कोई कंसेप्ट वगैरह नहीं था। आप बहुत सारी चीजें थी, एक रेंज थी पूरी की पूरी। नॉर्मल आपकी वर्शिप करना चाहो ईश्वर के सामने आप सिर्फ हाथ जोड़ के निकल जाओ, ध्यान लगाना चाहो, उनके आप उनके बारे में सोचना चाहो आंखें बंद करके, या फिर आप बहुत ज्यादा जो है कर्म कांड करना चाहते हो, जो भी है सारी की सारी चीजें, जितना भी रेंज ऑफ वर्शिप थी जिसके तहत आप अपने ईश्वर के साथ अपना नाता जोड़ना चाहते हो, ये सारी की सारी चीजें जो हैं ये आप कह सकते हैं कि जो डिवोशनल वर्शिप का कंसेप्ट था इसमें शामिल थी। इसमें खास तौर पर आपकी सिंगिंग और चैंटिंग जो थी वो कॉमन थी, लगभग लगभग ये हर तरीके के मोड्स ऑफ वर्शिप में आपको देखने को मिलती थी। खास तौर पर भगवान शिव और भगवान विष्णु की अगर बात कर ली जाए तो इनके जो आप इनकी जो पूजा अर्चना कर रहे हो इसमें ये ये चैंटिंग, ये सिंगिंग, इस तरीके की चीजें जो है आपको काफी ज्यादा मात्रा में देखने के लिए मिलती थी। तो यहां पर अपने को एक बात समझ में आ रही है कि अब रिलीजन्स वगैरह या फिर जो आपके अलग अलग संप्रदाय हैं इनके बीच में कंफ्लिक्ट्स की सिचुएशंस बन रही हैं। ऐसा नहीं था कि एक दूसरे को मारने पीटने वो उतारू थे, मगर हाँ विवाद विवाद हो रहे होने लगे थे, डिबेट्स एंड डिस्कशंस अब कंफ्लिक्ट का जो है रूप लेने लगी थी। इस परिस्थिति में आपका भक्ति ट्रेडिशन इवॉल्व होता है, मगर भक्ति ट्रेडिशन एकदम से नहीं इवॉल्व होता। उसके पहले के हजार साल में भी उसके बीज पड़ चुके थे, अलग अलग तरीके से आप अपने डिवोशनल वर्शिप कर रहे थे, मगर अब कैसे वो आगे जाके क्रिस्टलाइज होता है और कैसे सर्टेन तरीके के संप्रदाय सर्टेन कोड ऑफ कंडक्ट अपने लिए बनाते हैं, वो सारी चीजें हम लोग इसके बाद में देखने। अब हम लोग यहाँ से भक्ति मूवमेंट को डिटेल में डिस्कस करना शुरू करेंगे। तो हमने ये अभी तक ये बातचीत कर ली है कि भक्ति मूवमेंट जब एकदम क्रिस्टलाइज होना शुरू हुआ उसके पहले की क्या परिस्थितियां आपको देखने को मिल रही थी, उसके पहले के समाज में किस तरीके के कंफ्लिक्ट थे, उसके पहले के हजार सालों में भक्ति मूवमेंट के जो बीज थे वो किस तरीके से पड़े थे, अब वो किस तरीके से बढ़ते हैं और किस तरीके से वो बीज बढ़ते बढ़ते पेड़ बनते हैं, भक्ति मूवमेंट अपने आप में एक वेल डिफाइंड मूवमेंट बनता है, उसके बारे में हम लोग थोड़ी सी बातचीत करेंगे। तो पूरे भक्ति मूवमेंट को जब आप स्टडी करते हो तो आपको एक बात समझ में आती है, भक्ति मूवमेंट या भक्ति ट्रेडिशन आप जब देखते हो, आपके जो हिस्टोरियंस हैं इन्होंने इस पूरे के पूरे मूवमेंट को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया है। एक है सगुण भक्ति और दूसरी है निर्गुण भक्ति। सगुण भक्ति का मतलब होता है विथ एट्रीब्यूट्स एंड निर्गुण भक्ति का मतलब होता है विदाउट एट्रीब्यूट्स। इसको थोड़ा सा हम लोग समझते हैं। विथ एट्रीब्यूट्स या फिर सगुण भक्ति का मतलब क्या होता है। सगुण भक्ति या फिर विथ एट्रीब्यूट्स वाली भक्ति में होता यह है कि आप ईश्वर की किसी एक पर्टिकुलर इमेज को अपने दिमाग में इमेजिन करते हो, आप ईश्वर को किसी रूप में इमेजिन करते हो। ईश्वर या तो मनुष्य भी हो सकता है या फिर ईश्वर जो है वो कोई जानवर भी हो सकता है, ईश्वर जो है वो आपका सखा भी हो सकता है, आपका बंधु भी हो सकता है, आपका दोस्त भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। जिस भी रूप में आप ईश्वर को मानना चाहते हो मान सकते हो, जो भी आप उनकी मूर्ति बनाना चाहते हो, जिस भी तरीके से आप उनको इमेजिन करना चाहते हो आप कर सकते हो, और उसके बाद में फिर उनके प्रति आप अपने आप को पूरी तरीके से डिवोट कर सकते हो। ये जो कंसेप्ट है यह है सगुण भक्ति का कंसेप्ट। और इसमें भी जो प्रमुख ईश्वर थे जिनकी पूजा अर्चना की जाती थी वो थे भगवान शिव, भगवान विष्णु या फिर इनके अवतार, और जो आपकी देवी हैं उनके अलग अलग तरीके के प्रकार। इसके अलावा अगर आपको ये इसमें मजा नहीं आ रहा तो आप अपनी तरफ से किसी और देवता को इमेजिन कर सकते हो और उसके किसी फॉर्म में प्रतिकृति बनाकर आप उनकी पूजा अर्चना कर, करना शुरू कर सकते हो, और किसी ना किसी तरीके से वो भगवान शिव, विष्णु या माता आदि शक्ति से जो है जाके जुड़ी जाता था। तो इस तरीके से ये आपका सगुण भक्ति का कंसेप्ट डेवलप हो रहा था कि जो मानना है मानो, जैसे मानना है मानो, जिस तरीके से पूजा अर्चना करनी है, आराधना करनी है कर सकते हो, आपकी आपको खुली छूट है।
दूसरा आगे आपका निर्गुण भक्ति। निर्गुण भक्ति में यह होता था कि आप एक एक्सट्रैक्ट फॉर्म ऑफ गॉड की पूजा करते थे, यानी कि विदाउट एट्रीब्यूट्स। मतलब यह कि इसमें आप एक निर्विकार ईश्वर की पूजा कर रहे हो, एक ऐसा ईश्वर जो ऑल पावरफुल है, ऑल माइटी, ऑल माइटी है, और आपका उसका मतलब कोई आकार नहीं है, कोई शेप नहीं है, ना, ना वो खाता है, ना वो पीता है, ना उसे कोई दुख है, ना कोई सॉरोज है, वो फॉर्मलेस है। इस तरीके से आप जो एक पर्टिकुलर ईश्वर की आराधना करते हो तो फिर वो आपका निर्गुण भक्ति कहलाता है। उसको आप किसी भी तरीके के एट्रीब्यूट्स या किसी भी तरीके के गुण या किसी भी तरीके की क्वालिटीज वगैरह नहीं देते, आप उसको उन सब चीजों से परे रखते हो। ये जो फॉर्म था भक्ति मूवमेंट का, इसको बोला जाता था निर्गुण भक्ति। जनरली इस मार्ग पे बहुत ज्यादा लोग नहीं गए। जनरली इस मार्ग पे अगर कोई जाता था तो वो संन्यास ले लेता था और उसके बाद में योग, ध्यान, प्राणायाम ये सब कर कर जो है वो ईश्वर के साथ में अपने आप को जोड़ने की कोशिश करता था। उस केस में निर्गुण भक्ति करते वक्त में आप पूजा अर्चना, ये घंटी पीटना और ये ईश्वर के की मूर्ति के सामने आपकी थाली वगैरह लेके उसमें उनकी आरती उतारना, ये सारी चीजें नहीं करते थे। प्रसाद चढ़ा रहे हो, ये सारी चीजें आप नहीं करते थे। निर्गुण भक्ति में आप फिर ईश्वर एक का एक ऐसा जो है आप फॉर्मलेस गॉड जो है उसको इमेजिन कर कर या फिर उसके साथ में अपने आप को जोड़ने की कोशिश किया करते थे। अब इसी कंटेक्स्ट में हम लोग सगुण भक्ति का जो या फिर सगुण भक्ति मूवमेंट का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है नैनार्स एंड अलवार्स, उसको देखेंगे कि किस तरीके से नैनार्स एंड अलवर्स डेवलप होते हैं और सगुण भक्ति मूवमेंट जो है डेवलप होता चला जाता है। अच्छा, एक बात और, ऋषि मुनि या वो लोग जिन्होंने संन्यास लिया है वो हमेशा से ही बहुत गिने चुने लोग रहे हैं, इसलिए निर्गुण भक्ति के रास्ते पर बहुत कम लोग चले हैं। जनरली जो हम लोग आज की तारीख में भी हिंदू धर्म में देखते हैं कि ज्यादा बड़े पैमाने पर जिस चीज के को फॉलो किया जाता है या जो चीजें की जाती हैं वो सगुण भक्ति है। आप कोई देवी देवता की पूजा अर्चना करते हो तो इमेजिन कर लेते हो या मूर्तियां लाते हो, प्राण प्रतिष्ठा होती है उनकी, और उसके बाद बेसिकली कंसेप्ट यह है कि हमने ईश्वर को इस पर्टिकुलर मूर्ति में जो है आपका माना है, हमने ईश्वर को इस पर्टिकुलर फॉर्म में माना है और हम पूज रहे हैं। हम जानते हैं कि ईश्वर इस तरीके का नहीं है, मगर हम मान रहे हैं, हमारी श्रद्धा है, हमारा डिवोशन है, सब कुछ उसका ही बनाया हुआ है, तो फिर ये जो पर्टिकुलर मेटल का टुकड़ा है जिससे मूर्ति बनी है ये भी उसकी बनाई हुई है, हम अब इसमें जो है अपना सारा डिवोशन डाल रहे हैं। और साथ ही साथ फिर प्राण प्रतिष्ठा का एक कंसेप्ट होता है, उसके तहत आप कॉन्सिक्रेशन करते हो फोर्सेज वगैरह का, और उसके बाद में फिर एक सेक्रेड स्पेस बना के पूजा वगैरह की जाती है। तो आज भी हिंदू धर्म में जो बड़े लेवल पर पूजा अर्चना होती है वो सगुण भक्ति हो रही है। निर्गुण भक्ति करने वाले आज भी जनरली संन्यास लेकर हिमालय निकल जाते हैं। अब सगुण भक्ति जो किस तरीके से जो है बढ़ती चली गई और कैसे उसने पूरे समाज को जो है शामिल किया अपने में, या फिर कैसे समाज ने जो है सगुण भक्ति का को मास लेवल पर एक्सेप्ट किया, उसका बढ़िया एग्जाम्पल बनता है नयनार और अलवर। उसके बारे में अब हम लोग थोड़ी सी बातचीत करेंगे। चलें जी, तो नयनार और अलवर जो थे ये तमिलनाडु में हुए थे और इन्होंने सबसे शुरुआती जो भक्ति मूवमेंट है या भक्ति मूवमेंट के जो सबसे शुरुआती फेज है उसको लीड किया था सिक्स सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास तमिलनाडु में। तो हमको याद रखना है अलवर्स और नयनार्स क्या थे वो तो भी बात की बात है, वो पढ़ेंगे, मगर ये कहां हुए थे, ये तमिलनाडु में हुए थे। और क्यों इंपॉर्टेंट है, सबसे अर्लीएस्ट भक्ति मूवमेंट जो है वो इन्होंने लीड किए थे या फिर इन्होंने शुरू किए थे कब? सिक्स सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास। तो नैनार्स बेसिकली वो लोग हुआ करते थे जो भगवान शिव की पूजा करते थे। कहां पे? तमिलनाडु में। और कब? सिक्स सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास। अलवर्स वो लोग हुआ करते थे या जो भगवान विष्णु की पूजा किया करते थे। कहां पर? तमिलनाडु में। और कब? सिक्स सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास। तो नैनार्स एंड अलवर्स के बारे में बात याद रखनी है। यूपीएससी ने भी ये सवाल कई बार पूछा है कि अलवर किसकी पूजा करते थे, नैनार किसकी पूजा करते थे। याद रखना है, अलवर्स पूजा करते थे भगवान विष्णु की, या फिर वो वैष्णविज्म को फॉलो करते थे। और नैनार किसकी पूजा कर रहे हैं? नैनार पूजा कर रहे हैं भगवान शिव की, यानी कि वो शैविज्म को फॉलो कर रहे हैं। ये दोनों कहां हुए हैं? तमिलनाडु का जो आज का इलाका है, थोड़ा बहुत गिव एंड टेक इधर उधर, उसमें जो है आपको ये देखने को मिले हैं। कब देखने को मिले हैं? सिक्स सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास। अब ये लोग करते क्या थे? ये नैनार्स हो गए, अलवर्स हो गए, ये लोग प्लेस टू प्लेस जो एक से दूसरी जगह ट्रैवल करते थे और ये तमिल भाषा में अपने जो भी देवता की, इष्ट देवता की ये पूजा करते हैं या मानते हैं उनको, उनके प्रेज में हाइम्स वगैरह गाया करते थे, भजन गाया करते थे, श्लोक वगैरह गाया करते थे। ठीक है, अब दो चीजें हो रही हैं, एक तो एक से दूसरी जगह आप मूव कर रहे हो, दूसरा ये कि आप किस भाषा में भजन वगैरह गा रहे हो, तमिल भाषा में गा रहे हो, जो आम जनमानस की भाषा है, तो लोगों को बड़े आसानी से समझ में आ रहा है, लोग आपके साथ में कनेक्ट कर पा रहे हैं, लोग आपके साथ में जुड़ पा रहे हैं। इस कारण इनकी फॉलोइंग वगैरह जो थी वो काफी ज्यादा बढ़ती चली गई। और क्योंकि एक से दूसरी जगह लगातार मूव कर रहे हैं तो लगभग लगभग सारा जो तमिल क्षेत्र है, तमिलिकम का जो इलाका था, वहां पर लोग इनको जानने भी लगे थे। इनको पता था कि फलाने फलाने भजन गाने वाले या तो नैनार हैं अगर भगवान शिव के भजन गाए जा रहे हैं तो, और अगर भगवान विष्णु के गाए जा रहे हैं इसका मतलब ये अलवर है। इस तरीके से बड़े लेवल पर जो है इनकी एक फॉलोइंग वगैरह बनती चली गई। अब अलग अलग जगहों पर जब ये एक से दूसरी जगह मूव करते थे तो अपने मूवमेंट वगैरह में कुछ जगह ऐसी थी या कुछ पर्टिकुलर श्राइन्स ऐसे थे जिनको इन्होंने आइडेंटिफाई किया अपने चूजन डाइटी के अबोर्ड के तौर पे। मतलब इन्होंने ये बोला कि हमारे इष्ट देवता का इस फलानी फलानी जगह पर वास है। एक से दूसरी जगह मूव करते में कोई एक जगह पर्टिकुलर मिल गई, नैनार थे तो उन्होंने बोल दिया कि यहाँ पे हमारे भगवान शिव का वास है, और, और अलवर्स वगैरह थे तो उन्होंने बोल दिया यहाँ पे हमारे भगवान विष्णु का वास है। इस तरीके से कई सारी जो जगह थी, कई सारे जो श्राइन्स थे, उन्होंने अपने डेटीज वगैरह के के स्थान के अबोर्ड के तौर पर या फिर अपने ये बोल के कि हमारे देवता का यहाँ पर वास है, इस तरीके से उनको आइडेंटिफाई किया। वक्त के साथ में धीरे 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 इन जगहों पर इनके देवताओं के बहुत बड़े बड़े और मैजेस्टिक टेम्पल्स वगैरह बने और इनको सेक्रेड प्लेसेस वगैरह डिक्लेयर कर दिया गया, या लोगों के मन में बैठ गया कि पवित्र स्थल है, यहाँ पर जाना चाहिए और यहाँ पे पूजा अर्चना करनी चाहिए और यहाँ पे जाके जो है अपने ईश्वर के दर्शन कर कर आना है। यहां से क्या हुआ, पिलग्रिमेज का जो कंसेप्ट है वो डेवलप हुआ, आपका जो ये तीर्थ यात्रा का कंसेप्ट है ये डेवलप होता चला गया, पिलग्रिमेज वगैरह का कंसेप्ट अपना डेवलप होना शुरू हुआ। और ऐसे करते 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 जो सगुण भक्ति है कि ईश्वर को किसी फॉर्म में आपने माना और अपने आप को पूरी तरीके से लगा दिया, न्यौछावर कर दिया अपने आप को उनके ऊपर, ये जो सगुण भक्ति है भगवान विष्णु के कंसेप्ट के फॉर्म में देख लें या फिर भगवान शिव के फॉर्म में देख लें, इसने पूरे के पूरे तमिलनाडु को जो है कवर कर लिया।
अब ये जो संत वगैरह थे, ये मंदिरों में जब बैठते थे तो वहां पे बकायदा अपने कंपोजिशंस या अपने भजन वगैरह गा रहे हैं, एंड क्योंकि आपकी तमिल भाषा में ही गा रहे हैं तो इस तरीके से लोग भी इनके साथ में जुड़ रहे हैं। तो वक्त के साथ में अपने जो कंपोजिशंस वगैरह को का जो की जो सिंगिंग है इन संतों के द्वारा, ये और इनकी एक तो ये जो है आपके मंदिरों में एक पर्टिकुलर आपका रिचुअल बन गया, प्लस साथ ही साथ अपने ईश्वर के अलावा जो अपने जो भी देवता हैं, भगवान शिव या भगवान विष्णु, उनकी पूजा के अलावा जो संत वगैरह हैं जिन्होंने मंदिरों को बनवाने में एक बड़ी भूमिका निभाई या फिर जिन्होंने अपने देवता के प्रति अपनी पूरी जिंदगी समर्पित कर दी है, उनकी भी जो है मूर्तियां बना बना के, उनकी भी जो है आपकी इमेजेस वगैरह बना बना के उनकी भी जो है इमेज वर्शिप आपने शुरू करवा दी। इस तरीके से आपका जो ये नैनार्स और अलवर्स थे, तमिलनाडु में भक्ति मूवमेंट की अलग इन्होंने सबसे शुरुआती फेज में सिक्स सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास जला के रखी हुई थी। आगे बढ़ते हैं। कुछ हिस्टोरियंस अब ये भी बोलते हैं, कुछ हिस्टोरियंस का अब ये भी मानना है कि ये जो सारा काम अलवर्स और नैनार्स ने किया, इससे आपका भक्ति मूवमेंट तो बड़े लेवल पर तमिलनाडु में फैला ही फैला, मगर साथ ही साथ इन लोगों ने एक और चीज शुरू करी, वो ये था कि इन्होंने एक मूवमेंट शुरू किया था कास्ट के अगेंस्ट में, या फिर कम से कम इन्होंने कोशिश करी थी कि कास्ट सिस्टम को रिफॉर्म किया जा सके। कुछ आपके हिस्टोरियंस ये मानते हैं। अब ये मानने के पीछे आप ऐसा अगर आप अलवर्स और नैनार्स को पढ़ोगे तो ऐसे ऐसा आपको ये दिखता नहीं है कि वो कास्ट मूवमेंट के खिलाफ खड़े हो गए थे या फिर वो इसके खिलाफ काम कर रहे थे। वो तो अपने भगवान विष्णु या भगवान शिव की भक्ति में लगे हुए थे और एक से दूसरी जगह मूव कर रहे थे, भजन गा रहे थे, वो सारी चीजें चल रही थी। मगर इनके कंडक्ट को जब आप देखते हो, हिस्टोरियंस ने यह बोला है, जब आप इनके कंडक्ट को देखते हो, जब आप इनके बिहेवियर को पढ़ते हो, तब आपको समझ में आता है कि इन्होंने एक तरीके का प्रोटेस्ट शुरू कर दिया था कास्ट के अगेंस्ट में, या फिर कम से कम इनकी जो बिहेवियर है उससे ये समझ में आता था कि ये कास्ट को या कास्ट सिस्टम को रिफॉर्म करना चाहते हैं। और इस फैक्ट को या फिर इस पर्टिकुलर बात को सपोर्ट करने के लिए हिस्टोरियंस एविडेंस ये देते हैं कि जो इनके भक्त थे, चाहे आप अलवर्स के भक्त ले लें, चाहे आप नैनार्स के भक्त ले लें, ये हर तरीके के सोशल बैकग्राउंड से आते थे और इन्होंने कभी किसी को नहीं रोका अपने में शामिल होने में। हर तरीके की डाइवर्स बैकग्राउंड के लोग आपको देखने को मिलते थे, ब्राह्मणों से लेकर अनटचेबल्स तक सबको जो है इन्होंने अपने मूवमेंट में शामिल किया है, अपना हिस्सा बनाया है। और ये एक एविडेंस है जिसके बेसिस पर आपके हिस्टोरियंस कहते हैं कि अलवर्स और नैनार जो थे, इन्होंने कास्ट मूवमेंट के खिलाफ में एक रिफॉर्म, कास्ट के सिस्टम के खिलाफ में एक रिफॉर्म मूवमेंट चालू किया था। और अगर आ, पूरी तरह से आप ये कहो कि रिफॉर्म मूवमेंट नहीं चालू किया था, तो कम से कम उसको थोड़ा बहुत इंप्रूव करने की कोशिश इन लोगों ने जरूर की है। चलें जी आगे बढ़ते हैं। अब जो नैनार्स और अलवर्स हैं उनका इंपॉर्टेंस सिर्फ इसीलिए नहीं है या सिर्फ इतनी सी बात भर के लिए नहीं है कि इन्होंने तमिलनाडु में का जो इलाका है वहां पर अपने भक्ति मूवमेंट की अलग को जगाया था और शैविज्म और वैष्णविज्म को वहां पर बहुत उसका प्रचार प्रसार किया था। सिर्फ इतने सी वजह से के कारण से नैनार और अलवर्स को आज भी हजार पंद्रह सौ साल बाद याद नहीं किया जाता। इसके अलावा भी इन्होंने काफी सारे काम किए थे।
एक काम इन्होंने ये किया था कि इन्होंने ऐसे ऐसे कंपोजिशंस अपने बनाए हैं, ऐसे ऐसे कंपोजिशंस वगैरह बनाए थे जिनको तमिल सोसाइटी में आज वेदों जितना इंपॉर्टेंट ही माना जाता है, ठीक है। तो सिर्फ आप वैष्णविज्म या शैविज्म की अलग जला के रखे हुए हो और उसको प्रचार प्रसार कर रहे हो, आपका इतना सा इंपॉर्टेंस या कंट्रीब्यूशन नहीं है। इसके अलावा आप और क्या कर रहे हो, आपने ऐसे ऐसे कंपोजिशंस बनाए हैं, ऐसे ऐसे ग्रंथ लिखे हैं जिनको वेदों जितना ही इंपॉर्टेंट माना जाता है, कम से कम उस इलाके में तो माना जाता है जहां पर आप थे। इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं। एक कंपोजिशन है जो अलवर्स ने किया था, इसका नाम था नाला ईरा दिव्य प्रबंधनम। ये तमिल भाषा का शब्द है, नाला ईरा दिव्य प्रबंधनम। ये एक कंपोजिशन है जिसको अलवर्स ने बनाया था, यानी कि ये भगवान विष्णु को डिवोटेड कोई टेक्स्ट रहा होगा। अब इस पर्टिकुलर टेक्स्ट की इंपॉर्टेंस ये है तमिल सोसाइटी में कि इसको कई बार फ्रीक्वेंटली आप तमिल वेद बोलते हो। हमारे चार वेद होते हैं आप, मगर नाला ईरा दिव्य प्रबंधनम इतना इंपॉर्टेंट है या फिर इसकी इतना ज्यादा प्रभाव है तमिल सोसाइटी पे कि कई बार इस चीज को आप उठाकर तमिल वेद भी कह देते हो, या फिर कई बार तमिल वेद के नाम का जब जिक्र आता है तो जिस किताब का वर्णन होता है वो कौन सी है, नाला ईरा दिव्य प्रबंधनम। किसने लिखी थी? अलवर्स ने। यानी कि किसको डिवोट होगी? भगवान विष्णु को डिवोट होगी। तो यहां से अब अपने को एक बात समझ में आ रही है कि टेक्स्ट कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इतने इंपॉर्टेंट टेक्स्ट वगैरह आपने लिखे हैं, इनका भी जो आप अगर एक बार आप कोई रिकॉर्ड रख जाते हो छोड़ के, तो आप रहो या ना रहो वो रिकॉर्ड तो रहेगा। अब वो आने वाली जो जनरेशन हैं या आने वाली जो पीढ़ियां हैं वो भी पढ़ेंगी, उन पर भी वो प्रभाव डालेंगी, वो भी उससे कुछ ना कुछ सीखेंगी। तो नाला ईरा दिव्य प्रबंधनम का तमिल सोसाइटी पे इतना गहरा प्रभाव पड़ा है और अलवर्स वगैरह का इतना गहरा प्रभाव पड़ा है कि इसके कारण इसको तमिल वेद के नाम से भी जाना जाता है। तो ये इस टेक्स्ट का इंपॉर्टेंस बताता है। यहां से फिर एक और बात समझ में आती है कि ये नयनार और अलवर्स वगैरह जो थे सिर्फ ऐसा ही नहीं था कि आप बस एक से दूसरी जगह भजन गाते फिरने वाली भजन मंडली हो, इसके अलावा भी जो है इनका तमिल सोसाइटी के ऊपर काफी ज्यादा प्रभाव आपको देखने को मिलता है। चलें जी आगे बढ़ते हैं। दो इंपॉर्टेंट टेक्स्ट वगैरह हैं, इनके बारे में बात करना जरूरी है, इससे सवाल वगैरह बनेंगे। इसके पहले नालाइरा दिव्य प्रबंधनम जो है इसमें से भी सवाल बनेगा कि ये कौन सा टेक्स्ट है, किसने कंपोज किया, तो याद रखिएगा अलवर्स ने बनाया था, तमिल वेद के नाम से भी जाना जाता है। तो पहला वही है नालाइरा दिव्य प्रबंधनम, इसको टेंथ सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास जो है कंपोज किया गया था, अलवर्स ने बनाया था और सेक्रेड कंपोजिशंस हैं, भगवान विष्णु के आ, से रिलेटेड जो भी हैं आपकी कंपोजिशंस वगैरह हैं इसमें, इनको पवित्र माना जाता है। इसी तरह से एक और किताब है, इसका नाम है तेवरम, या फिर एक और जो ग्रंथ है टेक्स्ट है, इसको तेवरम बोला जाता है। यह भी टेंथ सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास जो है इसको कंपोज किया गया था। इसमें म्यूजिक या फिर आपका सुर ताल और लय के बेसिस पर आपने सॉन्ग्स वगैरह को क्लासिफाई किया है। अपना जो हिंदुस्तानी म्यूजिक है ट्रेडिशनल या कर्नाटिक म्यूजिक है, किस राग में आप गा रहे हो, किस धुन में गा रहे हो, किस लय में गा रहे हो, किस ताल में गा रहे हो, उसके बेसिस पर आप सॉन्ग्स का क्लासिफिकेशन कर सकते हो। तो जो अलग अलग आपके भजन वगैरह गाए जा रहे हैं, अलग अलग तरीके के जो कंपोजिशंस थे, इनको किया ये गया, आपने कैटेगराइज किया इस बेसिस पर कि किस तरीके के म्यूजिक के साथ में, किस तरीके के राग और स्वर और व्यंजन या किस तरीके की चीजों के साथ में इनको गाया जा रहा है, ठीक है। इसमें खास तौर पे तीन आपके जो पोएट्स हैं, एक का नाम है अप्पार, दूसरे का नाम है संबंदार और तीसरे का नाम है सुंदरार। इन तीनों की जो पोएम्स वगैरह हैं और इनके जो कंपोजिशंस वगैरह हैं उनको कंपाइल कर कर रखा गया था। तो आप ये नहीं बोल सकते कि इसको किसी एक व्यक्ति ने लिखा। इसमें क्या किया गया है, इसमें आपने कई सारे आपके पोएट्स वगैरह स्पेसिफिकली अप्पार, संबंदार एंड सुंदरार के कंपोजिशंस वगैरह को कंपाइल कर कर रखा है। कब इसको बनाया गया था? टेंथ सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चले आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक आता है वो है वुमेन डिवोटीज। अब अगर हम लोग अलवर्स की बात कर लें या नैनार्स की बात कर लें तो हमने दो चीजें देखी हैं। एक तो इन्होंने तमिल सोसाइटी पे किस तरीके से वैष्णविज्म और शैविज्म के प्रभाव छोड़े हैं, दूसरा ये कि इन्होंने जो कंपोजिशंस वगैरह बनाए थे उनका कितना ज्यादा प्रभाव रहा है। इसके अलावा एक तीसरा और एक इंपॉर्टेंट स्ट्राइकिंग फीचर जो आपको नैनार्स और अलवर्स के बारे में पता चलता है वो ये है कि इन्होंने अपने इनके जो ट्रेडिशंस थे, चाहे नैनार्स के ट्रेडिशंस हों चाहे अलवर्स के ट्रेडिशंस हों, उसमें महिलाओं का प्रेजेंस था। मतलब महिलाओं को रोका नहीं गया था कि आप नहीं आ सकती या फिर आपको शामिल नहीं कर सकते हम लोग, सिर्फ इसलिए क्योंकि आप महिला हैं। इस तरीके का कोई लिमिटेशन आपने औरतों पे नहीं लगाया था। चाहे आप अलवर्स की बात कर लें चाहे आप नैनार्स की बात कर लें, इनमें आपको इनके ट्रेडिशंस में, इनके संप्रदायों में आपको महिलाओं की प्रेजेंस काफी जो है प्रोमिनेंट मात्रा में देखने को लिए, के लिए मिलती है। और ना सिर्फ उनकी प्रेजेंस थी, मगर चाहे आप अलवर्स की बात कर लें तो उसमें प्रोमिनेंट महिला अलवर आपको देखने को मिलती है, चाहे आप नैनार्स की बात कर लें उसमें आपको प्रोमिनेंट महिला नैनार्स भी आपको देखने को मिलती है। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक महिला हुई है जिनका नाम है अंदल या अंडाल, जैसे भी आप इनको प्रोनाउंस करें। अब ये एक वुमेन अलवर हुआ करती थी और इनके कंपोजिशंस आज तक गाए जा रहे हैं, ठीक है। इनके कंपोजिशंस जो बनाए गए हैं भगवान विष्णु की आराधना में इन्होंने जो भी चीजें गाई थी वो आ, या फिर कंपोज की थी वो आज तक गाई जा रही हैं। ये इनका नाम था अंदल, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है कि ये आपका ये अलवर थी या फिर नैनार थी, तो इसमें अपने को याद रखना पड़ेगा कि ये अलवर थी और इनके इन्होंने क्या किया था, कंपोजिशंस वगैरह कंपोज किए थे। इसी तरह से दूसरी एक महिला हुई है, इनका नाम था करियक्कल अम्मैयार। करयक्कल अम्मैयार, करियक्कल या करयक्कल अम्मैयार जो है वो एक फीमेल नैनार है, यानी कि ये भगवान शिव की उपासक हैं, महिला है मगर भगवान शिव की उपासक हैं। इनका जो एग्जिस्टेंस है, आप इन्हीं की बात कर लें या फिर अंदल की बात कर लें, अंदल हो गई या करियक्कल अम्मैयार हो गई, इन्होंने क्या किया क्या नहीं किया उसको एक तरफ अगर हटा भी दें तो सिर्फ इनकी अगर एग्जिस्टेंस की बात कर लें, इनकी अगर प्रेजेंस की बात कर लें, तो ये आपके जो उस वक्त के पेट्रियार्कल नॉर्म्स वगैरह थे उसको एक चैलेंज पोज करता हुआ प्रतीत होता है। ये प्रोजेक्ट करता है कि उस, उसके अगेंस्ट में जो आपका ये जो आप, आपका जो चैलेंज वगैरह ये लोग प्रोजेक्ट कर रहे हैं कि आप समाज में महिलाओं को मानकर चलते हो कि सिर्फ घर में रहें, पढ़े लिखे नहीं, ये ये ना करें वो ना करें, हम सारे चीजों को डिफाई कर रहे हैं और हम ना सिर्फ हाँ इन मोमेंट्स को ज्वाइन करेंगे, बाकायदा इसमें लीड करेंगे और इनके ऊपर गहरा प्रभाव डालेंगे। तो ये सारी चीजें जो है यहां से अपने को पता चलती हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक आएगा इसमें अब हम लोग ये देखेंगे कि रिलेशन विद the state में, इसमें हम लोग ये देखेंगे कि आपके नैनार्स और अलवर्स के उन पर्टिकुलर इलाकों में जहां पर ये लोग प्रोमिनेंट हैं, वहां के जो रूलर्स वगैरह थे उनके साथ में क्या रिलेशनशिप है। वहां जो आप, अगर आपका इतना बड़ा मूवमेंट फैल रहा है तो ऐसा तो होगा नहीं कि वहां के राजा को पता नहीं चलेगा या फिर वहां के राजाओं को पता नहीं चलेगा। तो उन लोगों ने फिर किस तरीके से अलवर्स और नैनार्स को लिया और किस तरीके से इनको सपोर्ट किया या फिर किस तरीके से क्या इनके रिलेशनशिप्स थे, वो अब जो चीज है हम लोगों को यहां पर देखनी है। तो नैनार्स और अलवर्स जिस वक्त में अपना भक्ति मूवमेंट आगे बढ़ा रहे थे या फिर अपने ट्रेडिशंस को प्रोपेगेट कर रहे थे तमिलनाडु में, उस वक्त वहां पर जो रूलर्स रूल करते थे वो थे Chola rulers. Specifically speaking Chola rulers ने तमिलनाडु के इलाके पे फिफ्थ से लेकर थर्टीन सेंचुरी कॉमन एरा तक रूल किया है। तो ये लोग उस वक्त वहां पर रूल करते थे। अब इन्होंने जो है ब्राह्मणिकल ट्रेडिशंस को भी सपोर्ट किया है, भक्ति ट्रेडिशंस को भी सपोर्ट किया है और सबको जो है इन्होंने अपनी तरफ से पैट्रोनेज दिया है। बाकायदा इन्होंने लैंड के ग्रांट्स दिए हैं टेम्पल्स वगैरह बनाने के लिए, भगवान विष्णु के भी और भगवान शिव के भी। तो यहां से अपने को यह पता चलता है कि ये अगर भगवान विष्णु के टेम्पल्स वगैरह बनाने के लिए भी जमीन दे रहे हैं दान में, या फिर अगर भगवान शिव के टेम्पल्स बनाने के लिए भी जमीन अगर दान में दे रहे हैं, तो ये एक इंडिकेशन है इस बात का कि ये नैनार्स और अलवर्स दोनों को जो है बराबरी से आपका सपोर्ट करते थे। इनफैक्ट अगर आप भगवान शिव के सबसे मैग्निफिसेंट टेम्पल्स की बात करेंगे तो वो सबसे शानदार किस्म के टेम्पल जो भगवान शिव को डिवोटेड है वो तमिलनाडु के उन इलाकों में आपको देखने को मिलते हैं जहां पे चोलास का रूल था। जैसे खासतौर पे तीन जगहों के टेम्पल्स के बारे में जिक्र करना जरूरी हो जाता है। एक आपके चिदम्बरम का टेम्पल है, एक तंजावुर का टेम्पल है और एक है गंगई कोंडा चोलापुरम का टेम्पल। ये तीन जगहों के टेम्पल्स जो हैं भगवान शिव को समर्पित हैं और इतने शानदार और इतने मैग्निफिसेंट टेम्पल्स हैं कि आज तक जो है इनके आर्किटेक्चर को लेकर जग आश्चर्यचकित है। तो ये जो तीनों टेम्पल्स हैं या फिर इसके अलावा और भी पचासों जगहों पर भगवान शिव के और भगवान विष्णु के कई सारे टेम्पल्स वगैरह बनाए गए। तीन ये स्पेसिफिक जगहों पर भगवान शिव को डेडिकेटेड जो टेम्पल वगैरह बनाए गए ये चोला रूलर्स की पैट्रोनेज में बनाए गए थे, यानी कि उन्होंने जमीन दी थी, उन्होंने आपको रिसोर्सेज वगैरह दिए थे बनाने के लिए और उन्होंने हर संभव जो है मदद भी की थी। तो इनके पैट्रोनेज में इतने शानदार मंदिरों का कंस्ट्रक्शन जो है होकर तैयार हुआ था। अब हम लोग एक एक करके इनकी तस्वीरें देख लेते हैं। यह है आपका चिदम्बरम टेम्पल, देख लीजिए। ये आपका ये पूरा का पूरा टेम्पल इतना एलाबोरेटली जो है सजाया गया है और ये पूरा इसके साथ में एक वाटर टैंक भी है और जिस तरीके से इसमें स्कल्पचर्स वगैरह बनाए गए हैं। अब ये टेम्पल भगवान शिव को समर्पित है और चोला रूलर्स ने बनवाकर इसको तैयार करवाया था। चले, ये इसका एक और एक और फोटोग्राफ है। ये आपका तंजावुर का टेम्पल है। ये अपने आप में एक आश्चर्य है क्योंकि इसके ऊपर जो एक कलश रखा गया है वो इससे जुड़ा हुआ नहीं है, इसको अलग से लाके रखा गया है और ये लगभग डेढ़ से दो टन के आसपास का है। लोगों को अब तक समझ में नहीं आ रहा कि ये कलश आखिर ऊपर रख कैसे दिया गया। ये अपने आप में एक और आश्चर्यचकित करने वाली बात है। तो ये अपने आप में जो है आर्किटेक्चर और इंजीनियरिंग का एक बेजोड़ नमूना है जो तंजावुर में चोलाज ने टेम्पल बना के तैयार करवाया है भगवान शिव के डिवोशन वगैरह में। और एक काफी मतलब छोटा मोटा नहीं है, इसकी जो शिखर की हाइट है वो काफी ज्यादा ऊपर तक है, काफी मतलब ऊंचाई ऊंचाई या काफी लंबी हाइट तक है, ये शायद कुतुब मीनार से भी ऊंचा है। अगला देखें, ये इसी का एक फ्रंट व्यू है। यहाँ से आप ये अंदर एंटर करोगे गोपुरम से और ये पूरा का पूरा आपका टेंपल कॉम्प्लेक्स है और ये भगवान शिव को डेडिकेटेड आपका तंजावुर का मेन टेंपल है। और देखें, ये गंगई कोंडा चोलापुरम का टेंपल है, ये भी भगवान शिव को डेडिकेटेड है। अब इस वेल ग्रोन पांच साढ़े पांच फीट के मनुष्य के हाइट के साथ में आप कंपेयर कर लें कि इसका क्या हाइट वगैरह रखा, हाइट कितने हाइट का ये टेंपल बनाया गया है। नंदी की जो मूर्ति है उसी को आप कंपेयर कर लीजिए तो यहां से एक बात समझ में आ रहा है कि कितने मैग्निफिसेंटली बड़े और मैसिव स्केल पर जो है ये सारा का सारा कंस्ट्रक्शन वगैरह अपना करवाया गया है। तो इतने बड़े लेवल पर जो है आपके चोला रूलर्स ने पेट्रोनेज वगैरह दिया था। एक और फोटोग्राफ है गंगई कोंडा चोलापुरम के टेंपल की, देखिए सर। तो यहां पे अपने को एक बात समझ में आती है कि चोला रूलर जो थे, जिनके इलाकों में या जिनके रूल्ड एरियाज में नैनार्स और अलवर्स का पूरा का पूरा मूवमेंट चल रहा था, ये काफी ज्यादा सपोर्टिव थे। इन्होंने सब लगभग सारे तरीके के जो आपके सेक्ट्स वगैरह थे सबकी मदद करी है, मगर शैविज्म के प्रति इनका एक खास झुकाव अपने को समझ में आता है, क्योंकि शैविज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इतने स्पेक्टेकुलर मंदिर जितने आपको भगवान शिव को समर्पित मंदिर तमिलनाडु में देखने के लिए मिलते हैं उतने कहीं और नहीं है, और इस लेवल पर इतने मैग्निफिसेंट तरीके से बनाए हुए मंदिर एज सच कहीं और देखने को नहीं मिलते। इसके अलावा इसी पीरियड में एक और चीज हो रही थी, मंदिरों के अलावा भी अगर आप बात करोगे, स्कल्पचर्स की भी आप बात करोगे, उसमें भी अगर आप देखोगे तो भगवान शिव की ब्रॉन्ज में बनी हुई सबसे शानदार मूर्तियां जो हैं वो इसी टाइम पीरियड में बनकर तैयार हुई हैं, जब चोलाज ने पैट्रोनेज वगैरह दिया था इन लोगों को, जब चोलाज वगैरह जो थे नैनार्स और अलवर्स को खासतौर पे और बाकी सबको भी सपोर्ट कर रहे थे, उस वक्त में आपको एक और चीज देखने को मिलती है, सबसे शानदार किस्म की ब्रॉन्ज की बनी हुई भगवान शिव की मूर्तियां भी जो है इसी वक्त में बनती हैं। तो यहां से एक बात फिर समझ में आती है कि आपके जो नैनार्स थे उनका प्रभाव, अगर आप परफॉर्मिंग आर्ट्स की बात कर लें या फिर अगर आप बात कर लें जो भी आपके स्कल्पचर्स वगैरह हैं, दूसरे आर्ट्स के बात कर लें, आर्किटेक्चर की बात कर लें, इसके ऊपर नैनार्स का जो है प्रभाव आपको ज्यादा मात्रा में देखने के लिए मिलता है। स्पेसिफिकली जो आपके स्कल्पचर्स वगैरह बनाने वाले आर्टिस्ट थे उनके ऊपर नैनार का एक बहुत गहरा प्रभाव देखने के लिए मिलता है। तो अब हम लोग ये ब्रॉन्ज की मूर्तियां भी देखते हैं जो बनाई गई थी इस टाइम पीरियड में, देख लीजिए। अब ये बहुत फेमस मूर्ति है, देखते ही आपको पता चल गया होगा, नटराज की मूर्ति है, इसमें भगवान शिव जो हैं तांडव करते हुए बताए गए हैं। तो ये जो मूर्ति है ये चोलास के टाइम पीरियड में बनी थी, बाद में इसको बहुत रेप्लिकेट किया गया, आज तक जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है, आज तक जो है कई इसको कई जगहों पे बनाया जाता है, आज तक जो है इस पर्टिकुलर थीम के ऊपर नटराज की मूर्तियां बनाई जाती हैं। घरों में भी आपको इसके छोटे छोटे मेमेंटोज वगैरह देखने के लिए मिले होंगे, कई जगहों पर यूनिवर्सिटीज में इसको लगाया गया है। इस तरीके से भगवान शिव की जो ये तांडव नृत्य करती हुई ये जो आपकी मूर्ति है जिसको नटराज बोला जाता है, ये चोलास के टाइम पीरियड में बनाई गई और ये ब्रॉन्ज में बनाई गई थी।
इतनी शानदार तरीके से इसको बनाया गया है। इसके फीचर्स वगैरह देखिए, उनकी जो जटाएं खुली हुई थी उसको दिखाया गया है, उनके अलग अलग हाथों को दिखाया गया है। अब नृत्य कर रहे हैं तो ऐसा नहीं कि किसी भी चीज के ऊपर कर रहे हैं, वो नृत्य किसके ऊपर कर रहे हैं उसको भी ध्यान से देखिए। यहाँ ये जो नृत्य हो रहा है इस जिसके ऊपर हो रहा है वो अपने आप एक में एक इंडिकेशन है। अब उनके चारों तरफ जो फायर एंड फ्यूरी बन गई थी उसको इंडिकेट करने के लिए इनके चारों तरफ इस तरीके से एक चक्र बनाया गया है। जनरली होता क्या है, ईश्वर के सर के पीछे की तरफ में आपको चक्र बनाया जाता है वो दिखाने के लिए कि वो डिवाइन है। जैसे भगवान बुद्ध के सर के पीछे एक हेलो या फिर एक चक्र दिखाया जाता है, मगर भगवान शिव की फ्यूरी को दिखाने के लिए कि इनके चारों तरफ अग्नि जो है वो लगी हुई है, इतने गुस्से में नृत्य कर रहे हैं, इस तरीके से ये जो सर के पीछे दिखाया जाने वाला हेलो है वो चारों तरफ इस तरीके से बनाया गया। तो ये जो छोटे छोटे फीचर्स हैं ये काफी कुछ बताता है, और इस तरीके की छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखकर ऐसी मूर्तियां बनाना, ऐसी मूर्तियों को ब्रॉन्ज में गढ़ना छोटा मोटा काम नहीं था, मुश्किल प्रोसेस हुआ करती थी, बट चोलास की पैट्रोनेज में ये सारे काम हो रहे थे। और मूर्तियां देखते हैं, ये देखिए आप इसकी पॉलिशिंग वगैरह पे ध्यान दीजिए। भगवान शिव को बहुत एक नॉर्मल मोड में दिखाया गया है, बहुत अलग तरीके से बताया गया है, मगर ये मूर्ति को देख के आपने को बस इसकी फाइनीज जो है वो अपने आप में ऑ इंस्पायरिंग है। एक एक इसके जो फीचर पे ध्यान रखा गया है, जिस तरीके के कपड़े पहनाए गए हैं, जिस तरीके से अलग अलग हाथों में वेपन्स हैं उनका एक अलग इंडिकेशन है, जिस तरीके से सर के ऊपर ये मुकुट रखा गया है, कान के कुंडल हो गए, चेहरे के फीचर्स हो गए, माथे पर जो तिलक तक लगाया है वो तक जो है आपने बताया है। और ये ऐसा नहीं है कि आपने इसको जो है किसी पेपर पे बनाया हो, आपने मेटल वगैरह की मदद से इसको मेटल को पिघला के किसी सांचे में डालकर इसको पर्टिकुलरली इस तरीके से ढाला है। तो ये सांचा बनाने की प्रक्रिया से लेकर मेटल पिघलाना, उसकी क्या क्वालिटी रखोगे आप, उस मेटल की अलॉय बनाओगे, ब्रॉन्ज को कितना गर्म करना है, कहां से लाना है, इन सारी चीजों एक एक चीज पे ध्यान देना पड़ता है अगर आपको ये सारी इस तरीके की के जो हैं स्कल्पचर्स बनाने हैं। और चोलास के पैट्रोनेज में हमको दिख रहा है कि ये बहुत अच्छे से बनाए जा रहे थे। ये देखिए, ये मूर्ति अपने आप में बहुत स्पेक्टेक्युलर है। ये देखिए, ये देखिए, तो यहां से अपने को एक बात समझ में आती है कि कुल मिला के चोलास के टाइम पीरियड में बहुत बड़े लेवल पर जो है इस तरीके से पैट्रोनेज दिया जा रहा था। सवाल उठता है कि आखिर इतने बड़े लेवल पर चोलास इतना पैट्रोनेज क्यों दे रहे थे? इसकी वजह यह है, तमिलनाडु में आपके फार्मर्स वगैरह की बात की जाए तो मेजॉरिटी ऑफ द फार्मर्स एक पर्टिकुलर कम्युनिटी से आते हैं जिनको बोला जाता है वेलाला, वेलाला पीजेंट्स। मेजॉरिटी ऑफ जो फार्मर्स हैं या जो पीजेंट्स हैं वो एक कम्युनिटी से आते हैं जिनको बोला जाता है वेलाला पीजेंट्स। अब वेलाला पीजेंट्स की बात की जाए तो चाहे नैनार्स हो चाहे अलवर्स हो, ये वेलाला पीजेंट जो थे इन दोनों के बहुत ज्यादा डिवोटी थे, ये इनके प्रति बहुत ज्यादा श्रद्धा रखते थे। तो अगर चोलास को अच्छे से रूल करना था, वो चाहते थे कि उनके जो वेला वेलाला फार्मर्स हैं वो अच्छे मात्रा में जो है प्रोडक्शन करते रहें, राज्य के खिलाफ ना जाएं, ईमानदारी से अपना टैक्स पे करें, सारी बातें माने, तो वेलाला आपके पीजेंट्स जिनके के भक्त हैं, अगर आप उनको सपोर्ट करोगे तो ऑब्वियस सी बात है वो आपको सपोर्ट करेंगे। तो इस तरीके से इस पर्टिकुलर पॉइंट को ध्यान में रखने के लिए, उनका सपोर्ट जीतने के लिए चोलाज ने जो है बड़े लेवल पर जो है आपका नैनार्स को और अलवर्स को जो है सपोर्ट किया है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी क्लेम किया है कि भाई हमें जो है रूल करने, हम तो ईश्वर के नाम पे रूल कर रहे हैं, हमें रूल करने का जो पावर है वो ईश्वर से मिला है, डिवाइन सपोर्ट है हमारे पास। और इसी चीज को इंडिकेट करने के लिए देखिए हम इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग से बना रहे हैं, इतने शानदार शानदार मंदिर बना रहे हैं, मेटल के स्कल्पचर्स और स्टोन के इतने शानदार शानदार स्कल्पचर्स बना रहे हैं, और ये सारी चीजें कर कर हम लोग जो आपके जो सेंट्स वगैरह हैं जिनको आप पूछते हो उनकी भी विजन को रिक्रिएट कर रहे हैं, और हम इस बात को भी बता रहे हैं कि ईश्वर ने हमको रूल करने का अधिकार दिया है और हम उनके बिहाफ पर रूल कर रहे हैं, तो हमारे खिलाफ रिवोल्ट विवोल्ट मत करिएगा, हमें सपोर्ट करिए। प्लस आप जिनको सपोर्ट करते हैं, जिनको आप पवित्र मानते हैं, जिनकी आप पूजा अर्चना कर रहे हैं, जिनके फॉलोअर हैं, हम उनको भी सपोर्ट कर रहे हैं, तो भी हमारे खिलाफ रिवोल्ट मत करिएगा, हमारा को सपोर्ट करिएगा, हमारे साथ रहिए, हमें टैक्स पे कीजिए और हमारे राज्य को और ज्यादा जो है संपन्न बनाने में मदद करिए। इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव के साथ में या फिर एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ व्यू के साथ में चोला रूलर जो है अपने नैनार्स और अलवर्स को बड़ी मात्रा में सपोर्ट करते हैं। अब हम लोग आते हैं कर्नाटक के वीर शैवा मूवमेंट पे। कर्नाटक का जो वीर शैवा मूवमेंट है बहुत इंपॉर्टेंट मूवमेंट रहा है भक्ति मूवमेंट के टाइम पीरियड में, इसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से सवाल वगैरह काफी बनता है। तो ये जो कर्नाटक में वीर शैवा मूवमेंट है ये ट्वेल्थ सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास शुरू हुआ था, यानी कि 1100 एंड समथिंग में ये मूवमेंट जो है स्टार्ट हुआ था। अब ये मूवमेंट जो है शुरू किया गया था एक व्यक्ति के द्वारा जिनका नाम था बसवन्ना, जो 1106 से 68 के बीच में हुए थे। शुरुआत में ये बेसिकली एक जैन थे, बाद में ये उस टाइम पे कर्नाटक में जिस इलाके से ये आते थे वहां पर जो रूलर थे उनका नाम था कालाचूरी रूलर्स, उसके मिनिस्टर भी रहे हैं। मगर फिर जो भी हुआ हो अल्टीमेटली इन्होंने सब कुछ छोड़ दिया, रिनाउंस कर दिया और उसके बाद में अपना ये वीर शैवा मूवमेंट शुरू किया था। इनके जो फॉलोअर्स वगैरह थे इनको वीर शैवास के नाम से जाना जाता है, या फिर आज की तारीख में इनके लिए एक और फेमस नाम है वो है लिंगायत्स। आज की बसवन्ना ने जो मूवमेंट शुरू किया था वो वीर शैवा मूवमेंट है या फिर वीर शैवा ट्रेडिशन है, उसको फॉलो करने वाले वीर शैवास कहलाते थे, बट वक्त के साथ में एक और नाम पड़ गया इनके लिए और आज ये जनरली इसी नाम से जाने जाते हैं, वो है लिंगायत। तो वीर शैवा बोलें या फिर आप लिंगायत बोलें, बात वही पड़ती है। वो कौन लोग हैं? बसवन्ना को के, के फॉलोअर्स हैं या फिर जिन्होंने बसवन्ना का ये जो वीर शैवा मूवमेंट है उसको फॉलो किया है वो लोग हैं। आज की तारीख तक वीर आपके जो ये लिंगायत हैं या फिर जो वीर शैवाज हैं ये कर्नाटक में एक बहुत इंपॉर्टेंट कम्युनिटी है, जो कर्नाटक के अभी last president last chief minister थे, अभी बोम्मई साहब के आने के पहले जो आखिरी चीफ मिनिस्टर थे येदियुरप्पा साहब, ये लिंगायत की कम्युनिटी से आते हैं या फिर ये वीर शैवास की कम्युनिटी से आते हैं। तो इनके बारे में अब हम लोग थोड़ी सी बातचीत करेंगे। लिंगायत जो है बेसिकली भगवान शिव का को एक शिवलिंग के फॉर्म में या मैनिफेस्टेशन ऑफ लिंग के फॉर्म में पूछते हैं, यानी कि भगवान शिव की मूर्ति की या फिर जो हमारी दिमाग में एक भगवान शिव की प्रतिकृति बनी हुई है मनुष्य के रूप में, उस रूप में उसकी पूजा नहीं करते। भगवान शिव की पूजा ये लोग किस रूप में करते हैं? लिंग के रूप में करते हैं, जैसे शिवलिंग होते हैं उस रूप में जो इनकी पूजा वगैरह करते हैं।
जनरली आपके जो पुरुष होते हैं लिंगायत कम्युनिटी के, ये सिल्वर का इनके पास में एक छोटा सा बॉक्स होता है, उसमें एक शिवलिंग रखकर उसको आ, पहनते हैं, अपने लेफ्ट शोल्डर के ऊपर से जो है उसको डालते हैं या फिर उसको पहनते हैं। इसकी फोटोग्राफ्स वगैरह मैं आपको दिखा देता हूं। ये है बसवन्ना, इन्होंने ये पूरा का पूरा मूवमेंट शुरू किया था। और ये वो आपका सिल्वर कलर का बॉक्स है जिसमें एक शिवलिंग रखा होता है और उसको ये लोग पहनते हैं अपने लेफ्ट हैंड या फिर लेफ्ट शोल्डर वगैरह के ऊपर से इसको डालते हैं। तो ये इस तरीके से ये सारी प्रैक्टिसेस वगैरह करते हैं। अब लिंगायत किस तरीके से नॉर्मल जो आपके दूसरे कम्युनिटीज वगैरह हैं उनसे अलग हैं, उसके बारे में हम लोग थोड़ी सी बातचीत करेंगे। सबसे पहले तो लिंगायत कम्युनिटी के वो लोग जो नॉर्मल जिंदगी नहीं जी रहे, जिन्होंने संन्यास वगैरह ले लिया है या फिर जो संत बन गए हैं, उनको बोला जाता है जनगामा। ये एक से दूसरी जगह मूव करते रहते हैं, वेंडरिंग मॉन्क्स होते हैं। इनको लिंगायत में रिवर किया जाता है, यानी कि इनको पूज्य माना जाता है। अब लिंगायत जो है वो ये बिलीव करते हैं कि मृत्यु के बाद में एक इंसान का पुनर्जन्म नहीं होगा, वो भगवान शिव के साथ में जाकर जुड़ जाएगा और वो वापस दुनिया में नहीं लौटेगा। एक तो ये इनका फंडामेंटल बिलीफ है। दूसरा ये लोग ये मानते हैं, ये कास्ट का जो आइडिया है उसको चैलेंज करते हैं और रीबर्थ में भरोसा नहीं करते। जैसा कि मैंने भी बताया कि ये लोग ये मानते हैं कि मृत्यु के बाद में व्यक्ति लौटेगा नहीं, भगवान शिव के साथ में जुड़ जाएगा, यानी कि ये रीबर्थ में बिलीव नहीं करते, रीबर्थ में बिलीव नहीं करते, कास्ट का जो आइडिया है उसके खिलाफ है। और कई सारी ऐसी प्रैक्टिसेस वगैरह को मानते हैं जिसको धर्मशास्त्रों ने डिसअप्रूव कर रखा है। धर्मशास्त्रों ने बोल रखा है कि आप ये फलाने फलाने काम मत करिए, मगर लिंगायत कई सारी ऐसी प्रैक्टिसेस हैं जो मानते हैं जो धर्मशास्त्र अप्रूव नहीं करते, जैसे कि पोस्ट प्यूबर्टी मैरिज, यानी कि जब एक बार आपकी प्यूबर्टी आ गई है उसी के बाद में आपकी शादी हो। दूसरा विडो रीमैरिज वगैरह जो है ये उसको करवाते हैं, जबकि धर्मशास्त्रों में दोनों चीजें मना है, पोस्ट प्यूबर्टी मैरिज भी और विडो रीमैरिज दोनों को। अब वीर शैवास के बारे में हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है कि हम लोगों ने इनको जितना समझा है, हिस्टोरियंस ने जितना समझा है, इसके लिए मदद ली गई है जो, जो वीर शैवा मूवमेंट में आपके पुरुष हो गए और जो महिला हो गए, जो लोग ज्वाइन किए थे, उन्होंने कन्नड़ में काफी सारे कंपोजिशंस वीर शैवा मूवमेंट के बारे में लिखे हैं। इनको कहा जाता है वचनास। इन वचनाज या फिर इन सेइंग की मदद से जो है हमको इस मूवमेंट के बारे में पता चलता है, या फिर हमको हमारी एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है कि किस तरीके से जो है ये वीर शैवा मूवमेंट आगे बढ़ा है और क्या-क्या चीजें इसमें थी, क्या-क्या चीजें इसमें नहीं थी। चलें जी आगे बढ़ते हैं। अब जिस वक्त में आपका वीर शैवा मूवमेंट बन रहा है, कर्नाटक में 1100 एंड समथिंग में आपका वीर शैवा मूवमेंट डेवलप हो रहा है और लिंगायत या फिर वीर शैवास की कम्युनिटी डेवलप हो रही है जो ये बोल रही है कि मृत्यु के बाद हम भगवान शिव के साथ में जाके जुड़ जाएंगे और आ, हम बेसिकली पोस्ट प्यूबर्टी मैरिज करेंगे, विडो रीमैरिज को सपोर्ट करते हैं, कास्ट सिस्टम को नहीं मानते, ये सारी चीजें जो है आपकी चल रही हैं। इसी वक्त में दो चीजें और होती हैं। पहला तो ये कि तमिल भक्त भक्ति के काफी सारे आइडियाज हैं, तमिल भक्ति मूवमेंट के काफी सारे आइडियाज हैं जो तमिल भक्त जो हैं जिनको प्रोपेगेट कर रहे हैं, इनको संस्कृत ट्रेडिशंस में भी शामिल किया जाता है। तमिल भक्ति मूवमेंट के काफी सारे आइडियाज को जो तमिल भक्ताज इधर से उधर प्रोपेगेट कर रहे हैं, इनमें से काफी सारी चीजों को सांस्कृतिक ट्रेडिशंस या संस्कृत ट्रेडिशंस में शामिल किया जाता है। और इस इन सारी चीजों को सांस्कृतिक ट्रेडिशन में शामिल करने का नतीजा यह होता है, एक पुराण तैयार होता है। और ये अपने अभी तक के जितने पुराण लिखे गए हैं उनमें सबसे ज्यादा प्रसिद्ध या फिर सबसे ज्यादा फेमस पुराण के तौर पर निकल कर आता है और इसका नाम पड़ता है भागवत पुराण। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखने वाला है, इसको ध्यान रखिएगा कि भागवत पुराण सबसे बेस्ट नोन जो पुराण है वो कैसे निकल कर आया है। जब आपने सांस्कृतिक ट्रेडिशंस में तमिल भक्ति के या तमिल भक्तों के काफी कुछ आइडियाज को इंकॉर्पोरेट कर लिया और उसके नतीजे में जो चर्निंग हुई है उसका रिजल्ट निकल कर आया है भागवत पुराण। दूसरी जो चीज इस वक्त हो रही थी वो ये, अब हम लोग आते हैं नॉर्थ की तरफ। जितनी भी हम लोगों ने बातचीत अभी करी है वो सारी की सारी बातचीत साउथ तक कंफाइंड थी या साउथ के इलाकों में, इंडियन पेनिनसुला के इलाकों में जो चीजें हो रही थी वो सब हम लोगों ने देखा है। इसी वक्त में नॉर्थ में क्या हो रहा था उसकी बात करते हैं। तो नॉर्थ में एक नई चीज हो रही थी। नॉर्थ में थर्टीन सेंचुरी कॉमन एरा आते आते यानी कि सन 1200 तक एक सिचुएशन जो है वो काफी हद तक जो है चेंज हो रही थी, क्योंकि यहाँ पर एक नया एलिमेंट जो है इंडियन सोसाइटी में एंटर कर गया था और उनका नाम था टर्क्स। ये दिल्ली सल्तनत के एस्टेब्लिशमेंट के साथ में इंडिया में एंटर कर गए थे या इंडियन सोसाइटी में आ गए थे। अब इनके आने के बाद में, दिल्ली सल्तनत बनने के बाद में, टर्क्स का इंडिया में आने के बाद में नॉर्थ में खास तौर पे स्पेसिफिकली, साउथ में उतना प्रभाव फिर भी नहीं पड़ा, मगर नॉर्थ के इलाकों में आपको कल्चर में और रिलीजन में एक बहुत बड़ा बदलाव देखने के लिए मिलता है। और इन्हीं के साथ में फिर शुरुआत होती है सूफियों के आने की। आपके इन्वेडर्स आए थे, इन्वेडर्स ने फिर अपनी दिल्ली सल्तनत वगैरह बना ली और उसके बाद में फिर आपके सूफी आए। और इनके आने के बाद में खास तौर पे नॉर्थ में जो है आपको इंपॉर्टेंट तरीके के डेवलपमेंट्स और इस तरीके से कह सकते हैं कि कल्चर में चेंजेस वगैरह एज सच आपको काफी ज्यादा मात्रा में देखने के लिए मिलते हैं। सोसाइटी में एक ऑल टुगेदर आप कह सकते हैं 180 डिग्री का फर्क आपको समझ में कम से कम कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से, रिलीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखने के लिए मिलने लगता है। अब उसके बारे में हम लोग थोड़ी सी बातचीत करेंगे। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है वो है ग्रोथ ऑफ सूफिज्म। तो सूफिज्म की ग्रोथ को पढ़ने के पहले हम लोग थोड़ा सा ये देखेंगे कि सूफिज्म है क्या, कैसे उसका डेवलपमेंट हुआ और किस तरीके से वो इंडिया में आया और उसके बाद में उसने इंडियन सोसाइटी को किस तरीके से इन्फ्लुएंस किया। इन सारी बातों को अगर हम लोग समझेंगे तो ये टॉपिक हमें ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो आ, मैं आपको शॉर्ट में पहले ग्रोथ ऑफ सूफिज्म के पहले जो इतिहास है थोड़ा सा वो बता देता हूँ कि सिक्स सेवन सेंचुरी के बीच में आपका जो मिडिल ईस्ट का इलाका है, अरेबियन पेनिनसुला है, वहां पर एक नए रिलीजन का जन्म होता है जिसका नाम है इस्लाम। एक नया रिलीजन यहाँ पर जन्म लेता है। वक्त के साथ में पूरा का पूरा जो आपका अरब अरेबियन पेनिनसुला है और उसके आसपास के इलाके हैं और आपका जो सेंट्रल एशिया का इलाका है, वो लोग इस रिलीजन को एक्सेप्ट कर लेते हैं वहां के रहने वाले, या फिर वहां पर यह रिलीजन फैल जाता है और उसके बाद से ये पूरा का पूरा इलाका कहलाना शुरू होता है इस्लामिक वर्ल्ड। अब इंडिया के जो है कॉन्टैक्ट इस पूरे रीजन के साथ में इस्लाम के आने के पहले भी थे और इस्लाम आने के बाद में भी हमारे कॉन्टैक्ट्स उनके साथ रहे और आज तक हमारे कॉन्टैक्ट्स उनके साथ में सेंट्रल एशिया और अरब, बाकी सारी जो दुनिया है उसके साथ में बने हुए हैं। तो यहाँ पर अब हो ये रहा था, जब ये नया रिलीजन आया और इसके कारण सोसाइटी में काफ़ी सारे चेंजेस होना शुरू हुए, तो सोसाइटी जब बदल रही थी तो उसी चेंजेस वगैरह के प्रभाव में एक नई चीज ग्रो करती है यहाँ पर, या फिर एक नई चीज जन्म लेती है जिसका नाम है सूफिज्म। सूफिज्म आने के बाद में आ, फिर उसके बाद में वो जो इलाके हैं इस्लामिक वर्ल्ड के वहां पर फैलती है एंड इसमें भी काफ़ी सारे चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं। बाद में ये जो सूफीज वगैरह हैं ये लोग इंडिया में भी आते हैं और इंडियन सोसाइटी को भी इन्फ्लुएंस करते हैं, इंडियन सोसाइटी से इन्फ्लुएंस भी होते हैं। तो अब सूफिज्म का जन्म कैसे हुआ हम लोगों को बेसिकली वो देखना है पहले, और किस तरीके से हिंदुस्तान के बाहर इसमें जो भी डेवलपमेंट्स आए थे वो देखने हैं। उसके बाद में फिर हम लोग इस पर्टिकुलर एस्पेक्ट पर आएंगे कि ये लोग इंडिया में फिर कब आए और इन्होंने क्या तरीके के चेंजेस इंडिया में लाए हैं। तो सूफिज्म बेसिकली शुरू कैसे हुआ था हम लोग इसकी बात कर लेते हैं। जब इस्लाम एक रिलीजन के तौर पर फैला तो इसके फिर कई सारे इंस्टीट्यूशंस वगैरह भी बनकर तैयार हुए। इसमें एक इंस्टीट्यूशन था जिसको कहा जाता है कैलिफेट, या फिर इसको कहा जाता है खिलाफत। खिलाफत में जो व्यक्ति रूल कर रहा है उसको कहा जाता था खलीफा। अब खलीफा बेसिकली मुस्लिम्स का स्पिरिचुअल और पॉलिटिकल लीडर माना जाता है। दुनिया में मुस्लिम्स कहीं पर भी हों मगर उनका स्पिरिचुअल या political leader religious point of view से अगर देखा जाए तो खलीफा को माना जाता है, या फिर कैलिफेट वगैरह जो है उनके लिए काफी ज्यादा मतलब कह सकते हैं पवित्र है, या फिर उनके इमोशन इमोशंस वगैरह उनके साथ में जुड़े हुए हैं। अब कैलिफेट वगैरह में खलीफा एक रिलीजियस इंस्टीट्यूशन के तौर पर भी एक्ट कर रहा है या फिर पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन के तौर पर भी एक्ट कर रहा है। आपकी कैलिफेट जो है वो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन भी है, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन भी है। वक्त के साथ में हुआ ये कि इसमें मटेरियलिज्म बढ़ने लगा, इसमें भौतिकवाद जो है बढ़ने लगा। खलीफा वगैरह जो है काफी मटेरियलिज्म में इन्वॉल्व होने लगे, काफी सारी ऐसी चीजें करने लगे जो उनको शायद नहीं करनी चाहिए थी। नतीजा ये निकला कि काफी सारे लोग जो हैं इसके कारण आ, कह सकते हैं कि कैलिफेट वगैरह से या खलीफा से डिसइल्यूजन हो गए, उनका जो है थोड़ा सा उनसे मोह भंग हो गया। उनको लगा कि अब इस्लामिक प्रैक्टिसेस वगैरह में इनके ढील वगैरह देने के कारण या फिर इनके प्रभाव के कारण मटेरियलिज्म आ रहा है, जिस तरीके का इस्लाम प्रॉफिट मोहम्मद ने पढ़ाया था शायद उस तरीके का प्रैक्टिस नहीं हो रहा। इस तरीके की एक सोच के साथ में आपके जो सूफीज वगैरह कुछ लोग थे जिन्होंने एक नया रास्ता पकड़ लिया, उन्होंने अपने आप को एकदम दुनिया से दूर कर लिया। दूर कर लिया का मतलब यह है कि जितने भी आपके, जैसे हम लोगों के यहाँ संन्यास ले लिया जाता है, उसी तरीके से उन्होंने भी दुनिया को रिनाउंस कर दिया, ये एसेटिक हो गए और मिस्टिसिज्म की तरफ बढ़ गए, यानी कि अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के बेसिस पर जो है अब इन्होंने रिलीजन को समझना शुरू किया। हिंदी में मिस्टिसिज्म को बोला जाता है रहस्यवाद, कि आप अपनी तरफ से जो है अपने एक्सपीरियंसेस वगैरह से अपना दिमाग लगाकर जो है किसी चीज को आप सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हो। तो ये सारी चीजें इन्होंने शुरू इसलिए करी थी, एक तो ये आपका मटेरियलिज्म वगैरह बढ़ रहा है आपकी कैलिफेट में उसके प्रोटेस्ट में, दूसरा इन लोगों का कहना यह था कि जो आपके थियोलॉजियंस वगैरह हैं, थियोलॉजियंस यानी कि जो आपके पर्टिकुलर किसी भी रिलीजन वगैरह का जो टेक्स्ट होता है उसको इंटरप्रेट करते हैं, उस टेक्स्ट में जो बातें लिखी गई हैं वो पढ़ाने वाले या फिर उसमें जो लिखा गया उसका मतलब बताने वाले, इस तरीके के जो आपके थियोलॉजियंस हैं, खासतौर पे अगर आप मुस्लिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलेंगे तो उनको उलेमा कहा जाता है, उलेमा वगैरह हो गए या जो मुस्लिम थियोलॉजियंस हो गए, ये लोग कुरान का और सुन्ना जो है इसका इंटरप्रिटेशन इस तरीके से कर रहे हैं। ये कुरान और सुन्ना का इंटरप्रिटेशन जिस तरीके से कर रहे हैं, यानी कि एक लाइन लिखी हुई है तो उसका जो शाब्दिक मतलब है सिर्फ ये उसी के उस, उसी को मतलब निकाल रहे हैं और वही चीज पढ़ा रहे हैं, उसका कोई और भी सेंस बन सकता है, इस तरफ इनका ध्यान नहीं जा रहा, या फिर ये अपने आप को मतलब अड़ गए हैं इस बात के ऊपर कि ये लाइन लिखी हुई है, इसका ये शाब्दिक मतलब निकलता है और हमको फिर इसी तरीके से चलना है। सूफीज बोलते थे कि ये बात ठीक नहीं है, वो लोग इस तरीके के डॉगमेटिक डेफिनेशंस के साथ में क्रिटिकल थे। उनका कहना यह था कि हो सकता है कि कोई दूसरा भी मतलब निकलता हो, आप शाब्दिक मतलब से जाओगे तो बात कुछ आ, हो सकता है कि बात कुछ और कही जा रही हो, आप कुछ और समझ जाओ, इस तरीके से। जैसे कि अगर आपने किसी व्यक्ति को बुलाया है और वो नियर टाइम से जो आपका टाइम फिक्स हुआ था, लेट से वो उससे 25 मिनट लेट आता है, अब आप चिढ़े बैठे हो और वो आ गया और उसने बोला, आते से उसने बोला कि मुझे देरी तो नहीं हुई, और आपने व्यंगात्मक तरीके से बोल दिया कि नहीं नहीं आप तो वक्त से पहले आ गए हैं। तो अब आपने कहा जो है उसका मतलब अगर आप शाब्दिक तौर पे देखोगे तो बनता है कि भैया तुम तो वेल ऑन टाइम हो, वक्त से पहले आ गए हो। मगर अगर आप भाव के साथ में देखोगे कि आपने चिढ़ते हुए कहा है कि भैया तुम 25 मिनट लेट आके मेरे से बोल रहे हो कि मैं लेट तो नहीं हूं, तो मैं व्यंग मार रहा हूं आपके ऊपर, तो बात कुछ और कही गई है मगर उसका मतलब कुछ और निकल रहा है। अब मगर अगर मैं सिर्फ शब्दों के बेसिस पर जाऊंगा तो इसका मतलब यही बनता है कि नहीं आप तो वक्त से पहले आ गए, मगर मैं अगर उसको भाव के साथ में पढ़ूंगा कि जिस सेंस में यह बात कही गई है तो मतलब निकलेगा कि यार तुम अच्छे खासे लेट आए और उसके ऊपर यह सवाल पूछ रहे हो, कैसी बात है ये। तो वही इसी तरीके का जो है कुछ पॉइंट ऑफ व्यू आपके सूफीज का था। ये कह रहे थे कि आप लोग वर्ड बाय वर्ड जो इंटरप्रिटेशन करते हैं, इसको स्कॉलेस्टिक मेथड भी बोला जाता है कि जो लिखा हुआ है सिर्फ आप उसका उसी का इंटरप्रिटेशन, उसी का सिर्फ मतलब आप जो है वो पढ़ा रहे हो, इसके और भी कई इंटरप्रिटेशन होते हैं, आप उसकी तरफ जा ही नहीं रहे, और इस चक्कर में आप बहुत एक नैरो विजन जो है वो लेकर चल रहे हो, आप बहुत ओपन विजन लेकर नहीं चल रहे। तो इस बात को लेकर सूफीज वगैरह ने अपना खुद का एक मोमेंट शुरू कर दिया जिसमें वो दुनिया से दूर हट गए, अपने खुद के एक्सपीरियंस के बेसिस पर वो जो भी अपने रिलीजियस टेक्स्ट हैं और अपने ईश्वर को समझने की कोशिश वो करने लगे। तो इन्होंने ये बोला कि हम लोग अब आपकी बातों को मानेंगे ही नहीं, आप जो इंटरप्रिटेशन देना चाहते हो आप दे लो, हम आपकी बातों को नहीं मानेंगे। हम कुरान का इंटरप्रिटेशन, इसका जो भी मतलब निकालना है हम पढ़ेंगे उसको, उसको अपनी जिंदगी में जो भी हमारा चल रहा है लागू करेंगे, और पर्सनल एक्सपीरियंसेस वगैरह जो हैं, हमारा जो भी अपना एक व्यक्तिगत या निजी अनुभव होगा उसके बेसिस पर हम अपने लिए कुरान का इंटरप्रिटेशन करेंगे। अब हम आपका इंटरप्रिटेशन एज सच नहीं मानेंगे। साथ ही साथ इन्होंने ये बोला कि हमारा जो ईश्वर के साथ में रिश्ता रहेगा, हम ईश्वर के साथ अपने आप को कैसे जोड़ना चाहते हैं, हम किस तरीके से हम सेल्वेशन के रास्ते पर जाना चाहते हैं, वो हम डिसाइड करेंगे। और इन्होंने डिसाइड ये किया कि ईश्वर के प्रति इंटेंस लव और डिवोशन जो है हम अपने आप को इसके साथ में अपने आप को समर्पित कर देंगे। ईश्वर के प्रति इतना प्यार और इतना श्रद्धा और भक्ति के साथ में हम अपने आप को पूरी तरीके से समर्पित कर देंगे, हम अपने आप को पूरी तरीके से लगा देंगे, बजाय इसके कि आप जो बातें बता रहे हैं हम वो माने। हम अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस से कुरान का इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं और हम ईश्वर की भक्ति में या ईश्वर के प्रति प्यार में और डिवोशन में अपने आप को पूरी तरीके से डुबा देंगे। तो ये जो था सूफीज्म का बेसिक कंसेप्ट था कि सूफीज्म किस तरीके से आपका डेवलप होना शुरू हुआ था। अब आगे बढ़ते हैं। अच्छा, एक बात और कि ये जो सूफी शब्द है, सूफी शब्द आपका कॉइन किया गया है नाइनटीन सेंचुरी कॉमन एरा में, यानी कि लगभग आपका 1800 के आसपास जो है इस शब्द को आपने कॉइन किया गया है। और ये शब्द कॉइन भी जो है आपका अंग्रेजों ने किया था, मगर यानी कि जो इंग्लिश थे वो इंग्लिश लोग थे या इंग्लिश मैन थे वो उन्होंने ये शब्द लेकर आए हैं। जो इस्लामिक दरवेश वगैरह होते थे या इस तरीके के जो संत होते थे, इनके लिए इन्होंने सूफी शब्द का इस्तेमाल शुरू किया है नाइनटीन सेंचुरी के आसपास, यानी कि सन 1801 से लेकर 1899 के बीच में कहीं पर इन्होंने शब्द लेकर आए। मगर एक्चुअल में सूफीज के लिए जो शब्द इस्लामिक ट्रेडिशन में या इस्लामिक टेक्स्ट में इस्तेमाल होता है सूफीज के लिए, वो है तसव्वुफ। याद रखिएगा, ये एक एमसीक्यू बन सकता है कि इस्लामिक टेक्स्ट में सूफीज को किस नाम से जाना जाता है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, तसव्वुफ के नाम से जाना जाता है। और ये जो सूफी शब्द है ये बेसिकली नाइनटीन सेंचुरी कॉमन एरा में कॉइन हुआ था और ये अंग्रेजों के द्वारा जो है वो कॉइन किया गया है। ये एक इंग्लिश वर्ड है। एक्चुअल में सूफीज को आपका इस्लामिक ट्रेडिशन में या इस्लामिक टेक्स्ट में क्या बोला जा, में किस, उनके लिए क्या शब्द इस्तेमाल हो रहा है, तसव्वुफ शब्द जो है वो इस्तेमाल हो रहा है। इस बात का अपने को ध्यान रखना। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक आता है वो है खानक्वास एंड सिलसिलास। पहले हम लोग खानक्वा जो शब्द है इसका मतलब समझ लेते हैं, उसके बाद में आगे बढ़ते हैं। खानक्वा का मतलब होता है, अंग्रेजी में अगर हम लोग इसको बोलें, इसको कहा जाता है हॉस्पाइस। अब यह शब्द आप में से कई लोगों ने सुना नहीं होगा। खानक्वा का मतलब अंग्रेजी में देखा जाए तो हॉस्पाइस होता है। इसके लिए एक हिंदी का जो शब्द है वो है धर्मशाला, याद रखिएगा, धर्मशाला या फिर सराय वगैरह। तो ये जो है अपने को ध्यान रखना है। एक ये शब्द बार बार इस्तेमाल होगा खानक्वा। तो खानक्वा का मतलब अंग्रेजी में क्या होता है, अंग्रेजी में उसको हॉस्पाइस कहा जाता है, H O S P I C. और हिंदी में इसका अगर आप मतलब निकालोगे तो धर्मशाला वगैरह कुछ बनता है। एग्जैक्टली धर्मशाला भी नहीं, मगर धर्मशाला जैसा एक मतलब उसका बनता है। तो अब ये जो टॉपिक है खानक्वाज एंड सिलसिला, जिसमें हम लोग ये देखेंगे कि सूफीज्म किस तरीके से ग्रो करता है, ये खानक्वा क्या चीज है और किस तरीके से उसमें जुड़ती है, और ये सिलसिला क्या क्या चीज है और वो ये किस तरीके से एग्जिस्टेंस में आती है। तो इलेवेंथ सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास अगर आप बात करते हैं, यानी कि 1001 से लेके आप 1001 से लेके या 1001 से लेके आप दस सौ निन्यानवे तक की बात करते हैं, सन 1100 लगने के पहले तक का जो 100 साल थे उसकी अगर आप बात करते हैं, तो इस टाइम पीरियड में इन 100 सालों में सूफीज्म जो है या फिर जो सूफी मूवमेंट है ये अपने आप में एक वेल डिफाइंड मूवमेंट के रूप में डेवलप हो गया था। इनका अपना खुद का अच्छा खासा लिटरेचर इन लोगों ने लिख लिया था और अपनी अपनी जो है काफी सारी प्रैक्टिसेस डेवलप कर ली थी।
एक तो यह है कि आप इस्लामिक प्रैक्टिसेस फॉलो कर रहे थे, उलेमा वगैरह जो आपको बता रहे थे वो फॉलो कर रहे थे, तो वो सब चल ही रहा था। बट जब इन्होंने अपने आप को बोला कि नहीं हम लोग अपने हिसाब से चलेंगे, तो होते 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 जो आपकी टेंथ आपकी इलेवेंथ सेंचुरी कॉमन एरा जब तक खत्म होती है तब तक अपने को यह पता चलता है कि सूफीज सूफीज्म अपने आप में एक अच्छा क्रिस्टलाइज मूवमेंट बन गया। इन लोगों ने जो है अपनी काफी मात्रा में लिटरेचर लिख लिया, अपनी अलग अलग तरीके की प्रैक्टिसेस वगैरह डेवलप कर ली हैं। इसी के साथ साथ अब ये हुआ कि अलग अलग सूफी जो थे उन्होंने अपने आप को कम्युनिटीज के फॉर्म में ऑर्गेनाइज करना शुरू किया। यानी कि एक व्यक्ति जो है आपका कोई पर्टिकुलर सूफी, वो काफी ज्यादा इबादत और सारी चीजें करते हुए काफी उसने आगे निकल गया है, उसने अपने साथ में काफी सारे फॉलोअर्स इकट्ठे कर लिए हैं। तो अब ये सब लोग क्या करने लगे, अपने आप को कम्युनिटीज के फॉर्म में ऑर्गेनाइज करने लगे। इन्होंने बोला कि हम जो है अपने आप में एक अलग संप्रदाय हैं या फिर एक अलग समाज है। जैसे हम लोगों में होता है कि जो हिंदूज हैं उनमें आपको कई सारी कम्युनिटीज देखने के लिए मिलती हैं। राजपूत एक कम्युनिटी हो गई, या फिर आपका मराठाज एक कम्युनिटी हो गई, सिख जो हैं वो अपने अब तो खैर एक अलग ही रिलीजन के तौर पे वो जाने जाते हैं, जैन जो हैं वो एक अलग रिलीजन के तौर पर जाने जाते हैं। मगर ऐसे जो आपकी बड़े बड़े समाज हैं जो अभी भी आपको हिंदुइज्म के अंदर गिने जाते हैं, अग्रवाल समाज हो गया, या फिर इस तरीके से जो दूसरे आपके गुप्ता समाज हो गया, इस तरीके से। तो पॉइंट यह है कि जो अल, ये अलग अलग कम्युनिटीज जो हैं ये हैं तो आपके हिंदू धर्म का ही पार्ट, मगर वो अपने आप में अपनी सेपरेट आइडेंटिटी भी रखती हैं, कुछ चीजें वो करती हैं जो दूसरे नहीं करते। इसी तरीके से अब आपको इलेवेंथ सेंचुरी कॉमन एरा खत्म होते होते कई सारे अलग अलग तरीके के सूफी देखने को मिलने लगे थे। फंडामेंटल जो थे उनके सेम थे कि वो सबके सब इंटेंस लव और डिवोशन दिखा रहे हैं और वो अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के बेसिस पे कुरान का इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं, मगर कुछ बदलाव भी आ गए थे। बदलाव इस तरीके से कि कुछ चीजें कोई पर्टिकुलर सूफी और उसके फॉलोअर्स कर रहे हैं जो बाकी नहीं कर रहे हैं, दूसरे वाले कुछ पर्टिकुलर प्रैक्टिसेस करने लगे हैं जो बाकी सारे सूफीज नहीं करते हैं। तो थोड़े बहुत जो माइनर आपके डिफरेंसेस थे और जो अपनी सोच वगैरह डेवलप हुई उसके बेसिस पर सूफीज ने अपने आप को कम्युनिटीज के फॉर्म में, इंस्टीट्यूशंस के फॉर्म में जो है ऑर्गेनाइज करना शुरू कर दिया। अब ये अपने आप को ऑर्गेनाइज करते थे तो किसी एक जगह अपने आप को स्थापित करना पड़ेगा, तो ये अपने आप को जहां पे स्थापित करते थे एक उस एक हॉस्पाइस के अराउंड अपने आप को स्थापित करते थे। मतलब ये कि एक धर्मशाला या फिर कुछ एक रहने की जगह आपने बना ली, वहां पे सूफी और उसके जो संत है और उसके फॉलोअर्स वगैरह रह रहे हैं और वहां से वो अपना जो भी इबादत और बाकी सारी चीजें वो कर रहे हैं। तो ये जो पर्टिकुलर आपने बिल्डिंग या फिर जो भी छोटा मोटा रिहाइश आपने अपनी डेवलप कर ली है जहां से आप अपना सारा काम वगैरह चला रहे हो, इसको बोला जाता है खानक्वा। और अंग्रेजी में इसके लिए जो शब्द बनता है वो बनता है हॉस्पाइस, और हिंदी में इसको हम लोग बोलते हैं धर्मशाला। तो एक खानक्वा आपने डेवलप कर ली, अपनी बिल्डिंग या तो बना ली या फिर किसी बिल्डिंग में आपने ये बोला कि हम लोग अब यहाँ पे रहेंगे, यहां से हम लोग अपना सूफी मूवमेंट या अपनी कम्युनिटी जो है सूफी कम्युनिटी हमारी, इसके मूवमेंट को आगे बढ़ाएंगे और इस पर्टिकुलर बिल्डिंग को हम लोगों ने नाम दे दिया है खानक्वा। या तो आप खुद की आप बिल्डिंग बना लो, तामीर कर लो उसे, या फिर आप उसको किसी की बिल्डिंग लेकर उसको आप खानकुआ वगैरह डिक्लेयर कर दो, जो भी है। आपने एक धर्मशाला, एक हॉस्पाइस, धर्मशाला हिंदी का शब्द, हॉस्पाइस अंग्रेजी का शब्द, और ये जो अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, या फिर एक खानकुआ बना ली, खानकुआ में रहने लगे और यहां से फिर आपने अपना सूफी मूवमेंट जो है चलाना शुरू कर दिया। अब ये जो हॉस्पाइस थी या फिर ये जो खानकुआ थी, इसको कंट्रोल कौन करता था? इसको आपका एक टीचिंग मास्टर कंट्रोल करता था जो वहां पर बैठ के अपना धर्म प्रचार कर रहा है। इसका, इसको अरबी में जो है शेख बोला जाता था, याद रखिएगा, है ये सूफी संत मगर इसको अरबी में शेख बोला जा रहा है, और अगर आप पर्शियन में बात करोगे तो उसको पीर या फिर मुर्शिद बोला जा रहा है। याद रखिएगा, ये मुर्शिद शब्द तो खैर काफी लोगों ने सुना होगा, एक फेमस गाने में ये वर्ड बार बार आता रहता है, तो इसको ध्यान रखिएगा कि शुरू कि सूफीज ने अपने आप को इंस्टीट्यूशंस के फॉर्म में ऑर्गेनाइज करना शुरू किया, एक बिल्डिंग वगैरह में रहने लगे अपने फॉलोअर्स के साथ में, वहां से अपना प्रचार प्रसार करने लगे, उस जगह को नाम दे दिया खानकुआ। अब ये खानकुआ जिस पर्टिकुलर सूफी के नाम पर चल रही है, जो इसमें यहाँ पे अल्टीमेटली लीडर है या जो यहाँ पर मुख्य आदमी है जो बैठा हुआ है, जो सूफी संत है, उसको अरबी में क्या बोला जा रहा है? शेख बोला जा रहा है, और उसी को आपका पर्शियन में क्या बोला जा रहा है? पीर या फिर मुर्शिद। आदमी एक ही है, मेन आपका जो सूफी संत है खानकुआ का, मगर बोलने का अलग अलग भाषाओं में अलग अलग शब्द है। अब इनके जो फॉलोअर्स वगैरह हुआ करते थे, जो सूफी संत के साथ में रह रहे हैं और उनको फॉलो कर रहे हैं, इनको कहा जाता था मुरीद। और इन्हीं मुरीदों में से फिर आपके सूफी संत को जब लगता था कि उनका अंतिम वक्त आ रहा है या फिर उनको पता है कि एक ना एक दिन तो मरना ही है, तो मेरे बाद फिर मेरा खानकुआ कौन संभालेगा, तो इनके जो भी आपके यहाँ पे जो टीचर्स, इनके जो भी स्टूडेंट्स वगैरह बने, जो भी इनके डिसाइपल्स हैं, जिनको मुरीद बोला जा रहा है, इनमें से जो सबसे बढ़िया या जो भी उनको लगता था उनमें से किसी एक को वो अपना सक्सेसर अपॉइंट कर देते थे कि मेरे बाद में भाई ये जो व्यक्ति है वो इस पर्टिकुलर खानकुआ को संभालेगा और मेरी जो मैसेज है उसको आगे बढ़ाएगा। तो ये जो व्यक्ति था, अब इसको बोला जाने लगा खलीफा। आप बेसिकली खलीफा शब्द आपका खिलाफत का जो कैलिफेट का रूलर था उसके लिए भी इस्तेमाल हो रहा था, बट इन्होंने अपनी खानकुआ को ही अपनी जो है रियासत मान लिया और अपना जो एक, अपने बाद में जिस व्यक्ति को जो इनको अपॉइंट करना है उसको इन्होंने खलीफा बोलना शुरू कर दिया। याद रखिएगा, इसको आपके पूरी की पूरी खिलाफत के खलीफा के साथ कंफ्यूज मत करिएगा। ये खलीफा कौन है? जो सूफी संत के बाद में उनका वो डिसाइपल जिसको उन्होंने नॉमिनेट किया है कि मेरे बाद ये लड़का जो है ये अपना आके जो भी आपका मेरी ये खानकुआ है इसकी फंक्शनिंग को आगे बढ़ाएगा। साथ ही साथ एक पर्टिकुलर खानकुआ में किस तरीके से आपको रहना है, किस तरीके का आपका कंडक्ट रहने वाला है, इन सारी बातों को लेके जो भी आपके रूल्स वगैरह हैं वो भी आपका शेख, पीर या फिर मुर्शिद जो है बनाया करता था। किस तरीके से आपके जो इनमेट्स हैं, यानी कि एक खानका में रहने वाले लोग हैं, उनका आपस में क्या व्यवहार रहेगा, बाहर से कोई व्यक्ति आ रहा है उसका क्या व्यवहार रहेगा, और इन सब लोगों का इनमेट्स की बात कर ली जाए चाहे आपके बाहर से आने वाले व्यक्तियों की बात कर ली जाए, इनका जो है आपके मास्टर के साथ में, यानी कि आपके शेख के साथ में, पीर या फिर मुर्शिद के साथ में किस तरीके का व्यवहार रहेगा खानकुआ के अंदर, इन सारी बातों को लेकर रूल्स एंड रेगुलेशंस भी जो है आपका शेख या पीर या मुर्शिद या फिर आपका जो हेड सूफी संत था खानकुआ का या हॉस्पाइस का वो बनाया करता था।
नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक आता है वो है सिलसिलास या फिर सूफी सिलसिलास। तो हम लोग पहले ये देखेंगे कि सूफी सिलसिला होता क्या है और फर्दर इसके बारे में बातचीत करेंगे। आ, सूफी सिलसिला का मतलब यह है कि एक आपका सूफी संत है, उस सूफी संत ने अपना एक खानका स्टैब्लिश कर लिया और वहां से वो अपनी जो भी टीचिंग वगैरह है वो दे रहे हैं। वक्त के साथ में उन्होंने अपने कुछ स्टूडेंट्स वगैरह को जो भी टीचिंग्स वगैरह देनी है वो ट्रांसफर कर दी। लेट से आपका student number one, student number two और स्टूडेंट नंबर तीन को आपने जो भी बातें पढ़ानी थी पढ़ा दी। टाइम के साथ में आपकी लेट से मृत्यु हो गई। अब आपके बाद में आपका जो स्टूडेंट है जिसको आपने पढ़ाया था वो वही बात जो है लेट से तीन और स्टूडेंट्स को पढ़ाता है। अब वो दूसरा स्टूडेंट भी यही बात लेट से तीन स्टूडेंट्स को पढ़ाता है और आपका तीसरा स्टूडेंट भी लेट से यही बात तीन स्टूडेंट्स को पढ़ाता है। तो अब ये अपने जो स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं ये ये बोलेंगे कि हमारा जो मास्टर है उसने हमको यही सिखाया था, हमारे शेख ने या हमारे पीर ने हमको यही सिखाया था, हम उसके फॉलोअर्स हैं और उनकी बढ़ाई हुई टीचिंग्स हम आपको दे रहे हैं। अब इनको जिन्होंने अब इन्होंने जिनको पढ़ाया है वो यही टीचिंग किसी और को देंगे और वो यही टीचिंग किसी और को देंगे। यही बात इन पे लागू होती है और यही बात इन पे लागू होती है। करते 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 ये जो पर्टिकुलर आपका सूफी संत था शुरुआत में, उसकी जो टीचिंग्स हैं वो एक के बाद एक, एक के बाद एक जनरेशंस में जो है ट्रांसमिट होने लगेंगी और ये सारे के सारे लोग अपने आप का जो लीनिएज है या अपनी जो टीचिंग्स हैं वो अपने मेन संत के साथ में जोड़ेंगे। वो बोलेंगे कि हम ये फलाने फलाने जो संत हैं या जो सूफी संत हैं इनके फॉलोअर हैं और इनकी टीचिंग्स को जो है हम लोग आगे की तरफ बढ़ा रहे हैं। तो ये जो पूरी की पूरी एक जो चेन बन गई है जिसमें आप ये जो आप टीचिंग्स वगैरह आगे पढ़ा रहे हो, ये टीचिंग्स आपने अपने एक पर्टिकुलर सूफी संत को एट्रीब्यूट करी है। आपने बोला है कि ये फलाने फलाने सूफी संत ने शुरू किया था और वहां से होते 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 नॉलेज हमारे पास आया, हम आपको दे रहे हैं, आपके बाद आप किसी और को दोगे, इस तरीके से। तो ये जो पूरी की पूरी चेन आपकी बनकर तैयार हुई है इसको बोला जाता था सिलसिला। और क्योंकि ये सूफी संत हैं और इनकी टीचिंग्स वगैरह को आगे बढ़ाया जा रहा है तो इनका जो नाम पड़ गया वो पड़ गया सूफी सिलसिला। अभी जो सूफी सिलसिले वगैरह हैं ये बारहवीं शताब्दी से क्रिस्टलाइज होना शुरू हो गए थे और ये सारी बातें अभी हिंदुस्तान के बाहर ही चल रही हैं। तो ये क्रिस्टलाइज होना शुरू हो गए थे इस्लामिक वर्ल्ड के अलग अलग इलाकों में। तो सिलसिले का मतलब लिटरली क्या बनता है, एक continuous chain between the master and his disciple, कि आपके मास्टर ने कोई एक बात पढ़ाई थी, अब वो जनरेशन से एक के बाद एक, एक के बाद एक उसके जो भी डिसाइपल्स आते जा रहे हैं सबको वो बातें लगातार सिखाई जा रही हैं। तो एक जो कंटिन्यूअस चेन डेवलप हो गई है मास्टर के बीच में, आपके शेख या फिर आपके पीर के बीच में और आपके जो मुरी, मुरीद हैं उनके बीच में, इसको बोला गया है सिलसिला। इनफैक्ट ये भी माना जाता था, कई जगहों पे ये भी माना जाता था कि ये जो सिलसिला है इसी के तहत जो है आपका सूफी संत अपनी स्पिरिचुअल पावर वगैरह के थ्रू अपने जो डिवोटीज हैं उनको ब्लेसिंग्स वगैरह भी ट्रांसमिट कर रहा है। और कई बार ये होता था कि अब ये इस पर्टिकुलर जो सूफी संत की खानकुआ में अगर आपको स्टूडेंट बनना है तो इसके लिए कई सारे तरीके के स्पेशल रिचुअल भी डेवलप हो गए थे कि अगर आपको इनका स्टूडेंट बनना है तो ये करना पड़ेगा और वो करना पड़ेगा। इस तरीके के आपके स्पेशल रिचुअल्स वगैरह भी जो है डेवलप होने लगे और इस तरीके से सूफी सिलसिले जो है वो फैलते चले गए और काफी ज्यादा बड़े होते चले गए।
जब एक शेख की या फिर एक पीर की या फिर एक आपके शेख की या पीर की या फिर मुर्शिद की अगर मृत्यु होती थी तो उसके बाद में होता यह था कि जो उनकी खानकुआ है वहीं पर उनको दफन कर दिया जाता था, वहीं उनकी टॉम बना दी जाती थी। अब ये जो टॉम है जिसको आप दरगाह बोल रहे हो, ये अपने आप में एक श्राइन बन जाती थी। इनके जो फॉलोअर्स थे वहां पे माथा टेकने लगते थे और उनकी पूजा आराधना जैसी चीजें करने लगते थे, और होते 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 वो एक सेंटर ऑफ डिवोशन जो है इनके फॉलोअर्स के लिए बनना शुरू हो जाता था। क्योंकि अब इनका जो सूफी सिलसिला बड़ा होता चला जा रहा है तो काफी इलाकों में इनके फॉलोअर्स वगैरह बन गए अलग अलग दूर दराज के इलाकों में, तो फिर वो सबके सब जो हैं कभी ना कभी कभी ना कभी इनकी दरगाह पे आपके पिलग्रिमेज वगैरह के लिए आया करते थे। इसके लिए एक शब्द इस्तेमाल होता है जियारत। किसी सूफी संत की दरगाह पर जाना और वहां पर अपनी ब्लेस, अपना उनके आ, सर झुकाना या फिर जो भी आप उनसे अगर आप कुछ मांगना चाहते हो, जो भी चीजें करना है, इसको जियारत बोला जाता है। जिस तरीके से हम लोग अपना तीर्थ यात्रा पर जाते हैं उसी तरह से किसी सूफी संत की अगर आप दरगाह वगैरह पे जाओगे तो उसको जियारत बोला जाता है। अब ये जो पर्टिकुलर आपका संत है, जिसकी सूफी संत है, जिसकी मृत्यु के बाद में उसकी टॉम्ब बनाई गई है और ये टॉम्ब जो है वो श्राइन के तौर पर डेवलप हो गई है, जिसके लिए शब्द इस्तेमाल हो रहा है दरगाह। यहाँ पे लोगों ने आना शुरू कर दिया, जियारत शुरू कर दी, खास तौर पे उनकी जो डेथ एनिवर्सरी है उस दिन आना शुरू कर दिया। इस तरीके से होते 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 ये सूफी संत जो है इनकी दरगाह काफी ज्यादा फेमस हो गई और यहां से जो है एक कल्ट डेवलप हो गया कि शेख को वली कहने का। वली का मतलब होता है, यहां से पूरा का पूरा आपका कल्ट डेवलप हो गया कि आपका जो शेख है या फिर आपका जो पीर है या फिर आपका जो मुर्शिद है, ये बेसिकली में वली है। वली का मतलब ये होता है कि ये जो है ईश्वर का या तो फ्रेंड आप कह लीजिए या फिर आप उनका उनके ज्यादा करीब कह लीजिए कि ये जो व्यक्ति था इसने अपनी जो भी आ, अपना जो भी एफर्ट वगैरह किए हैं, जिस तरीके की जिंदगी जी है, तो ये ईश्वर के ज्यादा करीब पहुंच गए हैं और इसके कारण ईश्वर ने या भगवान ने या जो भी आप नाम देना चाहते हैं उन्होंने इनको बरकत प्रदान करी है, खास तरीके की मिराकुलस पावर्स या ग्रेस दिया है, बरकत दी है और उस बरकत की मदद से ये करामात या फिर मिरेकल्स परफॉर्म कर सकते हैं और इससे हमारी समस्याओं को दूर कर सकते हैं। तो वो व्यक्ति जिसके बारे में यह माना जा रहा है कि ये ईश्वर के ज्यादा करीब है क्योंकि इसने खास तरीके से अपनी जिंदगी को ईश्वर की इबादत में लगाया है, इसलिए ईश्वर ने इसको खास तरीके की जो है कुछ आपकी बरकत प्रदान करी है जो दूसरे लोगों में नहीं होती है, या फिर कुछ खास तरीके का ग्रेस प्रदान किया जिसके लिए आपने बरकत शब्द इस्तेमाल किया। अब उस ग्रेस का या उस बरकत का इस्तेमाल कर कर ये जो व्यक्ति है ये हमारे लिए भला कर सकता है, हमारी जिंदगियों की प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है। इसके लिए आपने बोल दिया जो शब्द है वो है करामत, कि इस बरकत की मदद से वो करामत जो है वो दिखा सकता है और इसलिए हमें जो है इसकी इसके पास जाना चाहिए, हमें जो है इसकी मदद लेनी चाहिए। तो ये हरकतें करने वाले या इस तरीके की चीजें करने वाले जो लोग हैं उनके लिए जो शब्द इस्तेमाल होने लगा वो है वली। अब जब एक से ज्यादा वली आपके होने लगे, एक ही सिलसिले में आपके एक से ज्यादा वली होने लगे, तो इसके लिए फिर शब्द इस्तेमाल होने लगा औलिया, यानी कि एक ही वली है तो फिर उसके लिए वली शब्द इस्तेमाल होगा, मगर एक से ज्यादा वली अगर होने लगे या फिर एक के बाद एक आपने कई सारे जो सूफी संत थे उनकी श्राइन्स एक साथ बना दी और वहां पर आप दरगाहों पर जाने लगे, तो फिर उनको आपने कंबाइंड तौर पर बोलना शुरू कर दिया औलिया। और यहां से जो है आपका ये सूफी संत और उनकी दरगाहों पर जाना, जियारत करना, ये सारा का सारा एक कल्ट जो है वो डेवलप होता चला गया। अच्छा जी, अब ये जो सूफी सिलसिले हैं या फिर ये जो सूफी लीनेजेस वगैरह हैं, जनरली ये इनके नाम उन्हीं संतों के नाम पर रखे जाते थे जिन्होंने इनकी शुरुआत करी है। जैसे कि अगर आप काद, कादरी सिलसिले की बात कर लें, सूफी सिलसिलों में एक सिलसिला पड़ता है कादरी, और कादरी आज की तारीख में काफी कॉमन सरनेम भी है। तो इसकी शुरुआत करी थी शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने। ये एक सूफी संत हुआ करते थे, इन्होंने अपने एक सूफी सिलसिले की शुरुआत करी, इन्हीं के नाम पर इस सिलसिले का नाम पड़ गया कादरी। आज भी कादरी सरनेम जो है काफी लोगों में इस्तेमाल होता है। तो ये जो कादरी सरनेम है ये बेसिकली ये बता रहा है कि कभी ना कभी कोई ना कोई व्यक्ति, ये जो कादरी नाम सरनेम लिखने वाले लोग हैं उनमें ये शेख अब्दुल कादिर जिलानी का आपका मुरीद रहा होगा और उसने इनसे टीचिंग्स वगैरह ली और उनके सिलसिले का ये पार्ट है। अब ये तो खैर एक जनरल प्रैक्टिस थी कि आपके सूफी संत वगैरह जो हैं उनके जो भी नाम है उसके नाम के बेसिस पर आपके सिलसिले का नाम पड़ जाता था। मगर कई बार ऐसा भी होता था कि जो सूफी सिलसिला जहां पर शुरू हुआ है, आपका जो प्लेस ऑफ ओरिजिन है उसके बेसिस पर भी जो है नाम वगैरह रखे जाते थे। जैसे अफगानिस्तान में एक जगह पड़ती है चिश्त, तो चिश्त के बेसिस पर आपने यहां पर जो सूफी सिलसिला शुरू हुआ उसके बेसिस पर नाम पड़ गया चिश्ती। अब चिश्ती सिलसिला इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी आगे बातचीत करेंगे। तो ये जो चिश्ती है ये बेसिकली किसी सूफी संत के, ये चिश्ती सिलसिला जो है ये किसी सूफी संत के नाम के ऊपर नहीं रखा गया, ये बेसिकली अफगानिस्तान में चिश्त नाम की जगह पे शुरू हुआ था, तो आपने उसके बेसिस पे चिश्ती बोल दिया। तो प्लेस ऑफ ओरिजिन के बेसिस पर भी सूफी सिलसिलों के नाम रखे जा रहे थे और जिस सूफी संत ने शुरू किया था उसके नाम पर भी जो है इनका नाम वगैरह रखा जा रहा था या इनका नामकरण किया जा रहा था। इसको अपने को ध्यान रखना है। चलें जी आगे बढ़ते हैं। अब कुछ आपके सूफी संत ऐसे भी थे जिन्होंने, अब ये तो सारा आपका पूरा एक सूफी मूवमेंट वगैरह जो है डेवलप हुआ और उसमें सिलसिले आ गए और काफी बड़े लेवल पर जो है, अभी इंडिया में बात मैं कर ही नहीं रहा हूं, ये सारी बातें अभी इस्लामिक वर्ल्ड में हो रही हैं या इंडिया के बाहर हो रही हैं, ये सारी चीजें आपकी डेवलप हो रही थी। इसी वक्त में आपके कुछ सूफी ऐसे थे जिन्होंने, या फिर कुछ संत ऐसे हुए हैं सूफी संत जिन्होंने सूफी आइडियाज का बहुत ज्यादा रेडिकल इंटरप्रिटेशन किया। जैसे सूफी आइडिया में अगर आपने बोल दिया कि दुनिया से जो है अपना मन आप हटा लो या फिर दुनियादारी में जो भी है ज्यादा मन ना लगा के भगवान की या ईश्वर की भक्ति में मन लगाओ, तो कुछ लोगों ने यह बोला कि अब कुछ और करना ही नहीं है, पूरी तरीके से समर्पित कर देंगे, दुनिया से अब एकदम ही कट जाना है, तो वो एकदम ही अलग हट गए, एकदम उन्होंने पूरी तरीके से बातचीत बंद कर दी, सबसे कट गए। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने इस चीज का एक इंटरप्रिटेशन किया होगा कि लोगों से थोड़ा कम मिलो, बाकी अपना ज्यादा टाइम जो है इसमें लगाओ, बट लोगों से मिलते रहो, दुनिया से थोड़ा बहुत जुड़े रहो। अब ये तो एक नॉर्मल इंटरप्रिटेशन है, मगर रेडिकल इंटरप्रिटेशन का मतलब यह है, लोगों ने बोला कि अब किसी से मिलना ही नहीं है, बात खत्म, कट कर दिया, एकदम जंगलों में जाके बैठेंगे, एकांत में जाके बैठेंगे, दुनिया से एकदम ही कट जाएंगे। तो इस तरीके का जो इंटरप्रिटेशन है इसको कहा जाता है रेडिकल इंटरप्रिटेशन। तो कई सारे ऐसे भी संत हुए, ऐसे सूफी संत हुए जिन्होंने सूफी आइडियाज का बहुत ज्यादा रेडिकल इंटरप्रिटेशन किया। उन्होंने ये बोला कि हमें खानकाह वगैरह में नहीं बैठना, हमें एक जगह खानकाह में बैठकर आ, अपनी इबादत नहीं करनी, हम जो है मेंडिकेसी करेंगे। मेंडिकेसी का मतलब हम एक से दूसरी जगह जो है फिरेंगे, एक जगह पर नहीं टिकेंगे। दूसरा, हम लोग सेलिबेसी करेंगे, यानी कि हम लोग अपना परिवार नहीं रखेंगे, हम ब्रह्मचर्य का पालन करेंगे, हम पूरी तरह से अब ईश्वर की भक्ति में अपने आप को लीन कर देंगे, हमें कोई और चाहिए ही नहीं है। अब ये जो है ये आपका रेडिकल इंटरप्रिटेशन कहलाता है। और उन्होंने साथ ही साथ बाकी जितने रिचुअल्स वगैरह हो रहे थे सबको इग्नोर कर दिया, बस वो ईश्वर की भक्ति में एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ एसेटिज्म के साथ में घुस गए, यानी कि उन्होंने सब कुछ त्याग दिया, लिटरली सब कुछ त्याग दिया। इस तरीके के जो आपके सूफी संत वगैरह हुए हैं, इनको कई सारे नामों से जाना जाता है, इनके लिए कई सारे नाम इस्तेमाल हुए हैं। एक नाम इस्तेमाल हुआ है कलंदर, एक हुआ है मदारी, एक हुआ है मलंग, एक हुआ है हैदरी, इस तरीके के और भी नाम है। तो ये जो सारे के सारे नाम है, कलंदर्स, मदारी, मलंग, हैदरी, ये ये बता रहा है कि ये वो सूफी संत हैं जिन्होंने लिटरली सब कुछ जो है छोड़ दिया और एकदम सूफी आइडियाज का बहुत ज्यादा रेडिकल इंटरप्रिटेशन किया, और इस सारी प्रोसेस में उन्होंने बाकी सारी बातों को मानने से मना भी कर दिया। तो कई बार आपके जो ये सूफी संत हैं, क्योंकि ये लोग शरीयत को नहीं मानते थे तो इनको बेशरीयत भी कहा जाता था, इन कॉन्ट्रास्ट उन सूफी संतों के जो शरीयत को माना करते थे। तो वो सूफी संत जो शरीयत को मानते थे और खानकुआ वगैरह चला रहे हैं, नॉर्मल अपना थोड़ा बहुत जो है दुनिया से भी जुड़े हुए हैं, इबादत भी कर रहे हैं, उनको बोला जाता था बा शरीयत। और वो लोग जिन्होंने सब छोड़ दिया, एकदम दुनिया से कट गए और पूरी तरीके से जो है ईश्वर में डिवोट हो गए, उनको कहा जाता था बेशरीयत। जैसे आज की तारीख में हम लोग एक शब्द इस्तेमाल करते हैं बाइज्जत। आपने सुना होगा कि फलाने फलाने मुलजिम को बाइज्जत बरी किया जाता है। और एक होता है कि आपने मेरी बेइज्जती कर दी है, बाइज्जत या फिर बेइज्जत। उसी तरीके से वो लोग जो शरीयत को वो आपके सूफी संत जो शरीयत को मानते थे उनको कहा जाता था बाशरीयत। ये वो थे जो खानकुआ वगैरह चला रहे हैं, नॉर्मल इनकी जिंदगी चल रही है, फॉलोअर्स वगैरह एक जगह बैठ के अपना सारा काम कर रहे हैं। और कुछ हैं जिन्होंने सब कुछ छोड़ दिया है, उनको बोला जाता था बेशरीयत, कि उन्होंने शरीयत मानना बंद कर दिया। तो ये अपने को ध्यान रखना है। अब हम लोग बातचीत करेंगे कि सूफी संत किस तरीके से इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आते हैं और उनका क्या प्रभाव पड़ता है। तो कुछ आपके जो सूफी संत हैं ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में लेट ट्वेल्थ सेंचुरी में माइग्रेट करना शुरू करते हैं। ये लगभग ट्वेल्थ सेंचुरी के आसपास में इनका माइग्रेशन शुरू होता है। आप जितने भी सूफी संत इंडिया में आए हैं, इनमें सबसे ज्यादा जो इन्फ्लुएंशियल सूफी संत रहे हैं वो हैं चिश्तीज, जो अफगानिस्तान में चिश्त में जिनका सिलसिला शुरू हुआ था वो चिश्तीज वगैरह इंडिया में आए और इनका काफी ज्यादा जो है इन्फ्लुएंस आपको देखने के लिए मिलता है, काफी ज्यादा प्रभावशाली साबित हुए। इसकी वजह यह है कि इन्होंने लोकल एनवायरनमेंट को अडॉप्ट किया था और इंडियन ट्रेडिशंस वगैरह के भी काफी सारे फीचर्स जो हैं इन्होंने अपनी प्रैक्टिसेस वगैरह में शामिल किए। इसके कारण लोग जो हैं इनके साथ में काफी मात्रा में यहाँ पर जुड़े और नतीजा यह हुआ कि बाकी सारे सूफी संतों के कंपैरिजन में चिश्तीज जो हैं वो ज्यादा हद तक यहाँ पर इन्फ्लुएंशियल या फिर कामयाब आपको देखने को मिलते हैं। अब जब यहाँ पर आपके चिश्तीज वगैरह आ गए और उन्होंने अपने खानकुआ वगैरह स्टैब्लिश किए तो फिर उसके बाद उनकी जिंदगी किस तरीके की रही, यहाँ पर उन्होंने किस तरीके का प्रभाव डाला, वो थोड़ा सा हम लोग देखते हैं। जैसे कि फोर्टीन सेंचुरी कॉमन एरा की अगर आप बात कर लें तो शेख निजामुद्दीन थे, जिनको आज की तारीख में हजरत निजामुद्दीन के नाम से जाना जाता है। इन्होंने अपना जो खानकुआ है वो स्टैब्लिश किया था उस वक्त का जो दिल्ली का शहर हुआ करता था, वहां पर एक जगह पड़ती है यमुना के किनारे गियासपुर, वहां पर उन्होंने अपना जो है आ, ये खानक्वा वगैरह स्टैब्लिश किया था। अब ये जो खानक्वा इन्होंने बनाया उसमें काफी, यानी कि एक जो बिल्डिंग बनाई जहां से अपना सारा काम चलाते थे, तो वहां पर काफी सारे छोटे बड़े स्मॉल रूम्स हुआ करते थे और एक बड़ा सा हॉल हुआ करता था जिसको बोला जाता था जमात खाना। यहां पर आपके जितने भी रहने वाले लोग हैं और जो बाहर से आने वाले लोग हैं सब एक साथ इकट्ठा प्रेयर करते थे। बाकी रूम्स वगैरह में आपके जो शेख हैं और उनकी फैमिली हो गई और बाकी जो लोग हैं वो रहा करते थे। और अच्छा जी, ये जो है इस तरीके से इनकी अब यहाँ पर कहानियां वगैरह चल रही हैं। इस तरीके से इन्होंने अपना खानक्वा वगैरह यहाँ पर ऑपरेट करना शुरू कर दिया। देखिए इसकी फोटोग्राफ वगैरह, ये हजरत निजामुद्दीन की दरगाह है। अब आज की तारीख में तो खैर काफी अच्छे से बना दी गई है, मगर उस जमाने में जिस तरीके की थी। पॉइंट यह है कि यहाँ पर आपका शेख रहा करते थे और इनके साथ के फॉलोअर्स वगैरह और आस, जो भी आपके गुजरने वाले हैं ट्रैवलर्स वगैरह सब इनसे आके यहाँ पे मिला करते थे। यहाँ पर एक ओपन किचन भी चलता था जिसको हम लोग लंगर बोलते हैं और इसको फुतूह पर चलाया जाता था। फुतूह का मतलब है चैरिटी पर, यानी कि आप आके बैठ सकते हो, खाना खा सकते हो, आपको उसके लिए किसी भी तरीके का कोई पैसा देने की जरूरत नहीं है, आपको किसी भी तरीके का कोई चार्ज वगैरह जो है नहीं किया जाएगा। तो ये अनास्क चैरिटी के ऊपर चलने वाले लंगर वगैरह जो है वो भी चला करते थे। और इरिस्पेक्टिव ऑफ the fact कि आप समाज के किस तबके से बिलोंग करते हो, हर तरीके के लोग यहाँ पर आकर खाना खाया करते थे। आपके सोल्जर्स हो गए, आपके स्लेव्स हो गए, सिंगर, मर्चेंट, हर हर तरीके के लोग आया करते थे। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट लोग भी जो हैं वो भी यहाँ पर आते थे, जैसे कि आपके कोर्ट हिस्टोरियंस वगैरह हो गए, यानी कि राजाओं के या बादशाहों के दरबारों में जो इतिहासकार बैठते हैं उनमें से दो पट, एक पर्टिकुलर आपके जियाउद्दीन बरौनी जो हैं, ये कोर्ट हिस्टोरियन, ये आया करते थे दिल्ली सल्तनत वगैरह के। इसके बाद में आपके अमीर हसन सिजगी और अमीर खुसरो, ऐसे फेमस पोएट्स भी जो हैं ये सब भी यहाँ पर विजिट किया करते थे। और इन सब लोगों ने शेख के बारे में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ लिखा है। इनका जिक्र जो है आपके हजरत निजामुद्दीन जो है, इनका जिक्र आपको कहीं ना कहीं इन लोगों की राइटिंग्स में देखने के लिए मिलता है। अच्छा, यहां पर जो प्रैक्टिसेस वगैरह अडॉप्ट की जाती थी वो क्या क्या थी? सबसे पहले तो जैसे आप अंदर आओगे तो आपको शेख के सामने जो है वो करना है, अपना सर झुकाना है, पहली चीज। उसके बाद में जो व्यक्ति यहां पर आएगा उससे पानी पूछा जाता था। ये एक हिंदुस्तान की बड़ी नॉर्मल प्रैक्टिस, हम सब लोगों से पानी पूछते हैं जो भी हमारे घर में आता है, ये पानी पूछने की प्रैक्टिस। अगर कोई व्यक्ति यहां पर शेख का मुरीद बन रहा है, अगर वो उसका स्टूडेंट बन रहा है, तो फिर उनको जो है अपना सर मुंडाना पड़ता था, ये हो गया। प्लस यहाँ पे योग वगैरह की जो कुछ एक्सरसाइजेस वगैरह हैं वो सब भी जो है की जाती थी। इस तरीके की प्रैक्टिसेस वगैरह आपको हजरत निजामुद्दीन में खानकुआ में देखने के लिए मिलती थी। अब ये सारी बातें ये बता रही हैं कि ये आ, सारे अटेम्प्ट्स बेसिकली लोकल ट्रेडिशंस वगैरह के साथ में एसिमिलेट करने का आ, करने की कोशिश थी या फिर लोकल ट्रेडिशंस को अडॉप्ट करने की कोशिश थी। अब क्योंकि आप लोकल ट्रेडिशंस को अडॉप्ट कर रहे हो तो लोकल लोगों के साथ में आपका घुलना मिलना थोड़ा आसान हो जाएगा। नतीजा ये निकला कि जो चिश्ती हैं उनका उनकी फॉलोइंग बढ़ने लगी और बाकी सारे जो आपके सूफी संत थे उनके कंपैरिजन में ये ज्यादा इंफ्लुएंशियल साबित हुए। और देखिए फोटोग्राफ, चलें जी, अब शेख निजामुद्दीन की जैसे जैसे अपनी ख्याति बढ़ रही थी तो इन्होंने काफी सारे अपने जो स्पिरिचुअल सक्सेसर्स थे इनको अपॉइंट किया और इनको ये बोला कि भाई तुम इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अलग अलग इलाकों में जाओ और वहां पर अपनी जो हॉस्पाइसेस हैं, अपनी जो खानकुहा या फिर अपनी जो धर्मशाला है उनको स्टैब्लिश करो और मेरा जो संदेश है वो लोगों तक पहुंचाओ। वहां पर उनके साथ में भी उसी तरीके से आपने वही सब ट्रीटमेंट करना है जैसे मैं यहाँ पे लोगों के साथ में करता हूं और अपनी जो बातचीत है उसको अपना उसको आगे पहुंचाना है। नतीजा ये निकला कि ये जो चिश्ती थे इनका फेम बढ़ता चला गया और ये इनकी जो आ, क्या, क्या इनकी कह सकते हैं कि जो ख्याति है वो दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की करती चली गई। वक्त के साथ में इतने फेमस हो गए कि इनकी श्राइन पर, इनकी दरगाह पर जो है लोगों ने पिलग्रिमेज करना शुरू कर दी, जियारत जो है वो शुरू कर दी। सूफी और आ, सूफियों की इन जनरल अगर आप बात कर लो और शेख की इन पर्टिकुलर बात कर लो, काफी ज्यादा जो है रिस्पेक्ट वगैरह बढ़ गई, काफी ज्यादा जो है रिस्पेक्ट आपको इनकी देखने के लिए मिलती है। चलें, इनकी अब जो जियारत वगैरह हो गई, ना सिर्फ इनकी इनकी जो आपकी दरगाह है उस पर लोगों ने जियारत करना शुरू कर दी, दूसरे जो आपके सूफी संत वगैरह हुए हैं जिनमें से काफी सारे फेमस हुए, उनकी भी जो है दरगाहों पर जियारत आपकी एक कॉमन प्रैक्टिस हो गई। आज की तारीख में हिंदुस्तान में दरगाहों पर जाना और उनमें जियारत वगैरह करना लगभग सात सेंचुरी पुरानी प्रोसेस हो चुकी है, लगभग 700 साल से ये प्रैक्टिस इंडिया में चल रही है। और उसमें भी अगर आप बात करें तो पांच ऐसे चिश्ती हैं जिनकी दरगाह सबसे ज्यादा विजिट की जाती है, उस पर काफी ज्यादा मात्रा में लोग जाते हैं। उनके बारे में जरा हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले आपके शेख मुनीउद्दीन सिजगी आते हैं, इनकी जो दरगाह है वो आपको अजमेर में देखने के लिए मिलती है। इसके बाद दूसरे हैं ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार ककी, ये दिल्ली में है। इसके बाद में शेख फरीदुद्दीन गंज ए शकर, ये है अजोधन पाकिस्तान में। इसके बाद शेख निजामुद्दीन औलिया, ये दिल्ली में है। और शेख नसीरुद्दीन चिराग ए दिल्ली, ये आपका दिल्ली में है। तो ये पांच सूफी संत हैं जिनकी दरगाहों पर लोग काफी मात्रा में जाते हैं, काफी ज्यादा मात्रा में वहां पर जियारत करते हैं। और इसके अलावा दूसरे भी सूफी संत हैं, मगर इनकी जियारत जनरली थोड़ा खास तौर पे फेमस है। और इनमें भी अगर आप बात करोगे तो सबसे ज्यादा जो पॉपुलर है या फिर सबसे ज्यादा जो रिवर्ड आपकी दरगाह मानी गई है वो मानी गई है आपके ख्वाजा मुनीउद्दीन की, जिनको कई बार एक पॉपुलरली गरीब नवाज के नाम से जाना जाता है। इनकी जो दरगाह है अजमेर वगैरह में काफी ज्यादा फेमस है, बहुत लोग वहां पर जाते हैं, कोई ना कोई आपका चादर चढ़ाता ही रहता है। जो फेमस आपके लोग हैं उनकी बात कर रहा हूं, उनमें कोई ना कोई वहां पर जाता ही रहता है, अपनी तरफ से चादर वगैरह चढ़ाते रहते हैं। नॉर्मल लोग भी आपके जाते रहते हैं, तो काफी ज्यादा फेमस दरगाह है। आ, इस दरगाह के बारे में सबसे शुरुआती इंफॉर्मेशन आपको मिलती है फोर्टीन सेंचुरी कॉमन एरा के आसपास, यानी कि सन 1301 से लेकर 1399 के बीच में जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह लिखे गए हैं उसमें पहली बार आपको इस दरगाह के का जिक्र जो है देखने के लिए मिलता है। और जो पहला सुल्तान यहां पर विजिट करने गया था उसका नाम था मोहम्मद बिन तुगलक, वो पहला सुल्तान था जो यहां पर विजिट करने गया था। मगर इस दरगाह को और आगे बढ़ाने के लिए, इसका फर्दर कंस्ट्रक्शन करवाने के लिए, अच्छे से इसको बना के तैयार करने के लिए जो सबसे अर्लीएस्ट आपकी फंडिंग वगैरह की गई थी वो की गई थी सुल्तान गियासुद्दीन खिलजी के द्वारा, जो मालवा में रूल करता था लेट फिफ्टीन सेंचुरी में। चलें जी आगे बढ़ते हैं।
सिक्सटीन सेंचुरी कॉमन एरा आते आते ये जो श्राइन थी ये काफी ज्यादा पॉपुलर हो गई। गरीब नवाज की जो श्राइन है काफी पॉपुलर हो गई थी। अगर आप अकबर की बात कर लें तो इसने यहां पर चौदह बार जो है जियारत करी है, चौदह बार वो वहां पर गए। कई बार दो से तीन बार वो एक साल में चले जाते थे और ये ट्रेडिशन उन्होंने पंद्रह सौ अस्सी तक जो है कंटिन्यू किया। लगभग पंद्रह सौ अस्सी के वक्त तक वो जो है वहां पर जाते रहे। साल में कई बार दो दो तीन तीन बार चले जाते थे, मगर एक बार जनरली जाते ही जाते रहे। चौदह बार जो है अकबर यहाँ पे गरीब नवाज की जो दरगाह है वहां पर गए हैं और ये काफी ज्यादा जो है फेमस वगैरह होती चली जाती थी। अब यहां पर जो जियारत वगैरह होती थी, जब कोई व्यक्ति जियारत के लिए आता था तो जियारत के साथ में यहां पर काफी सारी चीजें होती थी। म्यूजिक होता था, डांस होता था, मिस्टिकल चैंटिंग वगैरह परफॉर्म की जा रही है, कव्वाल्स वगैरह एक खास तरीके के ट्रेंड म्यूजिशियंस होते थे, वो कवालियां गाते थे जिससे एक खास तरीके का एक्सटैटिक माहौल बन जाता था। तो एक काफी स्पिरिचुअल जो है माहौल बना के तैयार किया जा रहा है, जो नॉर्मल जो आपकी ट्रेडिशनल इस्लामिक प्रैक्टिसेस वगैरह होती हैं उनसे काफी ज्यादा अलग था। म्यूजिक का इस्तेमाल, डांस का इस्तेमाल इस बात का एग्जाम्पल है कि सूफीज वगैरह एज सच काफी सारी ऐसी चीजें करते थे जिनको जनरली इस्लामिक प्रैक्टिसेस में नहीं काउंट किया जाता, मगर इनका क्योंकि अपना खुद का एक कल्ट बन गया था तो ये सारी चीजें इनके फॉलोअर्स वगैरह किया करते थे। अच्छा, अगर इनको ईश्वर को याद करना होता था, अगर सूफियों को ईश्वर को याद करना होता था तो इसके लिए दो तरीके इस्तेमाल करते थे। या तो वो उनका नाम बार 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 आपका जो है उसको रिसाइट करते रहते थे, इसको कहा जाता है जिक्र, कि आप ईश्वर का जो नाम है, कई सारे नाम वगैरह होते हैं, आप उनको बार बार रिसाइट कर रहे हो और इस तरीके से आप अपने आप को ईश्वर से जोड़ने की कोशिश कर रहे हो। दूसरा जो तरीका होता था, ये मिस्टिकल म्यूजिक वगैरह के साथ में जो है एक ऐसा माहौल क्रिएट करते थे जिसमें आप ईश्वर के करीब अपने आप को महसूस कर सकते हो। इसको बोला जाता है समा। और अगर आप चिश्तियों की बात कर लोगे तो चिश्तियों की दरगाहों पर इस तरीके का स्पेसिफिक म्यूजिक वगैरह परफॉर्म करना जिसके इंटेंस प्रभाव में आके आप ईश्वर के करीब अपने आप को महसूस करो, एक इस तरीके का माहौल बना देना जिसमें आप अपने आप को ईश्वर के ज्यादा करीब महसूस करते हो, ये जो समा है ये आपका चिश्तियों की दरगाहों पर खास तौर पर आपको देखने के लिए मिलता है। चिश्तियों की दरगाहों पर जियारत कंप्लीट नहीं होती जब तक आप वहां पर समा नहीं करते हो। अब जो ये समा था ये भी एक जैसा नहीं रहा, समा भी जो है वक्त के साथ में डेवलप होता चला गया, इसमें भी काफी सारे चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं। खास तौर पे अगर आप अमीर खुसरो की बात कर लोगे, ये पोएट भी थे, ये म्यूजिशियन भी थे और ये शेख के एक मुरीद भी थे, शेख निजामुद्दीन औलिया के मुरीद भी थे। तो इन्होंने एक खास तरीके की हाइम की शुरुआत करी, एक खास तरीके की पोएट्री की शुरुआत करी जिसको बोला जाता है कॉल। अब ये जो कॉल है इसको इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया कि कोई भी आपकी कवाली वगैरह जब गाई जाएगी तो उसके पहले उसकी ओपनिंग में और उसकी क्लोजिंग में जो है कॉल गाया जाता है और बीच में जो है आपकी कवाली गाई जाती है। इससे जो है आपका समा जो है वो और ज्यादा इंटेंस हो गया, और ज्यादा जो है वो डिवोशनल हो गया, उसका जो प्रभाव है लोगों के ऊपर और ज्यादा पड़ना हो गया, शुरू हो गया। तो पहले क्या होता था, अब अमीर खुसरो ने जब कॉल की शुरुआत करी तो उसके पहले समा में सिर्फ जो है खास तरीके का डिवोशनल म्यूजिक और उसके बेसिस पे कवाली गाई जाती थी। अब यहां पे ये हो रहा है समा में सबसे पहले आपका कॉल गाया जा रहा है, कॉल के बाद में आपकी पर्शियन में या हिंदी भी जो भी है आपकी पोएट्री गाई जा रही है और उसके बाद में खत्म करने के पहले फिर से जो है कॉल गाया जा रहा है। ये सारी चीजें जो है समा का पार्ट बन गई और इसके कारण जो ये माहौल बनने लगा, यहाँ पर जो भी जियारत के लिए लोग आते थे वो और ज्यादा वो इंटेंस होता चला गया और ज्यादा जो है डिवोशनल होता चला गया। ये सारी चीजें आपको देखने को मिलती हैं। इनफैक्ट ट्रेडिशन ये बन गया है कि आज भी आपका जो निजामुद्दीन औलिया की दरगाह पर कवालियां गाई जाती हैं, उनकी शुरुआत कॉल के साथ में ही होती है। सबसे पहले कॉल गाया जाता है। कॉल में आपने एक कवाली की शुरुआत में खास तरीके की हाइन गाई, उसके बाद में फिर कवाली शुरू होती है, सूफी और आपका सूफी पोएट्री वगैरह की जाती है और फिर आपका कंप्लीशन की तरफ आते हुए फिर से कॉल को गाया जाता है और इस तरीके से जो है आप एक पर्टिकुलर जो समा है उसको खत्म करते हो या फिर उसको आप कंक्लूड करते हो। अब जिस वक्त आपको ये सारी की सारी चीजें देखने के लिए नॉर्थ में मिल रही हैं कि इस तरीके से खानकाह स्टैब्लिश हो रहे हैं, जियारत शुरू हो रही है और ये सारी चीजें हो रही हो रही हैं, साउथ में एक और चीज हो रही थी। जैसा हमने पहले ही देखा था कि जो आपके शेख थे इन्होंने अपने डिसाइपल से बोला कि आप भैया इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अलग अलग इलाकों में जाइए और वहां पर अपनी अपनी खानकाह या फिर अपनी हाउस स्पाइसेस को को स्टैब्लिश करिए और वहां पर भी जो है आप मेरा जो संदेश है उसको लेकर जाएं, अपने सिलसिले को आप आगे बढ़ाइए। तो नतीजा ये निकला कि अलग अलग जगहों पर आपके जो ये जो आपके फॉलोअर्स थे शेख के, ये पहुंचने लगे और अपने अपने हॉस्पाइसेस इन्होंने डेवलप करिए करे। तो आप इन्हीं में से खा एक जगह पड़ती है बीजापुर कर्नाटक। यहाँ के इलाकों में जो आपके चिश्ती संत आए थे और यहाँ पर जब इन्होंने अपने अपने आप को स्टैब्लिश किया और यहाँ पर भी जो इनकी भाषा और बाकी सारी चीजों को सीखा, कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस को देखा, उसके बाद में इन्होंने यहाँ पर एक अलग तरीके की जो है सूफी पोएट्री की शुरुआत करी, अलग तरीके की सूफी पोएट्री जो है उसको कंपोज करना शुरू किया। ये Sufi poetry basically short short poems के फॉर्म में होती थी और ये जिस भाषा में लिखी जा रही थी उसको बोलते थे दक्कनी या फिर दखनी, दखनी या दक्कनी जैसा भी आप इसको प्रोनाउंस करना चाहो। ये बेसिकली उर्दू का एक खास तरीके का लहजा है या एक उर्दू का उर्दू भाषा का आप कह सकते हैं। डेक्कन के जो इलाकों इलाके हैं वहां पर उर्दू को बोलने का तरीका थोड़ा सा अलग हो जाता है। हैदराबाद वगैरह का जो इला, इलाका है वहां पर अगर आप उर्दू सुनोगे और नॉर्थ के इलाकों की आप उर्दू सुनोगे तो फर्क है। नॉर्थ के इलाकों की उर्दू थोड़ी सी अलग होती है और नीचे आपके हैदराबाद दक्कन के इलाकों में जो उर्दू बोली जा रही है वो थोड़ा सा अलग हो जाती है, तो उसको कई बार हम लोग दक्कनी बोल देते हैं। तो ये जो आपके सूफी संत वगैरह थे जो आपके बीजापुर कर्नाटक के आसपास के इलाकों में स्टैब्लिश हुए और इन लोगों ने अपनी एक नई तरीके की सूफी पोएट्री शुरू करी जिसको दक्कनी भाषा में लिखा जाता था और ये शॉर्ट पोएम्स के फॉर्म में होती थी। अब ये जो पोएम्स वगैरह थी ये उन चिश्ती संतों को एट्रीब्यूट की गई थी, ये उन चिश्ती संतों को डिवोट की गई थी जो सत्रहवीं से अठारहवीं शताब्दी कॉमन एरा के बीच में आपको देखने को मिलते हैं। इन्हीं पोएम्स में जो सबसे ज्यादा फेमस पोएम्स हुई हैं वो दो तरीके की थी, एक कहलाती थी लूरीनामा और एक कहलाती थी शादीनामा। लूरीनामा बेसिकली लोरियों का कलेक्शन होता था जिनको आपकी जो माएँ हैं अपने बच्चे को सुलाते वक्त गाती थी या फिर अगर वो रो रहा है तब उसको गा के सुनाया करती थी। और शादीनामा बेसिकली वो छोटे छोटे आपके गीत हो गए, पोएम्स हो गई, पोएट्री हो गई, जो शादियों के वक्त में महिलाएं जो हैं गाती हैं। आज भी जो महिला संगीत में हम लोग सुनते हैं उसी तरीके से उस वक्त में जो आपका महिला संगीत हुआ करता था या जो महिलाएं शादी के वक्त में अगर कुछ लोरी आ, इस तरीके की पोएट्री वगैरह गा रही हैं तो उसको शादीनामा कहा जाता था। और लूरीनामा।
जो माएँ अपने बच्चों को लोरियां गाकर सुनाती हैं। अब ये जो आपकी पोएम्स या पोएट्रीज वगैरह हैं, ये बीजापुर कर्नाटक के इलाकों में जो चिश्तीज ने अपने हॉस्पाइसेस वगैरह स्टैब्लिश किए हैं या अपने खानक्वा बनाए, उन लोगों ने कंपोज करी थी शॉर्ट पोएम्स के फॉर्म में, क्योंकि आपकी लोकल लैंग्वेज में है दक्कनी में, और छोटी छोटी पोएम्स हैं तो याद करने में आसान है, समझने में आसान है, म्यूजिक आपने सेट कर दिया और बढ़िया तरीके से लोग गा रहे हैं। इन सब चीजों का नतीजा ये निकला कि लोग जो हैं वो इनके साथ में जुड़ने लगे। सूफी संतों की जो फैन फॉलोइंग थी आपके दक्कन के इलाकों में वो भी बढ़ने लगी और उसी का नतीजा निकला कि वहां पर ये जो आपकी खानक्वा वगैरह है काफी ज्यादा स्टैब्लिश हो गई, काफी ज्यादा मात्रा में वो फैल गई, काफी मात्रा में वो डेवलप हो गई। इनफैक्ट हिस्टोरियंस का ये मानना है कि ये जो आपकी पोएट्री वगैरह लिखी गई है, ये जो सूफियों ने यहां पर आके पोएट्री वगैरह लिखी है, ये पोएट्री यहां पे सूफियों के आने के पहले जो आपके भक्ति ट्रेडिशंस वगैरह थे उनसे इंस्पायर्ड है। जैसे कि आपके जो वीर शैवास थे या लिंगायत थे, उन्होंने जो वचनाज लिखे थे उनसे इंस्पायर्ड थे, या फिर मराठी में जो आपके पंढरपुर के संत वगैरह अभंग गाया करते थे, अभंग एक तरीके के आपके एक तरीके की पोएट्री होती है, एक तरीके का आपका म्यूजिक पे उसको गाया जाता है, पंढरपुर के इलाकों में आपको खास तौर पे देखने के लिए मिलता है। तो जिस तरीके से आपके मराठी में संत वगैरह अभंग गाया करते थे, अभंग से जो वच्छा वचनाज वगैरह थे आपके लिंगायतों के, इन सबसे इंस्पायर होकर आपके जो सूफी संत हैं इस इलाके में उन्होंने ये पोएम्स वगैरह लिखी। खासतौर पर लूरीनामा और शादीनामा जो है इन्होंने इन सब चीजों से इंस्पायर होकर तैयार किया था। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जिसका नाम है न्यू डिवोशनल पाथ्स। इसमें हम लोग बातचीत करेंगे कि नॉर्थ इंडिया में अब जो ये नए तरीके की ट्रेडिशंस आपके सेंट्रल एशिया से आए या फिर अरबिक वर्ल्ड वगैरह से ये सारी जो नए तरीके के ट्रेडिशंस आए, और यहाँ पर जो एग्जिस्टिंग ट्रेडिशंस पहले से थे इनके बीच में अब आपस में जब मिक्सिंग होती है, आपस में जब डायलॉग्स होते हैं, तो उसके नतीजे में फिर किस तरीके का लिटरेचर लिखा जाता है, किस तरीके की पोएट्री या किस तरीके के ट्रेडिशंस डेवलप होते हैं, इन सब चीज़ों को हम लोग यहाँ पे समझेंगे। तो काफी सारे आपके ऐसे पोएट्स हैं जो इस तरीके के जब बदलाव आ रहे थे तब ये जो नई सोशल सिचुएशंस बन रही हैं, नए आइडियाज आ रहे हैं, नई तरीके के इंस्टीट्यूशंस जो निकल निकल कर आ रहे हैं, इनके बारे में अब दो अलग अलग तरीके की अगर विचारधाराएं आपस में मिल रही हैं, एक जो बाहर से आई है यहाँ पर एक नई तरीके की सोच और एक यहाँ पर पहले से मौजूद है, तो इनके बीच में जो आपके डायलॉग्स वगैरह हो रहे हैं, चाहे वो एकदम एक्सप्लिसिट डायलॉग्स हो रहे हैं और चाहे वो इंप्लिसिट डायलॉग्स हो रहे हैं, तो इसमें काफी सारे आपके संत वगैरह जो हैं वो इंगेज हुए हैं, उन्होंने इस बदलावों को और इनके के प्रभावों को समझने की कोशिश की है। कई लोगों ने फिर ये किया है, अब कई सारे लोगों ने जो इन सारे बदलाव या इन सारे प्रभावों को समझा है उसके बेसिस पर फिर उन्होंने अपने कई तरीके की रचनाएं करी हैं, जिसमें आपको दोनों तरीके की जो थॉट प्रोसेस है उनकी इंटरमिक्सिंग, उनका कन्फ्लुएंस, उनकी उनकी मेल्टिंग वगैरह जो है आपस में इंटरमिक्सिंग और इंटरमेल्टिंग जो है वो समझ में आती है। आ, तो किस तरीके से अब ये जो पोएट्स वगैरह थे जो ये सारी तरीके की चीजें देख रहे थे उनको उन्होंने कैसे एक्सप्रेस किया है उसको हम लोगों को समझना है। और इसके लिए हम लोग तीन एग्जाम्पल्स लेंगे इस टाइम पीरियड में जब ये पूरा आपका मिडीवियल फेज है, इसमें तीन हम लोग एग्जाम्पल्स लेके समझने की कोशिश करेंगे कि एक इन्फ्लुएंशियल कवि जो उस वक्त काव्य रचना कर रहा है वो ये समाज में आ रहे बदलावों को किस तरीके से ले रहा था। सबसे पहले हम लोग कबीर के बारे में बातचीत करेंगे।
फिर बाबा नानक या गुरु नानक के बारे में बात करेंगे और उसके बाद में मीराबाई के बारे में बात करेंगे और उनकी मदद से हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से ये जो बदलाव आ रहे थे और इसको लेके जो भी डायलॉग्स वगैरह हो रहे थे, तो ये कवि किस तरीके से उनको अपनी रचनाओं में शामिल करते थे, किस तरीके से उनको एक्सप्रेशन देते थे। सबसे पहले बातचीत करेंगे कबीर के बारे में। तो कबीर जो हैं वो आपके 14 टू 15 सेंचुरी कॉमन एरा के बीच में हुए हैं, यानी कि 1300 से 1400 के बीच की जो दो सदियां गई हैं इसमें आपको इनका इनका जो एग्जिस्टेंस है वो देखने के लिए मिलता है। ये अपने टाइम पीरियड के जितने भी पोएट सेंट्स हुए हैं उनमें सबसे ज्यादा आउटस्टैंडिंग माने जाते हैं और इसकी वजह है, इसकी वजह एक तो यह है कि बहुत बड़ी मात्रा में इन्होंने कंपोजिशन वगैरह किए हैं, जो भी अपनी कविताएं वगैरह और जो भी काव्य लिखा है वो काफी बड़ी मात्रा में है। दूसरी बात यह है कि इसको कई सारी भाषाओं में लिखा गया है, कई सारे ट्रेडिशंस को जो है इसमें उन्होंने एक्सप्रेस किया है और ये जो आपके बाहर से आके आपके जो नए ट्रेडिशंस या नई तरीके की सोच या नई तरीके की आइडियोलॉजीज इंडिया में एस्टैब्लिश हो रही थी, पुरानी तरीके की जो आइडियोलॉजीज आपको देखने को मिल रही हैं उनके बारे में इंडिविजुअली भी लिखा है और इनकी जो इंटरमिक्सिंग से रिजल्ट निकल निकल कर आ रहे थे उनके बारे में भी लिखा है, प्लस काफी सारी भाषाओं में लिखा है, काफी सारे डायलेक्ट्स में लिखा है, तो इनका जो प्रभाव है भारतीय समाज के ऊपर आपको काफी ज्यादा देखने के लिए मिलता है। जैसा कि यहां पे बताया गया है कि verses ascribed to him have been compiled in three distinct traditions. अब इसका मतलब यह है कि जितना भी कुछ इन्होंने लिखा है इसको तीन ट्रेडिशंस में डिवाइड किया जाता है या फिर इनके वर्क को तीन ट्रेडिशंस ने जो है आज की तारीख में संभाल कर या प्रिजर्व कर कर रखा है। तो इतना ज्यादा काम इन्होंने, इतना ज्यादा लिटरेचर प्रोड्यूस किया था कि और इतना अलग अलग वैरायटी के लिटरेचर प्रोड्यूस किए थे कि अलग अलग पथों को मानने वाले लोगों ने अपने अपने हिसाब से उनके वर्क्स को आ, संजोया है, संभाल के रखा हुआ है और अपने अपने ट्रेडिशन में जो है शामिल किया है। तो कबीर का जितना भी काम है अगर आप देखोगे तो तीन डिस्टिंक्ट ट्रेडिशंस में कंपाइल्ड है। पहला है कबीर बीजक, इसको प्रिजर्व किया गया है कबीर पंथ के द्वारा वाराणसी में। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। कबीर का जितना भी वर्क है उसको आप तीन ट्रेडिशंस में या तीन सेक्शंस में डिवाइड करते हो। एक को बोला जाता है कबीर बीजक, इसको प्रिजर्व किया गया है कबीर पंथ के द्वारा जो वाराणसी में है। दूसरा है कबीर ग्रंथावली, जिसको राजस्थान के दादू पंथ के लोग जो हैं उन्होंने प्रिजर्व करके रखा है। और काफी सारे इनके जो कंपोजिशंस वगैरह हैं वो आपको आदि ग्रंथ साहिब में भी देखने को मिलते हैं। गुरु ग्रंथ साहिब नहीं बोल रहा हूं, ध्यान रखिएगा, आदि ग्रंथ साहिब बोल रहा हूं। गुरु ग्रंथ साहिब और आदि ग्रंथ साहिब में थोड़ा सा फर्क है, बाबा नानक के बारे में जब बात करेंगे तब बताऊंगा। तो कबीर के काफी सारे जो कंपाइलेशंस वगैरह हैं वो आपको आदि ग्रंथ साहिब में भी देखने को मिलते हैं। तो तीन अलग अलग ट्रेडिशंस में आपको कबीर का जो है वर्क देखने को मिल रहा है। इसके अलावा और भी बहुत सारा वर्क है जो अलग अलग भाषाओं में, अलग अलग डायलेक्ट्स में था और अलग अलग आपको जो है कस्टम्स और अलग अलग तरीके के ट्रेडिशंस में देखने के लिए मिलता है। एक इंटरेस्टिंग बात और है कि कबीर ने एक, एक, एक और स्पेशल लैंग्वेज में जो है अपने बातों को लिखा है, अपने जो एक्सप्रेशंस वगैरह दिए हैं, अपनी काफी सारी पोएट्री कबीर ने एक स्पेशल लैंग्वेज में लिखी है जिसको बोला जाता है संत भाषा। संत भाषा बेसिकली एक ऐसी भाषा है जो नॉर्थ में आपको लैंग्वेजेस देखने को मिलती हैं, चाहे उस वक्त में हिंदवी लैंग्वेज हो, चाहे पर्शियन लैंग्वेज हो, चाहे उर्दू लैंग्वेज हो, या इस तरीके की जो दूसरी भाषाएं वगैरह हैं जो नॉर्थ में बोली जा रही थी वो, और आपकी ये जो बाहर से आई हुई लैंग्वेजेस वगैरह हैं, पर्शियन हो गई, अरेबिक हो गई, सेंट्रल एशिया की भाषाएं हो गई, इन सब के कॉम्बिनेशन से एक सर्टेन तरीके की लैंग्वेज निकल कर आई थी। और इस सर्टेन तरीके की लैंग्वेज में जो आपके निर्गुण पोएट्स थे या फिर जो निर्गुण भक्ति के उपासक थे, जो ईश्वर को निर्विकार फॉर्म में मानते थे, उन्होंने काफी ज्यादा रचनाएं करी हैं। और ये सारे के सारे, तो ये जो निर्गुण पोएट्री वगैरह जो खास भाषा में लिखी जाती थी, इसको बोला जाता था संत भाषा। कबीर ने काफी सारा जो अपना कंपोजिशन है वो संत भाषा में भी किया है। इसके अलावा एक लिखने का खास तरीके का स्टाइल होता था जिसको बोलते हैं उलट बंसी। उलट बंसी में करा यह जाता है कि जो बात आप कहना चाह रहे हो उसको इस तरीके से लिखा जाता है कि आपका मीनिंग जो है वो पूरी तरीके से इन्वर्ट हो जाए, यानी कि आप बात जो कहना चाह रहे हो उसको एकदम उल्टा करके कहते हैं। जैसे आप किसी को बोलना चाहते हो कि भाई आप लेट हो गए हो, आप वक्त पर नहीं आए हो, तो आपने कह दिया अरे आप तो वक्त से पहले आ गए। सामने वाला जैसे आया लेट लेट से आधा घंटा लेट हो गया, एक घंटा लेट हो गया। अब आप उसको ये कहना चाहते हो कि आप भैया लेट आए हो, मगर उसके लिए आपने उलट बंसी का इस्तेमाल इस तरह से किया कि आपने उसको ये बोला कि अरे आप तो वक्त से बहुत पहले आ गए, क्या बात है। कहना आप ये चाह रहे हो कि भैया तुम काफी लेट हो गए हो, मगर तरीका, भाव और बोलने का तरीका इस तरीके से है, शब्दों का चयन इस तरीके से है कि उसका मतलब एकदम ऑल टुगेदर डिफरेंट हो गया। बात उस तक पहुंच गई है कि तुम लेट आए हो और मैं तुमसे ये कहना चाह रहा हूं, मगर कहने के लिए जो शब्दों का इस्तेमाल किया गया है वो ऑल टुगेदर अलग है। बोला आपसे लेट आने के लिए जा रहा है और शब्द इस्तेमाल किए जा रहे हैं कि आप जल्दी आ गए। तो इस तरीके के जो आपके एक्सप्रेशन, ये सिर्फ एक एग्जाम्पल देके बता रहा हूं, मगर इस तरीके से जो पोएट्री लिखी जाती थी कि आप कहना जो चीज चाह रहे हो और लिख जो चीज रहे हो उसमें मीनिंग एकदम इन्वर्ट हो जाए, ये उलट बंसी कहलाता था। इसमें काफी सारी चीजें जो है इन्होंने कही हैं इस, और उलट बंसी में खास तौर पर इन्होंने नेचर की मदद से जो है ईश्वर जो एक आपकी अल्टीमेट रियलिटी है, ईश्वर जो आपका परम है, परम सत्य है, इसको शब्दों में या फिर इसको भाषा में बांधना कितना मुश्किल है, कबीर ने उलट बंसी का इस्तेमाल कर कर नेचर के एक्सप्रेशंस वगैरह को उठा उठा के इस बात को समझाया है। जैसे कि एक जगह पे कबीर ये कहते हैं a lotus which blooms without flower, यानी कि एक ऐसा कमल जो बिना फूलों के खिल गया। अब कमल अपने आप में एक फूल है, मगर यहां पे वो एक ऐसा फूल जो बिना फूलों के खिल गया, इस तरीके की कॉन्ट्राडिक्टिंग बात कर रहे हैं। यहां से वो कुछ एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं। इसी तरह से fire raging in the ocean, यानी कि आपके समुद्र में जो है आग लग गई। अब ये बड़ी एक ऐसी बात है जो हो नहीं सकती कि समुद्र में आग लगना, इट्स नॉट पॉसिबल. हालांकि वो तेल वेल गिर जाता है आज की तारीख में, आप उसको बोल लो कि उससे आग पकड़ ली, that's a different thing, but आप समुद्र में आग लग गई या पानी में आग लगाने की आप बात कर रहे हो, इस तरीके की जो आपकी आपके जो एक्सप्रेशंस हैं, कंफ्लिक्टिंग एक्सप्रेशंस वगैरह हैं, इससे आपको कबीर के मिस्टिकल एक्सपीरियंसेस के बारे में पता चलता है, आपको समझ में आता है कि उनकी स्पिरिचुअलिटी का लेवल क्या था। और ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि एक व्यक्ति अलग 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 तरीके के ट्रेडिशंस में अलग अलग तरीके की बातें लिख रहा है। कहीं पर वो निर्गुण भक्ति के बारे में आपकी संत भाषा का इस्तेमाल करते हुए लिख रहा है, कहीं पे उलट बंसी का इस्तेमाल करते हुए वो लिख रहा है, कहीं पर वो सगुण भक्ति के बारे में कुछ बात कर रहा है, कहीं पर वो इस्लामिक ट्रेडिशंस के बारे में कुछ बातचीत कर रहा है। अलग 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 ट्रेडिशंस में इतना सारा जो कंपोजिशन है जो सब लिखा गया, उससे एक बात यह भी समझ में आती है कि कबीर एक नॉर्मल कवि नहीं थे, इनके अपने कुछ एक स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस थे, इनका अपना एक जो है आ, कुछ ना कुछ मिस्टिकल एक्सपीरियंस रहा है जिसका इनके ऊपर प्रभाव पड़ा और उसी के नतीजे में इन्होंने इतनी ज्यादा जो इतना ज्यादा जो काव्य है वो लिखकर तैयार किया था। चले आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग आते हैं कबीर की जो पोएट्री है, इसमें जो रेंज आपको देखने को मिलती है उसके ऊपर। तो कबीर की अगर आप पूरे के पूरे ट्रेडिशन को देखोगे, जितनी उनकी पोएट्री को देखोगे, अल्टीमेट रियलिटी जो उन्होंने पहचानने की कोशिश करी है उसको, उसके लिए जो उन्होंने अलग अलग चीजें इस्तेमाल करी हैं, तो आपको बहुत स्ट्राइकिंग फीचर जो देखने को मिलता है कि इस व्यक्ति ने जिस तरीके की पोएट्री लिखी है उसमें रेंज बहुत ज्यादा है और काफी सारे ट्रेडिशंस का इस्तेमाल करते हुए उन्होंने अपनी बात को कहा है। उन्होंने इस्लामिक ट्रेडिशन से भी काफी सारी चीजें उठाई हैं, वेदांतिक ट्रेडिशन से भी काफी सारी चीजें उठाई हैं, योगिक ट्रेडिशन से भी काफी ज्यादा चीजें उठाई हैं। अब मजे की बात यह है कि इन ट्रेडिशंस में आपस में काफी ज्यादा जो है डिफरेंसेस हैं। इस्लाम की अपनी एक अलग फिलॉसफी है, वेदांतिक ट्रेडिशंस की अपनी ऑल टुगेदर अलग फिलॉसफी है। मगर एक व्यक्ति इन दोनों ट्रेडिशंस का इस्तेमाल अगर अपनी पोएट्री में कर रहा है और उसकी मदद से वो अपने अल्टीमेट रियलिटी को समझने की कोशिश कर रहा है या अल्टीमेट रियलिटी को एक्सप्रेस कर रहा है, तो इससे एक बात समझ में आती है कि उस इंसान को कितना एक्सपीरियंस रहा होगा। उसने पूरे के पूरे इस्लामिक ट्रेडिशंस भी पढ़े होंगे, उसने पूरे के पूरे वेदांतिक ट्रेडिशंस भी पढ़े होंगे, योगिक ट्रेडिशंस वगैरह भी पढ़े होंगे। क्योंकि अगर आपको किसी चीज के बारे में नॉलेज ही नहीं है तो फिर आप उसके बारे में पोएट्री कैसे कर लोगे, या फिर उसके प्रिंसिपल्स का इस्तेमाल करते हुए आप पोएट्री कैसे कर लोगे। ये वही बात है कि अगर आपको सिविल इंजीनियरिंग का ज्ञान नहीं है तो फिर आप पुल कैसे बना दोगे या फिर आप कंस्ट्रक्शन कैसे कर लोगे। अगर आप कहीं पे कुछ कंस्ट्रक्शन कर रहे हो, कुछ बढ़िया सी बिल्डिंग बना रहे हो, मतलब आपने कुछ तो सिविल इंजीनियरिंग पढ़ी होगी पहले कहीं ना कहीं, तभी आप उसके प्रिंसिपल्स का इस्तेमाल कर रहे हो। तो अगर आप इन पर्टिकुलर ट्रेडिशंस का या के प्रिंसिपल्स का यूज कर कर अल्टीमेट रियलिटी को एक्सप्रेस कर रहे हो अलग अलग तरीके से, अलग अलग भावों का इस्तेमाल करके, मतलब आपको इनके बारे में पता है। इससे यह भी पता चलता है कि इन्होंने कितनी डाइवर्स और कितने कॉम्प्लिकेटिंग आइडियाज वगैरह की डिटेल में स्टडी करी थी। अगर ऐसा नहीं होता तो फिर इस तरीके की डाइवर्सिटीज जो है इनकी पोएम में एक्सप्रेस नहीं होती। एग्जाम्पल के लिए एक पोएम इनकी कुछ पोएम्स वगैरह हैं, उसमें वो हिंदू पॉलिथिज्म को अटैक करते हैं, यानी कि जो हिंदुओं में बहुत ज्यादा मूर्ति पूजा होती है, अलग अलग तरीके के देवी देवताओं की पूजा अर्चना होती है, उसका ये काफी बड़े लेवल पर जो है अटैक करते हैं, उसको ये उसका विरोध करते हैं। But at the same time जो हिंदुओं में एक जो नाम सिमरन की प्रक्रिया है, नाम का जाप करने की जो प्रक्रिया है, इसकी वो तारीफ भी करते हैं। तो इस तरीके से अगर आप एक पर्टिकुलर सोच के या फिर एक पर्टिकुलर ट्रेडिशन के अलग अलग आइडियाज के ऊपर कहीं पर आप क्रिटिसिज्म कर रहे हो, कहीं पर अगर आप उसको प्रेस कर रहे हो, कहीं पर तारीफ कर रहे हो, ये एक अपने आप में एक इंडिकेशन है कि सामने वाले को कितना ज्यादा एक्सपीरियंस था, सामने वाले ने कितना ज्यादा जो है इन चीजों को पढ़ा होगा, और तभी जो है वो इतनी ज्यादा स्ट्राइकिंग तरीके की पोएट्रीज इतने अलग अलग एस्पेक्ट के ऊपर कर पाया, अल्टीमेट रियलिटी को एक्सप्रेस करने के लिए इतने अलग अलग ट्रेडिशंस का इतना खूबसूरत तरीके से वो इस्तेमाल कर कर इतनी ज्यादा मात्रा में इतनी शानदार पोएट्री वो छोड़ पाया। अब हम लोग आते हैं बाबा नानक के ऊपर, और बाबा नानक ने जो टीचिंग्स दी और उन, उन्होंने जो अपना पूरा डिवोशनल पाथ स्टैब्लिश किया उसके बारे में। तो बा, आ, बाबा नानक या फिर गुरु नानक जो है 1469 टू 1539 तक रहे हैं। इनका जन्म पंजाब में, और आज की तारीख में ये पंजाब का हिस्सा पाकिस्तान में चला गया है, पंजाब के ननकाना साहिब नाम की एक जगह पर हुआ था। एक हिंदू मर्चेंट फैमिली में इनका जन्म हुआ था, यानी कि एक ऐसे हिंदू परिवार में जो व्यापार वगैरह में लगा हुआ था, उसमें 1469 में बाबा नानक जन्म लेते हैं। अब इनकी जो ट्रेनिंग हुई थी वो एक अकाउंटेंट के तौर पर हुई थी, इनको अकाउंट्स वगैरह रखना सिखाया गया था, एंड पर्शियन भाषा भी इन्होंने सीखी थी क्योंकि काफी व्यापार जो है ईरान वगैरह के साथ में होता था, प्लस पर्शियन आपकी कोर्ट लैंग्वेज भी थी, तो ऑफिशियली इसका इस्तेमाल उसी तरह से उस जमाने में होता था जिस जमाने में आज हम लोग अंग्रेजी भाषा का इस्तेमाल करते हैं। हालांकि बाबा नानक को जो है ये अकाउंटेंट वगैरह बनाना चाहते थे, पढ़ाया भी गया, पर्शियन सिखाई गई, और फैमिली वालों का यही ख्याल था कि ये जो है आगे चलकर बिजनेस संभालेंगे, बट इनका इसमें कुछ खास दिलचस्पी नहीं थी। ये अपना ज्यादातर जो वक्त है वो सूफियों के साथ में और भक्तों के साथ में बिताया करते थे। प्लस ये बहुत ज्यादा जो है वाइडली ट्रैवल करते थे, काफी दूर दूर की यात्राएं भी जो है ये किया करते थे। अल्टीमेटली बाबा नानक ने जो है अपना सब चीजों को सुन के समझ के अपना जो टीचिंग्स या फिर अपना जो मैसेजेस देना शुरू किए, ये इन्होंने हाइम्स के फॉर्म में देना शुरू किए। या फिर अगर और इनकी टीचिंग्स वगैरह को आप देखना चाहते हो तो बाबा नानक ने जो भी आपकी हाइम्स वगैरह कंपोज करी हैं उसको आप पढ़ें तो आपको उनका जो मैसेज है वो काफी अच्छे से समझ में आता है। उन्होंने अपना मैसेज बहुत अच्छे से स्पेल आउट किया है उनकी हाइम्स में और उनकी टीचिंग्स में। इन्हों इनका कहना ये, इन्होंने जिस तरीके की एक पर्टिकुलर ट्रेडिशन शुरू करी या जिस तरीके की भक्ति मूवमेंट को ये आगे लेकर चलें, वो एक तरीके की निर्गुण भक्ति है, यानी कि उसमें मूर्ति पूजा का, का जो है एम्फेसिस नहीं किया गया, उसमें ईश्वर का किसी तरीके का कोई प्रकार नहीं माना गया कि आपने ईश्वर को कोई एक रूप दे दिया और आप उसकी उपासना कर रहे हो, ऐसा नहीं था। बाबा नानक ने यह बोला कि हम ईश्वर को निर्विकार रूप में पूजेंगे, हम उनका कोई आकार नहीं मानेंगे। तो इन्होंने जो अपनी टीचिंग्स वगैरह दी हैं उसकी मदद से इन्होंने एक निर्गुण भक्ति का जो फॉर्म है उसको प्रोपेगेट किया। बाकी इनके टाइम पीरियड में जो फेमस आप इनके आसपास जो रिलीजन्स वगैरह थे उनके काफी सारे आइडियाज को इन्होंने रिजेक्ट भी किया, काफी सारी प्रैक्टिसेस को मानने से मना कर दिया।
आ, चाहे आप आ, जैसे कुछ एग्जाम्पल के लिए जो सेक्रीफाइसेस वगैरह किए जाते थे, जो बलि वगैरह दी जाती थी, इसको रिजेक्ट कर दिया। जो रिचुअल बात होते हैं कि एक पर्टिकुलर मौके पर आपको पवित्र स्नान करना चाहिए या फिर ऐसे मौकों पर अगर आप स्नान करोगे तो पवित्र माना जाता है, ये रिचुअल बात इन्होंने मानने से मना कर दिया। इमेज वर्शिप या फिर मूर्ति पूजा करने से मना कर दिया। प्लस हिंदू हो या मुस्लिम्स हो, सबके जो स्क्रिप्चर्स हैं, जो टेक्स्ट वगैरह हैं, उनको मानने से मना कर दिया। तो और उसके बाद अपना खुद का जो है एक निर्गुण भक्ति का कंसेप्ट ये लेकर आए। इसमें इनका कहना यह था कि जो एब्सोल्यूट है, जो ईश्वर है, उसको इन्होंने जो शब्द दिया वो था रब, और इनका कहना था कि ना तो उसका कोई जेंडर है ना उसका कोई फॉर्म है। प्लस इनका कहना यह था कि अगर आप उसके साथ में अटैच होना चाहते हैं, उनके साथ में आप कनेक्ट होना चाहते हैं, तो एक सिंपल सा तरीका है, आप उनका जो नाम है उसे रिमेंबर करते रहें, याद करते रहें उस, और उसका जाप करते रहें, उसको रिपीट करते रहें। अब ये सारे के सारे आइडियाज वगैरह वो जो एक्सप्रेस किया करते थे, जिस तरीके की पोइट्री में या जिस तरीके की हाइम्स में या श्लोकों में वो अपनी इस बात को कहा करते थे, उसको पंजाबी में कहा जाता है शब्द। शब्द नहीं है, इसको पंजाबी में शब्द कहा जाता है। पंजाबी में जो शब्द इन्होंने एक्सप्रेस किए हैं उसमें बाबा नानक के इन आइडियाज के बारे में आपको पता चला है। और इन शब्द को वो कई सारे रागों में गाया करते थे और उनके फॉलोअर्स वगैरह भी जो हैं कई सारे रागों में इनको गाया करते थे। चलें जी आगे बढ़ते हैं। जैसे जैसे अब इनके फॉलोअर्स वगैरह बढ़ना शुरू हुए तो बाबा नानक ने इनको एक कम्युनिटी में ऑर्गेनाइज किया अपने फॉलोअर्स वगैरह को, और ये कम्युनिटी जो है फिर साथ में इकट्ठे बैठते थे, साथ में शब्द का आपका जो भी है जाप किया जाता था और बाकी सारी जो भी प्रैक्टिसेस वगैरह हैं वो की जाती थी। इसको जो नाम दिया गया वो नाम दिया गया संगत, और ये सब लोग साथ में बैठकर कलेक्टिव तौर पर जो है शब्द का पाठ करते थे या फिर कलेक्टिवली रिसाइटेशन वगैरह किया करते थे। अपने बाद में अपनी जो ये संगत है इसको संभालने की जिम्मेदारी या फिर उन्होंने अपने एक डिसाइपल को दी जिनका नाम था अंगद, या, या फिर इस तरह से कह सकते हैं बाबा गुरु नानक ने अंगद जो उनके डिसाइपल थे उनको अपना सक्सेसर जो है अपॉइंट कर दिया। उसके बाद में अंगद जो थे वो आपके नेक्स्ट गुरु हो गए। उसके बाद में उन्होंने अपना एक डिसाइपल अपॉइंट किया। ये प्रक्रिया लगभग 200 साल तक चलती रही। हालांकि अगर आप बाबा नानक को की पूरी जो जर्नी रही है उसको देखोगे, जो टीचिंग्स रही हैं, जिस तरीके का उनका कंडक्ट रहोगे पढ़ोगे, तो ऐसा लगता है, ऐसा हिस्टोरियंस को लगता है कि बाबा नानक कोई अपना नया रिलीजन शुरू नहीं करना चाहते थे। मगर उनकी मृत्यु के बाद में हुआ ये कि उनके जो फॉलोअर्स वगैरह थे उन्होंने अपने आप को कंसोलिडेट किया और अपनी खुद की प्रैक्टिसेस वगैरह डेवलप कर ली और ये बोल अपने आप को हिंदूज और मुस्लिम्स दोनों से डिस्टिंग्विश कर लिया। बाद में फिर ये जो आपके फॉलोअर्स वगैरह थे ये कहलाए सिख। आगे बढ़ते हैं तो फिफ्थ गुरु जो थे जिनका नाम था गुरु अर्जुन या फिर गुरु अर्जन, इन्होंने अपने जो बाबा नानक हैं उनकी हाइम्स वगैरह को, जो भी उन्होंने शब्द वगैरह लिखे थे उनको, और साथ में उनके जो बाद के चार सक्सेसर्स हुए, आपके गुरु अंगद से लेके इनके आपके बाबा नानक और उसके बाद के जो आपके चार सक्सेसर्स हुए, इन सब की पोएट्री को, और उस, उस वक्त में जो आपके फेमस पोएट्स थे जैसे बाबा फरीद हो गए, रविदास हो गए, कबीर हो गए, इन सब की पोएट्री को इकट्ठा करके कंपाइल किया और एक ग्रंथ में के फॉर्म में उसको एक रूप दिया, उसको एक ग्रंथ की शक्ल दी। इसको बोला जाता है आदि ग्रंथ साहिब। ध्यान से सुनिएगा, मैं गुरु ग्रंथ साहिब नहीं बोल रहा हूं, आदि ग्रंथ साहिब बोल रहा हूं। कब? बाबा नानक के जाने के बाद में जो पांचवें गुरु थे गुरु अर्जन, इन्होंने आपके गुरु नानक की हाइम्स जो शब्द शब्द थे वो, इनके बाद के जो चार गुरु हुए वो, प्लस साथ में उस वक्त के जो आपके फेमस पोएट्स थे जैसे बाबा फरीद हो गए, रविदास हो गए, कबीर हो गए, इन सब के पोएट्रीज वगैरह में से कुछ चीजों को लेकर एक कंपाइलेशन तैयार किया जिसे बोला गया आदि ग्रंथ साहिब। अब इसमें जो हाइम्स वगैरह लिखे गए हैं इनको बोला जाता है गुरबाणी, इनको गुरबाणी कहा जाता है। बाद में सतवीं शताब्दी में जो दसवें गुरु हुए जिनका नाम है गुरु गोविंद सिंह, उन्होंने इसमें जो नवे गुरु थे गुरु तेग बहादुर, उनके कंपोजिशंस को भी शामिल किया और उसके बाद से फिर ये जो आदि ग्रंथ साहिब है, इस ये जो ग्रंथ है इसको फिर गुरु ग्रंथ साहिब कहा जाने लगा। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आदि ग्रंथ साहिब एंड गुरु ग्रंथ साहिब थोड़े से डिफरेंट हो जाते हैं। आदि ग्रंथ साहिब में जब आप नवे गुरु जो गुरु तेग बहादुर साहब हैं उनकी जो कंपाइलेशन वगैरह को गुरु गोविंद सिंह ने डाला, उसके बाद से इन जो टेक्स्ट है या फिर उसके बाद से जो कंपाइलेशन है उसको गुरु ग्रंथ साहिब कहा जाता है। साथ ही साथ इन्होंने गुरु गोविंद सिंह जो थे, अभी तक तो आपका एक जो आपके फॉलोअर्स वगैरह चले आ रहे थे जो बाबा नानक और ये पूरा लीनिएज को फॉलो कर रहे थे, इनको एक इनमें एक नई चीज की शुरुआत करी। इसमें खालसा पंथ की जो है नींव रखी गई, जिसका मतलब होता है army of the pure. Khalsa का मतलब खालिस, एक नए तरीके के पंथ की शुरुआत करी जिसको बोला गया खालसा। और इन्होंने इसके पांच सिंबल्स डिफाइन किए कि एक जो व्यक्ति खालसा बनेगा उसके लिए क्या क्या जरूरी है। अनकट हेयर्स, आप अपने बाल या फिर केश नहीं काटोगे। एक डैगर आप अपने साथ में रखोगे। एक पेयर ऑफ शॉर्ट आप अपने साथ रखोगे जिसको कच्छा बोला जाता है, और ये कच्छा बेसिकली फौजी जो है, जो सिपाही पहनते थे उस वक्त में, उसकी बात हो रही है। उसके बाद में एक कॉम्ब आप अपने पास रखोगे, कंघा, और एक हाथ में आप एक स्टील का बैंगल बैंगल पहनोगे। ये पांच जो है चीजें आपको फॉलो करनी है अगर आप खालसा पंथ को बिलोंग करते हो। इनकी कमांड में फिर हुआ ये कि जो कम्युनिटी थी इसने अपने आप को सोशल रिलीजियस तौर पर कंसोलिडेट किया और एक मिलिट्री फोर्स के तौर पर ये निकल कर आए। बाद में फिर काफी कंफ्लिक्ट हुए और खालसाज ने फिर काफी लड़ाइयां लड़ी और काफी जबरदस्त बैटल्स ये जीते भी हैं। मगर इस तरीके से जो है ये पूरा का पूरा जो बाबा नानक का एक शुरू किया गया आपका एक कह सकते हैं बाबा नानक से जो लीनिएज शुरू हुई थी वो इस तरह से आगे बढ़ते बढ़ते एक रिलीजन के फॉर्म में कन, में कन्वर्ट हुई, जिसको आज की तारीख में सिखिज्म बोला जाता है और उसके फॉलोअर्स को हम लोग सिख बोलते हैं। अगला जो आता है टॉपिक वो है मीराबाई। इनको कई बार हम लोग डिवोटी प्रिंसेस के नाम से भी जान, जानते हैं। तो मीराबाई जो है ये 15 टू 16 सेंचुरी कॉमन एरा में हुई हैं, यानी कि सन 1400 और 1500 के बीच में ये आपको देखने को मिलती हैं। अब महिलाओं की बात की जाए, फीमेल पोएट्स की बात की जाए भक्ति मूवमेंट या भक्ति ट्रेडिशन की, तो उसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल जो है वो मीराबाई को आप मान सकते हो। इनकी बायोग्राफी या फिर इनका जो जीवन गाथा रही है उसको आ, उसको बनाने के लिए या उसको रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए इनके भजन वगैरह का जो है हिस्टोरियंस इस्तेमाल करते हैं। इनके भजन में इन्होंने अपने बारे में जो भी इनडायरेक्टली डायरेक्टली बात कही है उसके बेसिस पर, और जो भी फिर आपकी फोल्कलोर चल रही है उसके बेसिस पर हिस्टोरियंस ने इनकी हिस्ट्री को क्रिएट करने की कोशिश करी है।
तो इनके भजन वगैरह जो थे, जो भी इन्होंने कंपाइल किए, कई सेंचुरीज तक ये ओरली एक से दूसरे जनरेशन को ट्रांसमिट हुए। जनरली इनको क्रमबद्ध नहीं किया गया था, रिकॉर्ड नहीं किया गया। इन्होंने कंपाइल किया, लोगों को सुनाया, लोगों ने सुना, उन्होंने किसी और को सुनाया, तो एक जनरेशन में वो भजन फैल गए, फेमस हो गए। इस जनरेशन ने दूसरी जनरेशन को सुनाया, दूसरी ने तीसरी जनरेशन को सुनाया। इस तरीके से ओरली इनके जो कंपोज्ड भजन वगैरह हैं, इनके जो कंपाइलेशन हैं, वो एक से दूसरी जनरेशन में ट्रांसमिट होते गए। अब इनके भजन वगैरह और बाकी सब जो भी हमको इंफॉर्मेशन मिलती है उसके बेसिस पे ये पता चलता है कि मीराबाई जो थी वो एक राजपूत प्रिंसेस थी, जिनको इनकी इच्छाओं के विरुद्ध इनकी शादी कर दी गई थी। तो इन्होंने फिर ये किया कि अपने पति को डिफाई कर दिया, उनकी आज्ञा को मानने से इनकार कर दिया और अपने आप को एक पत्नी के रोल में और एक माता के रोल में डिवोट नहीं किया। इसकी जगह पर इन्होंने किया ये कि कृष्ण जो है, भगवान कृष्ण जो भगवान विष्णु के एक अवतार माने गए, उनको अपना प्रेमी जो है वो डिक्लेयर कर दिया और उनके प्रति अपनी पूरी की पूरी जिंदगी जो है डिवोट कर दी। अब इसके बाद फिर इन्होंने किया ये कि एक से दूसरी जगह जो आपके घुमक्कड़ संत होते हैं उस तरीके की जिंदगी इन्होंने जी, आपके जो भगवा चोला है वो धारण कर लिया और एक से दूसरी जगह मूव करती रही, अलग अलग जगहों पर अपने ये जो भजन थी वो गाती थी। इस तरीके से ये अपना और भगवान कृष्ण के प्रति जिस तरीके से इंटेंसली इन्होंने अपने आप को डिवोट कर दिया है, इंटेंस डिवोशन कर दिया है, वो अपने आप में एक आप कह सकते हैं कि इमोशंस की और डिवोशन की अपने आप में एक मिसाल है कि इस लेवल इस लेवल तक अपने आप को पूरी तरीके से लीन कर देना ईश्वर की भक्ति में। इसके एग्जांपल्स बहुत बिरले मिलते हैं, बहुत कम मिलते हैं। इनके जो परसेप्टर थे जिन्होंने इनको भक्ति मार्ग पे आगे बढ़ाया, उनका नाम था रायदास। और रायदास जो थे बेसिकली वो एक लेदर वर्कर थे। और यहां से फिर एक बात समझ में आती है कि एक लेदर वर्कर अगर एक राजपूत प्रिंसेस का परसेप्टर है, उनको भक्ति मार्ग की तरफ लेकर आ रहा है, तो इससे एक और बात समझ में आती है कि ये कास्ट वगैरह जो थी सोसाइटी की उसको नहीं मानती थी, ये उसको डिफाई करती थी, ये कास्ट सिस्टम के खिलाफ थी। ये बात भी जो है हमको मीराबाई के बारे में यहां से समझ में आती है। अब हालांकि मीराबाई ने जो भी अपना जिंदगी जी है, इसमें इन्होंने कोई फॉलोअर्स वगैरह तो नहीं बहुत ज्यादा अट्रैक्ट किया, ऐसा नहीं हुआ कि इनके साथ में डिवोटीज वगैरह जुड़ गए आके और इनको फॉलो करने लगे, या फिर एक अपना खुद का जो है कि इन्होंने सेक्ट बना लिया या फिर एक पूरा का पूरा जो है ग्रुप अपना बना लिया, मगर फिर भी इनको एक इंस्पिरेशन के सोर्स के तौर पर आज भी रिकॉग्नाइज किया जाता है। कई शताब्दियों से जो है ये एक सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन बनी हुई है। आज भी, आज की तारीख में भी इनके जो गाने हैं गुजरात, राजस्थान और नॉर्थ की जो दूसरी वगैरह दूसरी जगह है वहां पर गाए जाते हैं। आज भी जो इनके ये कंपाइलेशंस वगैरह काफी मात्रा में वहां पर बहुत ज्यादा फेमस है। और आज भी जो मीरा है, आप लोगों ने भी हिंदी में इनकी आपके कभी सिक्स से लेके आपका टेंथ तक के बीच में कहीं ना कहीं कंपाइलेशंस पढ़े होंगे, तो आज भी मीराबाई के जो भजन वगैरह हैं टेक्स्ट बुक्स वगैरह में भी पढ़ाए जाते हैं, काफी फेमस है और हमारी सोसाइटी का, हमारा समाज जो जो भी बना है इसका एक इंटीग्रल पार्ट ये बने हुए हैं। अब हम लोग आते हैं शंकर देवा के ऊपर। ये जो हुए हैं ये हुए हैं लेट फिफ्टीन सेंचुरी में, यानी कि 1480s या 90s के आसपास में आपको ये देखने के लिए मिलते हैं।
अगर आप असम की बात करें तो असम में वैष्णविज्म जो है, भगवान विष्णु की जो पूजा अर्चना और आराधना है उसको फैलाने में लीडिंग प्रोपोनेंट जो है शंकर देव को माना जाता है। इनकी जो टीचिंग्स वगैरह हैं इनको कई बार भागवती धर्मा के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये भागवत गीता और भागवत पुराण के ऊपर बेस्ड हैं। इन्होंने एम्फेसाइज जिस बात के ऊपर किया था अपनी सारी की सारी टीचिंग में वो है नाम कीर्तन। नाम कीर्तन के ऊपर इन्होंने एम्फेसिस किया है। नाम कीर्तन का मतलब यह है कि आप रिसाइटेशन करिए भगवान का नाम, भगवान के नाम का, और अकेले मत करिए। आप इसका जो सत्संग वगैरह कर रहे हैं वो कॉन्ग्रीगेशन में करिए, साथ में बैठकर करिए, सत्संग वगैरह लगाइए, लोगों को इकट्ठा करिए और साथ में आप ईश्वर के नाम का रिसाइटेशन वगैरह करिए। और उसमें भी जो आप इष्ट देव के तौर पर जिनको पूजेंगे वो भगवान विष्णु या फिर उनके अवतार हैं। इस तरह से हुआ यह कि असम में वैष्णविज्म का काफी ज्यादा जो प्रचार प्रसार हुआ है फिफ्टीन सेंचुरी और उसके बाद में शंकर देवा जो है उसके एक लीडिंग प्रोपोनेंट के तौर पर निकल कर आए। साथ ही साथ इन्होंने इस बात का भी इंकरेजमेंट किया, इन्होंने इस बात को भी बढ़ाया, इस बात को भी बढ़ावा दिया कि भाई आपको सात्रा जो है उसका एस्टेब्लिशमेंट करना चाहिए। सात्रा का मतलब होता है मठ वगैरह या मोनेस्ट्रीज वगैरह, उनकी जो है आपको स्थापना करनी चाहिए और इनकी मदद से फिर आप जो है स्पिरिचुअल नॉलेज वगैरह का ट्रांसमिशन करें और साथ ही साथ आप इनके साथ में नाम घर वगैरह जो है उनकी स्थापना करें जहां पर बैठकर प्रेयर हॉल्स, जहां पर बैठकर आपका रिसाइटेशन वगैरह किया जा सके। नाम घर का मतलब क्या? प्रेयर हॉल्स। तो ये अपने को याद रखना है। शंकर देवा ने यह बोला था कि आप ऐसी मोनेस्ट्रीज वगैरह बनाइए जहां से अपने स्पिरिचुअल नॉलेज को फैलाया जा सके, और उसको नाम क्या दिया गया था? सात्रा। असम में आज तक काफी सारे प्रोमिनेंट सात्रा आपको देखने के लिए मिलते हैं। इसी तरह से इन्होंने बोला कि साथ में प्रेयर हॉल्स वगैरह भी अटैच कर दो इनके, और उनको नाम दे दिया नामघर, जहां बैठकर हम लोग रिसाइटेशन वगैरह कर सकें। आज तक आपके सात्रा और नामघर कई सारे जो हैं फ्लरिश करते हैं असम में, काफी प्रोमिनेंट इनको माना जाता है। इनका जो मेजर कंपोजिशन है, ये सवाल बन सकता है, इसको बोला जाता है कीर्तन घोष। ये इसका जो मेजर कंपोजिशन है इन, ये आपका कीर्तन घोष है, ये अपने को ध्यान रखना है। ये जो मेजर कंपोजिशन है इसको कीर्तन घोष कहा जाता है। ये सवाल एक पूछा जा सकता है। चलें जी आगे बढ़ते हैं। So with this we come to the end of the session. इस सेशन में बेसिकली हम लोगों ने भक्ति एंड सूफी ट्रेडिशन के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीज़ें पूछी जाती हैं, उन सबको हम लोगों ने डिस्कस किया है। हर एक एस्पेक्ट जिसको जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जिसमें से सवाल बनने की संभावना है, सबको हम लोगों ने टच किया है और सबके बारे में कुछ ना कुछ हम लोगों ने देखा है। सो आई होप सो ये सेशन आप लोगों के काम आएगा। वो बच्चे जिन्होंने पूरा चैप्टर मेरे साथ डिटेल में डिस्कस किया था, डिटेल में पढ़ा था, उन लोगों के लिए एक रिवीजन के तौर पर रहेगा। वो बच्चे जिन्होंने किसी वजह से या तो चैप्टर पूरा नहीं देखा था या बिल्कुल ही नहीं देखा था, उनको भी काफ़ी कुछ समझ में आया होगा, काफ़ी कुछ उनको सीखने को मिला होगा और अब वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। बिना पढ़े इसको जाके अगर करते तो उसकी अपेक्षा वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से इसको कर पाएंगे। सो I am optimistic कि every chap that is going to watch this video किसी ना किसी तरीके से वो उनके काम आएगा, किसी ना किसी तरीके से उनकी हेल्प करेगा। बट फिर भी I would again से, अगर आप लोगों के पास टाइम है, अगर आप लोगों के पास में वक्त है तो आप पूरा का पूरा जो चैप्टर है डिटेल में जहाँ पे मैंने इसको कई सारे लेक्चर्स में कवर किया है उसको देखिए। प्लस एक चीज़ और कि इसके जो एमसीक्यूज वगैरह हम लोगों ने बनाए हैं उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस ऐसा आपको लगेगा कि आउट ऑफ सिलेबस पूछे गए हैं। इसमें लगभग पंद्रह बीस सवाल मैंने ऐसे डाले हैं उसमें जो आपको लग सकता है कि आउट ऑफ सिलेबस है। कुछ हद तक बात सही भी है क्योंकि उनका जिक्र इस चैप्टर में सच नहीं आया, मगर एनसीईआरटी के जो आपके इन्होंने जो आपके पेपर वगैरह सैंपल के तौर पर दिए हैं या फिर जो भी आपको एग्जाम्पलर वगैरह देखने को मिलते हैं उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस उसमें से डाले गए थे, इसलिए मैंने कुछ क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं ताकि अगर उसमें से भी इन्होंने पूछ लिए in spite of the fact कि टेक्स्ट बुक में शामिल नहीं किए तो आप लोगों से करते बने। तो इसको इस तरह से ना लीजिए कि वो आउट ऑफ सिलेबस है, इस तरह से लीजिए कि हमने एक्स्ट्रा प्रिकॉशंस वगैरह जो है एमसीक्यूज वगैरह सॉल्व करते वक्त किए हैं। तो अगर आप इसका एमसीक्यू का चैप्टर, इसका जो वीडियो वगैरह देखते हैं तो उसमें आपको कुछ क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जो थोड़े से आउट ऑफ सिलेबस आपको लग सकते हैं, बट उनको एज अ प्रिकॉशन मैंने उसमें शामिल किया ताकि अगर उसमें से भी कुछ पूछ लिया जाए, क्योंकि वो आपके सैंपल पेपर वगैरह में थे इस तरीके के क्वेश्चन, तो वो भी आपसे फिर करते बने, वो हमको आप छोड़ के ना आए। सो इसी नोट पर आई विश कि आप लोगों ने इस सेशन को एंजॉय किया होगा ये, एंड I am optimistic कि ये आपके लिए किसी ना किसी तरीके से हेल्पफुल रहा होगा। So on this note I would be calling it the day and concluding the lecture. ध्यान रखें, पॉजिटिव रहें, पढ़ते रहें। थैंक यू, जय हिंद।